हेलो बच्चों, good evening all of you, good evening बेटा, good evening all of you. अगर ऑडिबिलिटी विजिबिलिटी परफेक्ट है तो एक बार थंब से रिप्रेजेंट कर दो या दिल से आग लगा दो। ऑडिबिलिटी विजिबिलिटी अगर परफेक्ट है तो एक बार थंब से रिप्रेजेंट करो। कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो आज का टॉपिक है body fluid and circulation, body fluid and circulation, ठीक है। तो सबसे पहले पता लगाते हैं इसका वेटेज क्या है, सिंगल शॉट में खत्म करेंगे। Blood और हार्ट दो इसके मेजर पार्ट हैं, जिसमें हार्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हर साल एक से दो क्वेश्चन हार्ट से ही आते हैं, क्लियर है। तो अगर हम चैप्टर की बात करते हैं वेटेज, अच्छा कितना हमने कवर कर लिया बता दूं पहले तो मैं एक बार कितना हम कवर कर चुके हैं, ठीक है। न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन हम कवर कर चुके हैं, लोकोमोशन हम कवर कर चुके हैं, एक्सक्रीशन वाला चैप्टर भी कवर कर चुके हैं, हाँ ब्रीथिंग भी कवर चुके हैं, कवर कर चुके हैं और डाइजेशन भी हमारा कवर हो चुका है, ठीक है। तो आज जो हमारा टारगेट होगा बेटा वो टारगेट है body fluids and circulation. अगर हम लास्ट फोर ईयर की बात करते हैं तो कॉन्स्टेंटली टू क्वेश्चन तो आ ही रहे हैं, समझ गए ना मेरी बात। हाँ तीन तक आ सकते हैं, टू टू थ्री क्वेश्चन का वेटेज है, जिसमें भी हार्ट वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और Blood वाले पार्ट में अगर हम बात करते हैं तो ब्लड ग्रुप और आर एच फैक्टर, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिस पर आपको फोकस करना है। रिमेनिंग इट्स ओके, ठीक है। तो कंटिन्यू करते हैं। अच्छा इसके बाद एक ही चैप्टर बचेगा आपका, केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड इंटीग्रेशन, जो अगले लेक्चर में एकदम ब्रेन में सेट हो जाएगा। क्लियर है? चलो कंटिन्यू करते हैं। टेंशन मत करना, कंसाइज करने की कोशिश की है, पर पॉइंट सारे कवर करेंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस कराएंगे, पूरी एनसीईआरटी लेके चलेंगे, ठीक है। वही टू टू थ्री आर के बीच में ही हम इसको फुल स्टॉप कर देंगे। क्लियर है? ओके, कंटिन्यू करें। चलो, तो सबसे पहले बात आती है व्हाट इज Blood. तो Blood is a fluid connective tissue. Blood क्या है? ये एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है। क्लियर? बिल्कुल। तो Blood is a specialised special connective tissue, ठीक है, जिसको आप बोल सकते हो consisting of fluid matrix, plasma and formed element, ठीक है। तो फॉर्म्ड एलिमेंट में क्या क्या आते हैं? फॉर्म्ड एलिमेंट के अंदर ब्लड कॉर्पसल्स आते हैं, जो हम डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर है? तो अगर मैं डिवीजन की बात करूं तो Blood को हमने टू पार्ट में डिवाइड किया, ठीक है।
ब्लड को हमने टू पार्ट में डिवाइड किया है यहाँ पर। भाई Blood Plasma 55%, रिमेनिंग 45% क्या होंगे? ब्लड कॉर्पसल्स, ठीक है, ब्लड कॉर्पसल्स जिनको फॉर्म्ड एलिमेंट बोल सकते हो। ब्लड कॉर्पसल्स की बात करेंगे तो आपको क्या क्या पढ़ना है यहाँ पर? Erythrocyte, leucocyte and thrombocyte. Erythro मतलब रेड, साइट मतलब सेल, क्लियर बिल्कुल। रेड ब्लड कॉर्पसल्स, ल्यूको मतलब व्हाइट, साइट मतलब सेल, व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स या सेल्स। थ्रोम्बो, थ्रोम्बो मतलब जो थ्रोम्बस क्लॉट बनाने का काम करते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स, वो सेल जो क्लॉट बनाने में पार्टिसिपेट करते हैं उनको हम थ्रोम्बोसाइट्स बोलते हैं, ठीक है। तो प्लेटिलेट्स हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पर, क्लियर है बिल्कुल। बेसिक में एक बेसिक एक ओवरव्यू दूंगा आपको उसका, ठीक है। एक बेसिक स्ट्रक्चर है, एनसीईआरटी में नहीं है, पर इससे हम उन क्वेश्चंस को उठा लेंगे जो एनसीईआरटी में है और एनसीईआरटी से डायरेक्टली मिल जाते हैं। जैसे अगर आप ब्लड को एक टेस्ट ट्यूब में लेते हो, समझने की कोशिश करना, ठीक है, और उसको सेंट्रीफ्यूग कराते हो तो जितना भी इसमें कॉर्पसल्स वाला पार्ट होगा वो सेडिमेंट हो जाएगा नीचे। इसको बोलते हैं फॉर्म्ड एलिमेंट। फॉर्म्ड एलिमेंट का मतलब है ब्लड कॉर्पसल्स, जिसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटिलेट्स इंक्लूड होते हैं। तो अभी बताया था मैंने ब्लड कॉर्पसल्स या फॉर्म्ड एलिमेंट कितना परसेंट होता है टोटल ब्लड का, ओनली 45%, ओनली 45% फॉर्म्ड एलिमेंट। क्लियर है बिल्कुल, ओनली 45% फॉर्म्ड एलिमेंट, रिमेनिंग 55% क्या होगा? Blood Plasma. यहां तक तो कोई डाउट है ही नहीं, ठीक है। अब हम बात करेंगे भाई फॉर्म्ड एलिमेंट को हम अलग डिटेल में पढ़ेंगे। तो अगर मैं Plasma की बात करता हूं तो Plasma में मेन कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या हैं भाई? Plasma में मेन क्या है भाई? Plasma के अंदर प्रोटीन्स होते हैं, Plasma में वाटर होगा और Plasma में अदर सॉल्यूट्स होंगे, ये कवर करने वाले हैं, ठीक है। प्रोटीन्स की अगर हम बात करते हैं तो प्रोटीन में मैं पढ़ाने वाला हूं albumin, globulin, fibrinogen and prothrombin, ठीक है। और अदर सबस्टेंस के अंदर हम जो आपको पढ़ाने वाले हैं, ठीक है, मिनरल्स, आइंस की बात करेंगे, न्यूट्रिएंट्स की बात करेंगे, waste product, gas and regulatory substance. तो ये हमारा टारगेट होगा क्या? Plasma का। ऐसे हम ब्लड कॉर्पसल्स में प्लेटलेट्स कवर करेंगे, ल्यूकोसाइट और इरेथ्रोसाइट, परसेंटेज के बेस पर हमने इसको इस डायग्राम में क्लासीफाई किया है। क्लियर है? अगर मैं ब्लड के अंदर Plasma की बात करता हूं और Plasma में इनऑर्गेनिक सबस्टेंस की बात करता हूं, ठीक है, तो इनऑर्गेनिक सबस्टेंस का एक रिड्यूसिंग पैटर्न में क्वेश्चन आया हुआ है, उसी के बेस पर मैंने इसको लिखा है, ठीक है। अगर ब्लड Plasma में हम देखते हैं इनऑर्गेनिक सबस्टेंस या आयंस की, तो chloride ion, sodium ion, potassium, calcium, phosphate और मैग्नीशियम, ये रिड्यूसिंग ऑर्डर में होते हैं। तो मैक्सिमम यहां पर क्या होगा? मैक्सिमम क्या होगा यहां पर जरा बताओ। मैक्सिमम यहां पर आपको क्लोराइड आयन मिलने वाले हैं और मिनिमम क्या मिलने वाला है यहां पर आपको? मिनिमम क्या मिलने वाला है यहां पर आपको? आप बोलोगे मैग्नीशियम आयन मिलने वाले हैं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन तो यहां मिल जाएगा आपको, ओके, समझ रहे हो?
चलो, इसके अलावा कोई पूछेगा साल्ट क्या होते हैं, तो साल्ट में आप जानते हो bicarbonate act as buffer, bicarbonate ion main salt हैं। इसके अलावा तो NaCl भी होता है, समझ रहे हो ना, एटसेट्रा। बट मेन साल्ट जो बफर का काम करता है वो आपको याद रखना है, ठीक है, बाइकार्बोनेट आयन। और इसको इस तरीके से भी ले सकते हो क्योंकि बाइकार्बोनेट आयन फ्री फॉर्म में नहीं होते, सोडियम से मिल जाते हैं और बना लेते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट। ओके, चलो इसके अलावा अगर आपसे पूछेगा और ब्लड में क्या क्या होता है, ठीक है, आइंस की बात समझ में आ गई, प्रोटीन में डिटेल्ड में पढ़ाने वाला हूं, ठीक है। इसके अलावा हम बात करेंगे यहां पर, ठीक है, ब्लड कॉर्पसल्स। तो ब्लड कॉर्पसल्स पर एक क्वेश्चन मिल जाता है, ठीक है, रिड्यूसिंग ऑर्डर में, जैसे मैंने आइंस को रिड्यूसिंग ऑर्डर में लिखा है ना, ऐसी ब्लड कॉर्पसल्स को भी रिड्यूसिंग ऑर्डर में लिखा जाता है। भाई मैक्सिमम अगर मैं ब्लड कॉर्पसल्स की बात करता हूं, ठीक है, या फॉर्म्ड एलिमेंट की बात करता हूं, फॉर्म्ड एलिमेंट, फॉर्म्ड एलिमेंट्स की बात करते हैं बेटा, तो सबसे मैक्सिमम अमाउंट जिसका होगा वो क्या होगा, आरबीसी, आरबीसी। उसके बाद नंबर टू पर कौन आएगा यहां पर, डब्ल्यूबीसी, समझना। फिर नंबर, अच्छा आरबीसी, फिर आएंगे प्लेटिलेट्स, क्योंकि प्लेटिलेट्स लैक्स में होते हैं, डब्ल्यूबीसी ओनली थाउजेंड्स में होते हैं। आरबीसी, प्लेटिलेट्स, देन आएंगे डब्ल्यूबीसी। अगर मैं ब्लड में आरबीसी के नंबर की बात करूं, ठीक है, तो आरबीसी बहुत ज्यादा होते हैं, मिलियंस में होते हैं, ठीक है, आप समझ रहे हो, आरबीसी मिलियंस में होते हैं। अगर मैं डब्ल्यूबीसी की बात करता हूं तो बेटा लैक्स में होते हैं। प्लेटिलेट्स की बात करते हैं, सॉरी थाउजेंड्स में होते हैं और प्लेटिलेट्स लैक्स में होते हैं, तो वो रिड्यूसिंग ऑर्डर में लिख दिया है, ठीक है। ये आप मिलियंस में होंगे, ठीक है, ये मिलियंस में होंगे, ये लैक्स में होंगे, ठीक है, और इसकी बात करते हैं थाउजेंड। अब डब्ल्यू, अच्छा एग्जैक्ट, एग्जैक्ट भी पूछ सकता है, ठीक है, एग्जैक्ट भी पूछ सकता है, तो मैं एग्जैक्ट ही लिख देता हूं एनसीईआरटी की लाइन, कितना मिलियन, 5.5 मिलियन पर एमएम क्यू। ये भी आप याद कर लो, अच्छी बात है, डेटा याद ही हो जाएगा आपको, डेटा इसी से क्वेश्चन डेटा भी इसी आएगा। 5.5 मिलियन पर एमएम क्यू, यानी 1 एमएम क्यू अगर आप ब्लड कलेक्ट करते हो तो उसमें इतना आरबीसी होता है। प्लेटिलेट्स अप्रोक्सीमेटली 1.5 lakh per M M cube. अच्छा, डब्ल्यूबीसी का बात पूछेगा तो थाउजेंड्स में अप्रोक्सीमेटली सेवन थाउजेंड पर एम एम क्यू। ये आपको तीनों डेटा याद रखने हैं, डेटा तो आपको याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। उसमें भी डब्ल्यूबीसी में भी पूछ सकता है, डब्ल्यूबीसी एक टाइप के तो होते नहीं, ठीक है, ये भी कई टाइप के होते हैं, तो इसमें भी वो डिस्कस कर सकता है मैक्सिमम और मिनिमम, ठीक है। जैसे सबसे ज्यादा न्यूट्रोफिल्स होते हैं sixty to seventy neutrophils, neutrophils, ठीक है, फोर्टी टू सिक्सटी परसेंट लिखा हुआ है, पर आपकी एनसीईआरटी में हम न्यूट्रोफिल्स को कैसे लिखते हैं, मैं लिख देता हूं न्यूट्रोफिल्स, फिर आएगा आपका लिम्फोसाइट, फिर नंबर थर्ड पर आएगा आपका मोनोसाइट, इस पर क्वेश्चन आता है मोनोसाइट, फिर मोनोसाइट के बाद आपके आएंगे eosinophils and basophils, eosino and baso. Clear है बिल्कुल। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनकी परसेंटेज भी पूछेगा, sixty to sixty five percent according to NCERT लिख रहा हूं मैं, कौन होते हैं, न्यूट्रोफिल्स, ठीक है। Twenty to twenty five percent, twenty to twenty five percent के आसपास कौन होते हैं, आप बोलोगे लिम्फोसाइट। अगर मैं मोनोसाइट की बात करता हूं तो एनसीईआरटी लिखती है टू टू एट परसेंट कौन होते हैं, आप बोलोगे मोनोसाइट। और अगर मैं इओसिनोफिल्स की बात करता हूं तो टू टू थ्री परसेंट इओसिनोफिल्स होते हैं और बेसोफिल एक से लेकर के पॉइंट फाइव परसेंट, यानी less than one M M, less than one percent तक बेसोफिल्स हो, हो सकते हैं। तो ये रिड्यूसिंग ऑर्डर में डेटा पर क्वेश्चन आता है, तो एक तो डेटा आपको याद रखना है, मेजर बफर कौन सा होता है ये क्वेश्चन पूछेगा। फॉर्म्ड एलिमेंट में आरबीसी मिलियंस में होते हैं, प्लेटिलेट्स लैक्स में होते हैं और डब्ल्यूबीसी थाउजेंड में होते हैं। इनमें भी neutrophils, lymphocyte, monocyte, eosinophils and basophils याद रखने हैं। क्लियर? बिल्कुल क्लियर है, यहां तक कोई डाउट्स आउट तो नहीं होना चाहिए। ये पूरा का पूरा आपका पार्ट कवर हो जाता है। अब प्रोटीन की बात कर लेते हैं। अगर मैं बात करूं कि ब्लड में ऑर्गेनिक कंप, ये इनऑर्गेनिक हमने कवर कर लिया, फॉर्म्ड एलिमेंट कवर कर लिए, वही ऑर्गेनिक कंपोनेंट में हम बात करते हैं प्रोटीन्स। अच्छा, एक दो चीजें और ऐड कर सकते हो उसके अंदर, एक दो चीजें और ऐड कर सकते हो, जगह हो तो है, ठीक है। दो तीन डेटा और आपको बाई चांस पूछेगा तो नहीं। ब्लड शुगर भी होगा इसमें, ब्लड शुगर, शुगर भी होगी इसमें, दे रखा है इसमें नहीं। इसके अलावा यूरिया भी होगी इसमें, इसके अलावा इसमें फैट भी होगा ब्लड के अंदर। तो इनका कंपोजिशन अगर याद रख सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। जैसे ब्लड शुगर की बात करते हैं ना, कितना होता है पता है ना आपको, एट्टी टू हंड्रेड, ठीक है, M M milligram पर hundred M L of blood. Urea कितनी होती है? Approximately thirty milligram, thirty milligram पर hundred M L of blood. Fat कितना होता है? Approximately fifty to one fifty milligram पर hundred M L of blood. आप समझ रहे हो? तो ये डेटा भी अगर याद कर लो तो बहुत अच्छी बात है। थ्योरी में मैंने लिखवा दिया है आपको ऑलरेडी, ठीक है, जो रिवीजन के अंदर मैं पॉइंट्स कवर कर रहा हूं, ठीक है। ब्लड शुगर, ब्लड यूरिया और ब्लड फैट, ये चीजें होंगी। इनऑर्गेनिक सबस्टेंस रिड्यूसिंग ऑर्डर में लिखा दिए। फॉर्म्ड एलिमेंट जैसे क्वेश्चन रिड्यूसिंग में आता है, सेम उसी पैटर्न में हमने यहाँ पे लिखा दिया है। अगर ब्लड प्रोटीन की बात करते हैं तो टोटल ऑर्गेनिक कंपोनेंट जो है उसका सेवन परसेंट अकेला और अकेला प्रोटीन होता है। क्लियर है? मैक्सिमम प्रोटीन। अब प्रोटीन भी थ्री टाइप के हो सकते हैं, ठीक है। एल्बुमिन, एल्बुमिन सबसे छोटा ब्लड प्रोटीन होता है। अब तीन बातें ध्यान रखनी है, प्रोटीन कैसा है, छोटा है या बड़ा, वो प्रोटीन बनता कहां है और वो प्रोटीन करता क्या है। तो एल्बुमिन, ग्लोबुलिन, प्रोथ्रोम्बिन और फिब्रिनोजन। तो एल्बुमिन स्मॉलेस्ट ब्लड प्रोटीन हो गया, प्रोथ्रोम्बिन और फिब्रिनोजन लार्जेस्ट ब्लड प्रोटीन है। एक क्वेश्चन याद रहेगा, बीच वाले कौन से हो गए? ग्लोबुलिन। अच्छा, सारे के सारे ब्लड प्रोटीन बनते कहां हैं? All blood protein produce by, आप बोलोगे liver, except gamma globulin, except gamma globulin. Gamma globulin liver में नहीं बनती, वो कहां बनती है गामा ग्लोबुलिन? Plasma सेल के थ्रू। याद हो डिटेल उसमें बताया है, Plasma सेल के थ्रू। अच्छा, करते क्या है? एल्बुमिन क्या काम करती है? एल्बुमिन ऑस्मोरेगुलेशन का काम करती है, हमारे ब्लड की ऑस्मोलरिटी को मेंटेन करती है। क्लियर है बिल्कुल। तभी तो अगर एल्बुमिन प्रोटीन डीजनरेट कर जाती है तो एकदम स्वेलिंग आ जाती है बॉडी के अंदर। कैंसर के केस में होता है, क्वाशरकोर के केस में भी ऐसा ही देखने को मिलता है, क्योंकि कैंसर की जो लास्ट स्टेज होती है उसमें बॉडी का जो एल्बुमिन है वो डीजनरेट कर जाता है। क्वाशरकोर के केस में भी प्रोटीन डेफिशिएंसी की वजह से ऐसा ही कुछ होता है, पेट वाला पार्ट एकदम सॉइल्ड अप हो जाता है, स्वेलिंग आ जाती है, ठीक है। तो एल्बुमिन फोर परसेंट होती है टोटल का, मैक्सिमम यही होती है। स्मॉलेस्ट ब्लड प्रोटीन है, लिवर में बनती है, उसमें रेगुलेशन का काम करती है। प्रोथ्रोम्बिन फिब्रिनोजन टोटल मिलाकर के जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट है टोटल का। लार्जेस्ट ब्लड प्रोटीन होती है, लिवर में बनती है, ब्लड क्लॉटिंग में पार्टिसिपेट करती है। ग्लोबुलिन को डिवाइड कर सकते हो अल्फा, बीटा और गामा, जिसमें अल्फा और बीटा तो कॉमन है, ठीक है, ये ट्रांसपोर्टेशन में, बाइंडिंग एंड ट्रांसपोर्टेशन में पार्टिसिपेट करते हैं और दोनों ही ब्लड प्रोटीन लिवर में बनते हैं। पर गामा ग्लोबुलिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, पूरी ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज इसी पर बेस्ड है, आप समझ रहे हो। गामा ग्लोबुलिन, इसको इम्यूनोग्लोबुलिन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? इम्यूनोग्लोबुलिन भी बोलते हैं, आईजी, इम्यूनोग्लोबुलिन मतलब आईजी से रिप्रेजेंट करते हैं। अब इम्यूनोग्लोबुलिन भी कई टाइप के होते हैं, जैसे आईजीए, आईजीएम, आईजीजी, आईजीडी। आप समझ गए ना मेरी बात? अब कौन सा बच्चा?
आईजी कौन सा रह गया? ई हो गया, आईजीई। तो आईजीजी, आईजीए, आईजीएम, आईजीडी और आईजीई, ये भी रिड्यूसिंग ऑर्डर में ही लिखा है हमने, ठीक है। मैक्सिमम और मिनिमम आपको पता होना चाहिए। ये इम्यूनोग्लोबुलिन है जो हमारे ब्लड में मिलती हैं, क्लियर है बिल्कुल। इम्यूनोग्लोबुलिन को आईजी से रिप्रेजेंट करते हैं, या आप इनको एंटीबॉडी भी बोल सकते हो आप, समझ गए ना मेरी बात। इनको आप एंटीबॉडी टर्म भी लगा सकते हो, इनको आप एंटीबॉडी टर्म भी लगा सकते हो, इम्यूनोलॉजी में डिटेल्ड में मैंने बताया है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो इनको एंटीबॉडी बोल सकते हो। कौन बनाता है इनको? ये Plasma सेल बनाते हैं और हमारे डिफेंस में पार्टिसिपेट करते हैं। तो हर प्रोटीन के केस में आपको तीन बातें ध्यान रखनी है। कौन सी ब्लड प्रोटीन बड़ी है, छोटी है, ये बनती कहां पर है, करती क्या है। फिर से बोल रहा हूं, एल्ब्यूमिन स्मॉलेस्ट ब्लड प्रोटीन कहां बनती है? लिवर में। क्या करती है? ऑस्मोरेगुलेशन। क्लियर है बिल्कुल। ऐसे ही मैं आपसे पूछूंगा कि बेटा ग्लोब्यूलिन, ग्लोबुलिन कितने टाइप की होती है? थ्री टाइप के, alpha beta gamma. Alpha beta तो लिवर में ही बनते हैं, जो फूड के ट्रांसपोर्टेशन बाइंडिंग में हेल्प करते हैं, पर गामा ग्लोबुलिन लिवर में नहीं बनती, ये Plasma सेल के थ्रू बनती है और बॉडी के डिफेंस सिस्टम में पार्टिसिपेट करती है। हाँ, कई टाइप के हो सकते हैं, IgD, IgG, IgA, IgM, clear है बिल्कुल, आईजीई, ठीक है, कई टाइप के हो सकते हैं, वो हम इम्यूनोलॉजी में डिटेल में पढ़ाएंगे, ठीक है, जिसमें आईजीजी मैक्सिमम होते हैं और आईजीई जो एलर्जी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो मिनिमम होते हैं परसेंटेज के बेस पर। क्लियर बिल्कुल। अब बची क्या? फिब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन, ठीक है, ये लार्जेस्ट ब्लड प्रोटीन है, ये भी लिवर में बनती है और ब्लड क्लॉटिंग में पार्टिसिपेट करती है। क्लियर है बिल्कुल, यस या नो? आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जनरल नोटेबल पॉइंट लिख दिए मैंने, ठीक है। जैसे आपसे पूछेगा भाई Plasma क्या होता है, भाई ब्लड में से आप भाई एक फिल्टर लगाओ, चलनी लगाओ, एक ग्लास रखो, चलनी लगाओ, ब्लड को उसमें से छान दो, ठीक है। अब समझना, जितने भी फॉर्म्ड एलिमेंट हैं like blood platelets, blood RBC, WBC, सब कहां रखे? ऊपर। नीचे जो निकल करके आया वो Plasma है, ब्लड माइनस फॉर्म्ड एलिमेंट या blood blood minus cells is equal to plasma, ठीक है भाई, समझ में आ गया Plasma क्या होता है। मैं सीरम पूछूंगा, सीरम क्या होता है, ब्लड क्लॉटिंग में हम पढ़ाते हैं, ठीक है। Plasma उठा लो, Plasma, सेल्स को तो अलग कर दिया, Plasma, Plasma में से भी अगर क्लॉटिंग फैक्टर्स को आप निकाल लोगे, ठीक है, plasma minus blood clotting factor, ठीक है, थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं, उनको भी निकाल लो तो बचा हुआ जो पार्ट होगा ना उसको आप सीरम बोलोगे। तो plasma minus blood clotting factors को सीरम बोलते हैं। क्लियर है। अब Lymph क्या होता है? Lymph भी ब्लड के फिल्ट्रेशन से बनता है। आपने एक ऐसा फिल्टर लगाया जिससे आरबीसी क्रॉस नहीं कर सकते, क्लियर है बिल्कुल, आरबीसी क्रॉस नहीं कर सकते, क्लियर है, प्लेटिलेट्स क्रॉस नहीं कर सकते, प्रोटीन्स बड़े वाले प्रोटीन भी क्रॉस नहीं कर सकते, वो फिल्टर लगा दिया और आपने जो ब्लड को फिल्टर कर दिया। जो फिल्ट्रेट बचेगा वो क्या होगा? वो Lymph होगा। क्यों? क्योंकि उसमें आरबीसी नहीं होगी, उसमें प्लेटिलेट्स नहीं होंगे, उसके अंदर मैक्रोप्रोटीन्स नहीं होंगे। क्लियर है बिल्कुल? तो आप Lymph बोल सकते हो, blood minus RBC, platelets and macroprotein. इन तीनों को अगर ब्लड में से आप निकाल दोगे तो बचा हुआ सबस्टेंस बचेगा, बने जो आपको मिलेगा वो Lymph है। तो Lymph भी ब्लड के फिल्ट्रेशन से बनता है, Plasma भी ब्लड के फिल्ट्रेशन से बनता है, सीरम भी ब्लड के फिल्ट्रेशन से बनता है। इसके अलावा हमारी आईज में एक्वस ह्यूमर होता है, वो भी ब्लड के फिल्ट्रेशन से बनता है। बॉडी में मैक्सिमम फ्लूइड ब्लड के फिल्ट्रेशन से ही बनते हैं, इंक्लूडिंग हमारे ब्रेन के अंदर, हमारी स्पाइनल कॉर्ड के अंदर एक फ्लूइड होता है C S F, cerebro spinal fluid, वो भी ब्लड के फिल्ट्रेशन से बनता है। क्लियर है बिल्कुल? आगे बढ़ते हैं। तो एक बात हमारा क्लियर हो गया, ब्लड Plasma क्या होता है, फिर से रिवीजन करा देता हूं, ठीक है। ब्लड Plasma जो होता है ब्लड का फिल्ट्रेट है, ब्लड का 55% Plasma होता है जिसमें मैक्सिमम, मैक्सिमम 90% तक वाटर होता है। रिमेनिंग 10% के अंदर इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक सबस्टेंस आ गए। 90 से लेकर 92% तक वाटर है, 90 से 92, ठीक है। अब रिमेनिंग जो 8% के आसपास बचा उसमें इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक सबस्टेंस, इनऑर्गेनिक सबस्टेंस 1% और ऑर्गेनिक सबस्टेंस अप्रोक्सीमेटली 8% के आसपास, जिसमें से भी 7% अकेला प्रोटीन होता है, अकेला प्रोटीन 7%, ठीक है। क्लियर है बिल्कुल? 1% में सब कुछ आ गया। चलो परसेंटेज समझ में आ गई, ठीक है। तो मैंने एक रिड्यूसिंग ऑर्डर में आइंस बता दिए, बफर आइन बता दिए मैंने आपको उसके अंदर, ठीक है। इसके अलावा मैंने ब्लड शुगर, ब्लड कोलेस्ट्रॉल यानी फैट और ब्लड यूरिया का लेवल बता दिया। शुगर 100 अप्रोक्सीमेटली 80 टू 100 मिलीग्राम पर 100, ठीक है, एमएल ऑफ ब्लड होता है। ऐसे ही यूरिया की बात करते हैं, 30 मिलीग्राम पर 100 एमएल ऑफ ब्लड होता है। और, और क्या बचा यूरिया के अलावा, ठीक है, यूरिया के अलावा क्या बचा, फैट 50 टू 150 मिलीग्राम पर 100 एमएल ऑफ ब्लड, ठीक है। आप रिड्यूसिंग ऑर्डर में ब्लड कॉर्पसल्स फॉर्म्ड एलिमेंट लिखा दिए, number 1 maximum RBC, number 2 platelets, number 3 WBC. WBC में से भी मैक्सिमम कौन, भाई मैक्सिमम कौन होगा डब्ल्यूबीसी में? भाई डब्ल्यूबीसी में जो मैक्सिमम होगा वो होंगे, ठीक है, डब्ल्यूबीसी में न्यूट्रोफिल्स, ठीक है, वो होंगे न्यूट्रोफिल्स। न्यूट्रोफिल्स के बाद नंबर सेकंड किसकी बारी आएगी? न्यूट्रोफिल्स के बाद नंबर सेकंड पे आएंगे लिम्फोसाइट, फिर मोनोसाइट, क्लियर है बिल्कुल। इसके बाद कौन आएंगे? इसके बाद वही इओसिनोफिल्स, लास्ट में बेसोफिल्स, मिनिमम बेसोफिल्स होते हैं। क्लियर है? तो सारा रिवीजन हो गया ना, यहां तक कोई डाउट शाउट नहीं होना चाहिए। एल्बुमिन, ग्लोबुलिन, प्रोथ्रोम्बिन, फिब्रिनोजन, ये ब्लड प्रोटीन हो गए। ये एक पार्ट हमारा फिनिश। अब बात करते हैं फॉर्म्ड एलिमेंट। तो फॉर्म्ड एलिमेंट में सबसे पहले हम बात करेंगे आरबीसी, रेड ब्लड कॉर्पसल्स, समझ रहे हो? इरेथ्रो, इरेथ्रो मतलब रेड होता है, इरेथ्रोसाइट यानी रेड ब्लड कॉर्पसल्स, क्लियर है बिल्कुल। अब आ जाओ आरबीसी की बात कर लेते हैं, कुछ छोटी मोटी बातें। नंबर ऑफ आरबीसी पे क्वेश्चन आता है, बताया मैंने, अप्रोक्सीमेटली 5 से लेकर के 5.5 मिलियन पर एमएल।
mm cube, समझ रहे हो? इतना अगर वन एम एम क्यूब ब्लड लेते हो तो उसमें इतना मिलियन आरबीसी होगा, समझ रहे हो ना मेरी बात, ठीक है। अच्छा, अगर मैं आरबीसी की बात करता हूं, नंबर तो समझ में आ गया, इतना एम एम क्यू होता है। इससे रिलेटेड दो पॉइंट लिखे हैं, एक पॉलीसाइथीमिया, पॉली, पॉली मतलब बहुत ज्यादा, साइथीमिया ब्लड में आरबीसी काउंट का बढ़ जाना, पॉलीसाइथीमिया। एनीमिया, एनीमिया तो आप समझते हो, आरबीसी काउंट कम हो गया, या इसको इरेथ्रोसाइटोपिनिया भी बोलते हैं। पीनिया टर्म किसी के लिए भी आ रहा है, सॉरी पीनिया टर्म किसी के लिए भी आ रहा है, ठीक है। हमेशा पीनिया मतलब काउंट कम होना, ठीक है। और ये तो समझ में आ रहा है, पॉलीसाइथीमिया, मिया मतलब ब्लड, साइथी मतलब वही आरबीसी की बात कर रहे हैं, पॉली मतलब बढ़ जाना। जब आप लो अल्टीट्यूड से हाई अल्टीट्यूड पर जाते हो, मैंने बताया था, जब आप लो अल्टीट्यूड से हाई अल्टीट्यूड पर जाते हो तो वहां एयर प्रेशर कम होने की वजह से आपका आरबीसी काउंट बढ़ जाता है और उन लोगों के गाल लाल लाल होते हैं। क्यों? क्योंकि उनका आरबीसी काउंट बढ़ा हुआ होता है। क्लियर है? इसी को बोलते हैं पॉलीसाइथीमिया, ठीक है। हाँ, किसी कारण से किसी को एनीमिया हो जाता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं आरबीसी काउंट कम हो जाना, ठीक है। तो टर्म इसको यूज क्या करेंगे, एरेथ्रोसाइटोपिनिया, डिक्रीज नंबर ऑफ, ठीक है। अच्छा, साइज एंड शेप पर भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, NEET में आए वो क्वेश्चन है। आरबीसी का साइज कैसा होता है, शेप कैसा होता है, डायमीटर कितना होता है, पूरा एरिया कितना होता है, उसका जो size and shape biconcave है, ऐसा नेचर ने क्यों बनाया, आखिर क्या बात है उसके अंदर जिसकी वजह से उसका साइज, ठीक है, उसका जो शेप होता है बाई कॉनकेव होता है, ठीक है। तो आप समझो मेरी बात। तो आरबीसी का मैं साइज एंड शेप की बात करता हूं तो दो तीन पॉइंट याद रखने। साइज 7.5 से लेकर के 2.0 एम माइक्रोमीटर, तो टोटल डायमीटर आप इंटू करके निकाल लोगे, ठीक है। ये पूरा का पूरा डायमीटर निकालोगे ना, ये डायमीटर 7.5 माइक्रोमीटर होगा, ठीक है। इसकी थिकनेस की बात करूंगा तो थिकनेस कितनी होगी, थिकनेस 2.0 माइक्रोमीटर होगी, ठीक है। पूरा एरिया निकालना है, इंटू कर दो, ठीक है। बाई कॉन के बीच में से केव मतलब दोनों तरफ से धसी हुई होगी, बाई मतलब बोथ साइड, बाई कॉनकेव, ठीक है, अंदर से दबा हुआ होगा दोनों साइड से। ऐसा क्यों होता है आरबीसी? क्योंकि एरिया इंक्रीज होना चाहिए। क्या एरिया जितना, समझना मेरी बात, स्ट्रक्चर उसका बाइकॉनकेव, उसका एरिया बढ़ाने के लिए, ठीक है, ज्यादा हीमोग्लोबिन उसमें एक्यूमुलेट हो जिससे ज्यादा ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट हो पाए। क्लियर है बिल्कुल। तो बाइकॉनकेव का मेन पर्पस है इंक्रीज सरफेस एरिया। अच्छा, न्यूक्लियस नहीं होता आरबीसी में, ओनली हीमोग्लोबिन होता है, only haemoglobin without nucleus, only haemoglobin present होगा आरबीसी में। क्लियर है बिल्कुल। तो नेचर ने न्यूक्लियस और अदर साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल्स को आरबीसी से बाहर क्यों निकाला, ऐसा क्यों हुआ? इसके लिए एक ही कारण ध्यान रखना है, आरबीसी को काम सौंपा गया था कि भाई ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करो। समझ रहे हो मेरी बात? तो ऐसा कोई काम है कि भाई एक ट्रक में हमने सामान लाद दिया और कहा हो कि भाई इसको लेके जाओ कहीं दूर ट्रांसपोर्ट करो, और उस ट्रक में चार भुक्कड़ बिठा दिए आपने, तो भुक्कड़ क्या करेंगे, सारा खाना खुद ही खा जाएंगे ना। क्लियर है बिल्कुल। तो इसीलिए बहुत ध्यान रखा गया इस चीज का कि आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन फिल किया गया। नेचर ने कहा कि सारे साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल्स को बाहर निकालो, नहीं तो मैक्सिमम ऑक्सीजन को तो वही यूटिलाइज कर लेंगे, तो ट्रांसपोर्ट किस चीज का होगा। क्लियर है बिल्कुल। Without nucleus and cytoplasmic organelles, ठीक है, ये दोनों नहीं होते। क्लियर है बिल्कुल। और एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है, क्योंकि बिना रेस्पिरेशन के एनर्जी कहां से आएगी? आरबीसी के पास माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता, साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल्स नहीं होते, इसलिए एरोबिक रेस्पिरेशन नहीं होता। पर एनारोबिक रेस्पिरेशन तो आरबीसी में होता है ना, तो एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है मींस मेटाबॉलिक रिएक्शन आरबीसी में होते हैं। कौन सा मेटाबॉलिज्म? कैटाबॉलिज्म। कैटा मतलब ब्रेक डाउन, एना मतलब फॉर्मेशन। क्लियर बिल्कुल। तो दो बातें ध्यान रखनी है भाई, आरबीसी का नंबर कितना होता है? 5.5 मिलियन पर एमएम क्यू, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल। ये नंबर बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, डिसऑर्डर में हम बताते हैं आपको, ठीक है। दूसरा हमने साइज एंड शेप बताया भाई, 2 माइक्रोमीटर थिकनेस और अप्रोक्सीमेटली 7.5 माइक्रोमीटर का डायमीटर होता है, ठीक है। बाई कॉनकेव होती है सरफेस एरिया इंक्रीज करने की वजह से, जिससे मैक्सिमम हीमोग्लोबिन एक्यूमुलेट हो पाए, ठीक है, जिसकी वजह से मैक्सिमम ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट हो पाए, ठीक है। और इसमें साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल्स और न्यूक्लियस नहीं होते, जिससे कि इसके ऑक्सीजन की यूटिलाइजेशन जो कैपेसिटी है वो रिड्यूस हो जाए। क्लियर है? क्लियर है बेटा? दिल से एक बार आग लगा दो बस। अब बच्चे कह रहे हैं सर कैमल में न्यूक्लिएटेड आरबीसी होता है, ठीक है, तो एनसीईआरटी ऐसे लिखती है कि कुछ मैमल्स ऐसे भी होते हैं, ठीक है, कुछ मैमल्स ऐसे भी होते हैं जहां न्यूक्लिएटेड आरबीसी देखने को मिलता है। इस तरीके से एनसीईआरटी ने एक टर्म यूज किया हुआ है, ठीक है। Most of the mammals without, ऐसा लिखा है, मोस्ट ऑफ द मैमल्स जो होते हैं वो विदाउट न्यूक्लियस बाई कॉनकेव आरबीसी होता है, ठीक है। पर कुछ मैमल्स ऐसे भी होते हैं जिनमें बाई कॉनकेव की जगह ओवल शेप आरबीसी होता है। पता है क्यों होता है ओवल शेप? जैसे एक नॉर्मल ट्रेन है, फ्लैट होती है आगे से इंजन, एक ब्लड ट्रेन होती है आगे से कैप्सूल शेप, ठीक है। तो कैप्सूल शेप जो आरबीसी होगी ना, उसका ब्लड में फ्लो फास्ट होगा, जबकि जो फ्लैट आरबीसी होती है उसका ब्लड में फ्लो स्लो होता है। तो जो एनिमल अनफेवरेबल कंडीशन में रहते हैं, ठीक है, जहां ट्रांसपोर्टेशन फास्ट करना होता है, वहां ओवल शेप आरबीसी होते हैं। कैसे होते हैं? ओवल शेप आरबीसी। बस ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। बाद बाकी का एनसीईआरटी की सारी लाइंस मैंने इसमें ऐड कर दी हैं।
अब बात आती है भाई आरबीसी में है क्या? आरबीसी में तो हीमोग्लोबिन है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर ऑफ हीमोग्लोबिन की बात कर लेते हैं, जो हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम में भी बताया था। भाई हीमोग्लोबिन में फोर चेन होती है, टू अल्फा टू बीटा, ठीक है। तो भाई अमाउंट ये एनसीईआरटी में दे रखा है, तो अमाउंट ध्यान रखना आप इसका। Amount approximately 12 to 16 milligram per 100 ml of blood, 12 to 16 milligram per 100 ml of blood. और एनसीईआरटी में रेस्पिरेटरी सिस्टम में लिख रखा है 15 milligram per 100 ml of blood. बात वही है, इसकी मिडिल वैल्यू ये डाल दी 15। तो एनसीईआरटी में दोनों ही डेटा दे रखे हैं और गलत नहीं है, ठीक है, और दोनों ही याद रखने पड़ेंगे आपको, ठीक है। अच्छा, ईच आरबीसी, आरबीसी में क्या होता है, लगभग 280 मिलियंस मॉलिक्यूल होते हैं हीमोग्लोबिन के। आपको क्या लगता है एक आरबीसी में एक ही हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल होगा? नो, एक आरबीसी में 218 मिलियन मॉलिक्यूल होते हैं हीमोग्लोबिन के। आप समझ रहे हो, बहुत हो गए ये, बहुत, ठीक है। और एक हीमोग्लोबिन कितना ऑक्सीजन से बाइंड कर लेता है? 4 ऑक्सीजन से बाइंड कर लेता है। कितने ऑक्सीजन से? 4 ऑक्सीजन से, क्योंकि इस पर 2 अल्फा चेन होते हैं, 2 बीटा चेन होते हैं, वो मैंने लिख दिया। तो इसमें ध्यान रखना है आपको, एक स्ट्रक्चर में इसमें हीम भी होता है और ग्लोबुलिन भी होते हैं। हीम टोटल का 4%, ग्लोबुलिन 96%। 4 मॉलिक्यूल हीम के होते हैं तो 4 ग्लोबुलिन के होते हैं, ठीक है, जिसमें 2 अल्फा चेन होते हैं और 2 बीटा चेन। क्लियर है बिल्कुल। और ये मैं बता ही चुका हूं आपको, ठीक है, अल्फा और बीटा इन चेन से ऑक्सीजन की बाइंडिंग हो जाती है। क्लियर है बिल्कुल। चलो 4 ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल बाइंड कर सकते हैं। अब बात आती है कि भाई आरबीसी का फॉर्मेशन कहां होता है। दो तीन तरीके से क्वेश्चन बनेगा। एक क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि आरबीसी का फॉर्मेशन एम्ब्रियो में कहां होता है, ठीक है, एम्ब्रियोनिक स्टेज में कहां होगा। तो आपको ध्यान रखना है, जब इनिशियल एम्ब्रियो बन रहा था, बॉडी ऑर्गन नहीं थे, तो पहला ऑर्गन कौन बना? हार्ट। तो हार्ट जब पहला ऑर्गन बना तो उसको ब्लड चाहिए था पंप करने के लिए। तो इनिशियल आरबीसी कहां बनी? जब ऑर्गन नहीं बने थे, तो आप बोलोगे योक सैक, छोटा सा योक सैक होता है। इनिशियल आरबीसी का फॉर्मेशन योक सैक में होता है, ठीक है। एम्ब्रियोनिक स्टेज में कहां होता है? योक सैक में। फिर जब धीरे धीरे ऑर्गेनोजेनेसिस होती है तब उसमें स्प्लीन और लिवर जैसे ऑर्गन बनते हैं, तब योक सैक में जो सेल आरबीसी बना रहे थे स्टेम सेल, वो माइग्रेट करके लिवर और स्प्लीन जैसे ऑर्गन में ट्रांसफर कर जाते हैं। फिर वहां पर, ठीक है, एरेथ्रोपोइसिस होती है। और फिर जब बोन मैरो बन जाता है, रेड बोन मैरो, तब ये सेल ट्रांसफर होकर के रेड बोन मैरो में जाते हैं। फिर आरबीसी का फॉर्मेशन रेड बोन मैरो में होगा। इनिशियली कहां होगा? योक सैक में, फिर लिवर और स्प्लीन में होगा, और एडल्ट में रेड बोन मैरो। एक क्वेश्चन तो ये आता है। एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आरबीसी के फॉर्मेशन के लिए रॉ मटेरियल क्या है, आरबीसी किससे मिलके बनती है। एक क्वेश्चन ऐसे भी बनता है कि आर, ऐसे क्वेश्चन पूछेगा कि आरबीसी के मैच्योरेशन के लिए किसकी रिक्वायरमेंट होती है? तो रॉ मटेरियल तो समझ में, एक तो ग्लोबुलिन प्रोटीन है और हीम यानी आयरन। तो आयरन और ग्लोबुलिन की बात करूं, Fe2 पॉजिटिव और ग्लोबुलिन प्रोटीन की बात करें तो ये रॉ मटेरियल हो गया आरबीसी फॉर्मेशन के लिए। और मैच्योरेशन इंड्यूस बाय दो चीजें, फॉलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व, ये आरबीसी को मैच्योर कराते हैं, ठीक है। Vitamin B twelve and folic acid, तभी तो कहते हैं अगर आरबीसी नंबर बढ़ाना है तो आपकी डाइट में फॉलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व होना चाहिए, समझ रहे हो, क्योंकि ग्लोबुलिन प्रोटीन तो बॉडी में अंदर बनी जाती है। हाँ, और आयरन के कैप्सूल भी लेने पड़ेंगे आपको अगर आपकी डाइट में आयरन डेफिशिएंसी है, तो इससे आपका आरबीसी नंबर बढ़ जाता है। क्लियर है बिल्कुल। तो आरबीसी का फॉर्मेशन समझ में आया, रॉ मटेरियल क्या होता है और मैच्योरेशन के लिए किसकी रिक्वायरमेंट होती है। अब बात करते हैं फॉर्मेशन रेड बोन मैरो में कैसे होता है, थोड़ा बेबी एक्सप्लेन कर दिया है। मानो बोन के हेड में रेड बोन मैरो पड़ा हुआ है और रेड बोन मैरो में कौन होते हैं? स्टेम सेल्स। कौन होते हैं? स्टेम सेल्स, जादू की कोशिकाएं, ऐसे सेल्स जो किसी में भी कन्वर्ट हो सकते हैं, आप समझ रहे हो, ऐसे सेल जो किसी में भी कन्वर्ट हो सकते हैं, किसी का मतलब है ब्लड के अदर सेल्स में कन्वर्ट हो सकते हैं, वो स्टेम सेल्स हैं, ठीक है। तो स्टेम सेल्स की बात करता हूं तो ये ल्यूकोब्लास्ट, मेगाकैरियोसाइट और एरेथ्रोब्लास्ट होते हैं। Stem cell convert into leucoblast, erythroblast और मेगाकैरियोसाइट। समझना, जो एरेथ्रोब्लास्ट होते हैं उनसे एरेथ्रोसाइट बनते हैं, क्योंकि ब्लास्ट किसी की, किसी भी सेल के आगे लगा हुआ है, ये किसको इंडिकेट करता है? वो इमेच्योर सेल है, वो कंटिन्यू डिवाइड कर रही है, और ब्लास्ट के बाद सेल आ जाता है तो मैच्योर हो गई, अब उसका डिवीजन भी फिक्स हो गया। क्लियर है बिल्कुल। तो ल्यूकोब्लास्ट, एरेथ्रोब्लास्ट, मेगाकैरियोसाइट, मेगा मतलब बड़ा, कैरियो मतलब न्यूक्लियस, ऐसा सेल जिसके पास एक बड़ा सा न्यूक्लियस होता है उसको मेगाकैरियोसाइट्स बोलते हैं। तो ल्यूकोब्लास्ट से ल्यूकोसाइट्स बनेंगे, समझ रहे हो ना, मेगाकैरियोसाइट से प्लेटिलेट्स बनेंगे और इरेथ्रोब्लास्ट से रेटिक्यूलोसाइट, और इन्हीं से मैच्योर आरबीसी या एरेथ्रोसाइट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। यानी स्टेम सेल में ही, स्टेम सेल जो रेड बोन मैरो में होते हैं उनसे ही तीनों टाइप के सेल का फॉर्मेशन होता है। दो तीन बेसिक पॉइंट लिख दिए एनसीईआरटी की कि आरबीसी की लाइफ स्पेन कितनी होती है, 120 डेज। आरबीसी की लाइफ स्पेन कितनी होती है? अप्रोक्सीमेटली 120 डेज, समझ रहे हो ना, 4 मंथ के आसपास। अच्छा, एक क्वेश्चन ऐसे भी पूछेगा कि आर भाई आरबीसी की डेथ कहां होती है, ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी क्या है, आरबीसी का कब्रगाह। तो आप बोलोगे स्प्लीन। एस जब आरबीसी की उम्र पूरी हो जाती है ना तो उसके, उसके बॉडी के ऊपर झुर्रियां पड़ जाती हैं, मतलब उसकी शेप बिगड़ जाती है। तो ऐसे आरबीसी जब स्प्लीन से पास होते हैं ना तो स्प्लीन में जल्लाद बैठे हुए हैं, मैक्रोफेज, वो एबनॉर्मल शेप वाले आरबीसी को पकड़ते हैं, उठा के मारना चालू कर देते हैं, ठीक है, उठा के मारना चालू कर देते हैं। यानी वह आफ्टर 120 डेज आरबीसी का कब्रगाह कौन होता है? आप बोलोगे मैक्रोफेज, कौन से मैक्रोफेज? ठीक है, तो आप समझ गए ना मेरी बात, रेटिकुलोसाइट्स होते हैं मैक्रोफेज में भी, इनको रेट ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी बोलते हैं, ठीक है, मैक्रोफेज इन स्प्लीन, रेटिकुलोसाइट्स। यहां तक कोई डाउट शाउट नहीं होना चाहिए। डाउट नहीं है तो एक बार दिल से आग लगा दो, डाउट नहीं है तो एक बार दिल से आग लगा दो, क्योंकि इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट सिर्फ तीन पॉइंट्स हैं। एक ब्लड ग्रुप जो छोड़ोगे नहीं आप, दूसरा इरेथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस एकदम कंसेप्चुअल ब्रेन में सेट करना है, और तीसरा है ह्यूमन हार्ट, ठीक है, जिस पर लगभग इन तीन पॉइंट से क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है, पर छोड़ूंगा कुछ नहीं, पढ़ाऊंगा पूरा, ठीक है। आरबीसी वाला फॉर्म्ड एलिमेंट में आरबीसी हमारा कवर हो गया। अब फॉर्म्ड एलिमेंट में किसकी बारी आती है? डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यू मतलब व्हाइट, बी मतलब ब्लड, सी मतलब कॉर्पसल्स, व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स। आप समझ गए ना मेरी बात, श्वेत रुधिर कणिकाएं, ठीक है, डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स। तो बेसिक बेसिक बात हमने वहां पढ़ा था आरबीसी का नंबर कितना होता है, तो हम यहां पढ़ेंगे डब्ल्यूबीसी का नंबर कितना होता है। अब बताया ना मैंने, एनसीईआरटी ने लिख रखा है 6000 टू 8000 पर एमएम क्यू, ठीक है, 6000 से 8000, इसके बीच की रेशियो क्या आ जाएगी, 7000 आ जाएगी पर एम एम क्यू, ठीक है। अगर रेशियो पूछूंगा आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का, या डब्ल्यूबीसी और आरबीसी का, ध्यान रखना आरबीसी मिलियंस में होते हैं, डब्ल्यूबीसी मिलियंस में नहीं होते। क्लियर? बिल्कुल। आरबीसी मिलियंस में होते हैं पर डब्ल्यूबीसी मिलियंस में नहीं होते, ठीक है, थाउजेंड्स में। तो अप्रोक्सीमेटली है ये, ये मैंने डेटा इसलिए लिखा है क्योंकि क्वेश्चन आया हुआ है। देखो मेरी जो पढ़ाने की अप्रोच है ना वो एमबीबीएस वाली नहीं है, ठीक है, पर मैं ये प्रॉमिस करता हूं जब आप एमबीबीएस करोगे तो ये बेसिक चीज़ें आपके कंसेप्ट एकदम बेहतर करेंगी, क्योंकि जो बच्चे पढ़ रहे हैं, ठीक है, वो मुझे बताते हैं कि सर सारी चीज़ें ईजी हो गई हैं, ठीक है। अभी मेरी अप्रोच जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड NEET क्रैक कराने की है। टीचर दो तरीके से पढ़ाते हैं, एक अपनी पावर दिखाने के लिए पढ़ाते हैं तो बच्चे का नुकसान कर देते हैं, एक एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाते हैं। एग्जाम ओरिएंटेड समझते हो भाई, NEET में क्या पूछा जाता है, NEET में कैसे क्वेश्चन आता है, ठीक है। एक्चुअल में रेशियो निकालोगे ये रेशियो एग्जैक्ट नहीं आएगा, चेंज आएगा, ठीक है। पर NEET में जो क्वेश्चन रिपीट हुआ है ना उसका रेशियो यही था और यही करेक्ट आंसर था, तो रिपीटेशन हो सकता है। पर आपको पता है ना इनका रेशियो वो मिलियंस में होते हैं, ये थाउजेंड्स में होते हैं, निकाल लोगे, ठीक है। अब कुछ टर्म्स हैं जैसे ल्यूकोसाइटोसिस, जैसे मैंने बोला था ना पॉलीसाइथीमिया, जब आप लो अल्टीट्यूड से हाई अल्टीट्यूड पर जाते हो तो उन इंसान को पॉलीसाइथीमिया हो जाता है। पॉली मतलब ज्यादा, साइथी सेल मिया ब्लड, ब्लड में आरबीसी काउंट बढ़ जाना। ऐसे ल्यूकोसाइटोसिस होता है, ल्यूकोसाइटोसिस में डब्ल्यूबीसी काउंट बढ़ता है।
कब बढ़ता है? कभी आपने सुना है कोई भी इंफेक्शन होता है तो आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर कहता है टीएलसी डीएलसी चेक कराओ, टोटल ल्यूकोसाइट काउंट और differential differential leucocyte count check करा के आओ। आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर सैंपल लेता है, ठीक है, जो माइक्रोबायोलॉजिस्ट है, सैंपल लेकर के आपका टीएलसी भी देखता है, आपका डीएलसी भी देखता है। टीएलसी मतलब टोटल ल्यूकोसाइट काउंट, मतलब टोटल डब्ल्यूबीसी काउंट क्या है आपके ब्लड के अंदर। डिफरेंशियल का मतलब हर टाइप के डब्ल्यूबीसी का अलग अलग नंबर, ठीक है, इओसिनोफिल्स कितने हैं, बेसोफिल्स कितने हैं, लिम्फोसाइट्स कितने हैं, मोनोसाइट्स कितने हैं, आप समझ गए ना। न्यूट्रोफिल्स का नंबर क्या है, किसका इंक्रीज है, किसका डिक्रीज है, ये डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट काउंट होता है, ठीक है। तो जब भी कोई इंफेक्शन होता है तो बॉडी के अंदर सोल्जर्स बढ़ जाते हैं, यानी डब्ल्यूबीसी काउंट बढ़ जाता है, इसी को बोलते हैं leukocytosis, increase WBC count during infection. अच्छा, एक केस में डब्ल्यूबीसी काउंट बढ़ता है, जैसे किसी को कैंसर हो जाता है, तो कैंसर का मतलब ही है uncontrolled growth of any cell is known as cancer. तो डब्ल्यूबीसी काउंट जब किसी के अंदर अनकंट्रोल हो जाता है तो इसी को बोलते हैं ल्यूकेमिया, समझ रहे हैं, ल्यूकीमिया, क्लियर बिल्कुल। तो ल्यूकीमिया भी भाई increase WBC count during cancer, बस इतना ध्यान रखना है। अच्छा, एक टर्म मैंने लिखा है diapedesis, diapedesis it is a amoeboidal movement of WBC during infection या इन्फ्लामेशन। समझ में आई बेटा? जैसे ये डब्ल्यूबीसी का है, ये डब्ल्यूबीसी ब्लड में है, जब भी इंफेक्शन होगा, इन्फ्लामेशन होगा, तो जहां से पैथोजन एंटर कर रहे थे, बैक्टीरिया एंटर कर रहे थे, उस साइड पर ये डब्ल्यूबीसी क्या करेंगे, अमीवॉइडल मूवमेंट करते हुए ट्रांसफर करेंगे। जो अमीवॉइडल मूवमेंट करते हुए ट्रांसफर कर रहे हैं साइट ऑफ एक्शन पर डब्ल्यूबीसी, आप समझ रहे हो, इसी को बोलते हैं डायएपेडेसिस। क्या बोलते हैं इसको? Diapedesis, amoeboidal movement of WBC, ठीक है, अमीवॉइडल मूवमेंट ऑफ डब्ल्यूबीसी, ठीक है। समझे या नहीं समझे? यहां तक कोई डाउट शाउट है तो मुझे बताओ। फिर से बेसिक बेसिक बातें बोल रहा हूं। सबसे पहले नंबर ऑफ डब्ल्यूबीसी बताया मैंने, बहुत ज़्यादा नहीं होता, अप्रोक्सीमेटली सिक्स टू एट, छः हज़ार से आठ हज़ार थाउजेंड पर एम एम क्यूब, ठीक है। एक क्वेश्चन ऐसे भी आएगा, रेशियो अब आएगा नहीं, पर एक आया हुआ था इसलिए मैंने एक लाइन ऐड कर दी है, ठीक है। टर्म जरूर पूछते हैं इसके अंदर, टर्मिनोलॉजी जैसे पूछेगा वो आपसे ल्यूकोसाइटोसिस, समझ रहे हो, वो पूछेगा ल्यूकोसाइटोपीनिया, डब्ल्यूबीसी काउंट कम हो जाना, पीनिया किसी की अब भी आगे आ जाए कम हो जाना, ठीक है। जैसे polycythaemia, increase RBC count in blood, जब आप पहाड़ों पर जाते हो, ठीक है। अच्छा, ल्यूकोसाइटोसिस का मतलब है डब्ल्यूबीसी काउंट बढ़ जाना, बढ़ जाए इनकी डब्ल्यूबीसी काउंट, पर कब? जब इन्फेक्शन होगा। पर अगर कैंसर के केस में डब्ल्यूबीसी काउंट बढ़ता है तो ल्यूकेमिया, क्या टर्म यूज करोगे? ल्यूकेमिया, क्लियर है बिल्कुल।
यहां तक समझ में आया नहीं आया? ल्यूकेमिया टर्म समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब diapedesis amoeboidal movement of WBC, ठीक है, तो लिख दिया मैंने अमीबॉइडल मूवमेंट ऑफ डब्ल्यूबीसी। और लाइफ स्पेन कुछ घंटे भी हो सकती है और कुछ ईयर भी हो सकती है, क्योंकि हमारे बॉडी के सोल्जर्स हैं ये, ठीक है। तो डिपेंड करता है इनका साइट क्या है, कहां पर है। समझ में आया? जैसे लिम्फोसाइट की अगर बात करते हैं तो लिम्फोसाइट तो की मतलब वैक्सीनेशन में भी यूज करते हैं, तो ईयर तक हो सकते हैं इनके। तो हर टाइप के डब्ल्यूबीसी के अलग अलग लाइफ स्पेन है। तो एनसीईआरटी लिखती है सम आर टू ईयर, ठीक है। तो यहाँ हाँ बेटा साउंड आ रही है ना प्रॉपर? तो इतना क्लियर रखना, इतना क्लियर रखना कि ल्यूकोसाइट और डब्ल्यूबीसी की बात करते हैं, मैं एक बार समराइज कर देता हूं। नंबर ऑफ डब्ल्यूबीसी याद रहेंगे आपको, रेशियो ध्यान रहेगा, ल्यूकोसाइटोसिस बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, आपको याद रखना है, ठीक है। ल्यूकेमिया आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट टर्म है, और डायपेडेसिस क्लियर बिल्कुल। ऑफ लाइफ स्पेन भी आपको यहां याद रखने पड़ेगी, some are to, some are to years, ये पूरी इसकी लाइफ स्पेन होती है, ठीक है। आप मुझसे बैच के लिए पूछ रहे थे तो बैच में एक बार रिपीट कर देता हूं, ठीक है। इलेवेंथ का बैच भी हम लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है, ट्वेल्थ का हम लॉन्च करने वाले हैं और ड्रॉपर भी हम लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है। नो कंफ्यूजन, क्लियर है। बायो आपकी लगभग सारे बैच में हम ही रहेंगे, ठीक है, समझ रहे हो ना मेरी बात? मैं और तरुण सर कॉमन रहेंगे। और फिजिक्स और केमिस्ट्री की आपको डिफरेंट वैरायटीज मिलने वाली हैं, मतलब इंडियाज टॉप वैरायटीज, मतलब टॉप लेवल के टीचर्स, इंडियाज टॉप, ठीक है, ये पक्की बात मैं बोल रहा हूं, ठीक है। तो उसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब आगे हम बात करते हैं डब्ल्यूबीसी के क्लासिफिकेशन की, ठीक है। अगर मैं क्लासिफिकेशन की बात करूं तो डब्ल्यूबीसी को टू पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं। कितने पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं? टू पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, समझे? हाँ जी सर, टू पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो ग्रेन्युलोसाइट और दूसरे ए ग्रेन्युलोसाइट, यानी ऐसे डब्ल्यूबीसी जिनके साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स हैं, कणिकाएं, हिंदी में बोलते हैं कणिकाएं, ग्रेन्यूल्स। अगर साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स हैं तो क्या बोलेंगे भाई, ये तो ग्रेन्युलोसाइट हैं। साइटोप्लाज्म विदाउट ग्रेन्यूल्स है तो क्या बोलेंगे इसको, ठीक है, agranulocyte, granulocyte and agranulocyte. Clear है बिल्कुल, इसको याद रखना आप। अगर हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ ल्यूकोसाइट की, ए ग्रेन्युलोसाइट और ग्रेन्युलोसाइट, तो लिख दिया मैंने साइटोप्लाज्म, लिख दिया मैंने इस चीज को, cytoplasm, cytoplasm with granules and cytoplasm without, with समझते हो ना, ऐसे लिखते हैं शॉर्ट में, विदाउट ऐसे लिखते हैं, पता होगा। तो अगर साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स हैं तो साइटोप्लाज्म विद ग्रेन्यूल्स, नहीं है तो साइटोप्लाज्म विदाउट ग्रेन्यूल्स, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं ग्रेन्युलोसाइट की, ठीक है। सबसे पहले एक ग्रेन्युलोसाइट लेते हैं। एक ग्रेन्युलोसाइट को फर्दर डिवाइड किया है हमने किसके अंदर, टू टाइप्स के सेल के अंदर। आप बोलोगे यहां पर, ठीक है, ल्यूकोसाइट और मोनोसाइट दोनों के साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स नहीं होते, तो एक ग्रेन्युलोसाइट को डिवाइड किया हमने Lymph, सॉरी लिम्फोसाइट और मोनोसाइट। ल्यूकोसाइट बोल दिया, ल्यूकोसाइट कॉमन टर्म लगाते हैं, लिम्फोसाइट। तो लिम्फोसाइट ध्यान से देखो, क्या ग्रेन्यूल्स को रिप्रेजेंट किया है यहां हमने? नहीं किया। पर यहां पर भी ग्रेन्यूल्स नहीं है। अंतर क्या है दोनों के अंदर? साइज का अंतर है और न्यूक्लियस का अंतर। पहले समझो मेरी बात, यहां ग्रेन्यूल्स को रिप्रेजेंट नहीं किया, जबकि इन तीनों के अंदर ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट हैं। इसके बेस पर हमने इसका क्लासिफिकेशन किया एक ग्रेन्यूलोसाइट और ग्रेन्यूलोसाइट के अंदर। क्लियर है? अगर मैं लिम्फोसाइट की बात करता हूं, लिम्फोसाइट की बात करता हूं तो इनका साइज सब, सबसे छोटा होता है, अप्रोक्सीमेटली एट माइक्रोमीटर इनका साइज होता है, अप्रोक्सीमेटली एट माइक्रोमीटर। जबकि अगर मैं मोनोसाइट की बात करता हूं, एटीन माइक्रोमीटर साइज होता है इनका लार्जेस्ट। तो ये तो हो गए स्मॉलेस्ट, ये हो गए लार्जेस्ट, समझ रहे हो ना मेरी बात, यही मिल गए। और both are agranulocyte, round nucleus है, किडनी शेप न्यूक्लियस है, ये सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको। जबकि अगर मैं इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स की बात करता हूं तो इन तीनों का साइज कॉमन होता है, टेन माइक्रोमीटर, ये भी टेन और ये भी टेन, कोई अंतर नहीं है तीनों के अंदर, इक्वल है। पर तीनों के अंदर साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स देखने को मिलते हैं। क्लियर है बिल्कुल? हाँ बेटा, इलेवेंथ हम NEET और जेई दोनों ही लॉन्च करने वाले हैं। अब आ जाओ वापस, वापस आते हैं यार, ठीक है। आप टेंशन क्यों कर रहे हो? अभी करंट में उन बच्चों से बोल रहा हूं जो अभी जिनका टारगेट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री है, वो बिल्कुल डाइवर्ट ना हो, एकदम फोकस्ड ऑन NEET, ठीक है, बिल्कुल डाइवर्ट होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपके लिए हम बहुत सारी सीरीज लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है, टेस्ट सीरीज हो गई, बहुत सारी चीजें, ठीक है, जो आपको एकदम बूस्ट करेगी और एग्जाम में एक अच्छे लेवल पर लेकर के आएगी, ठीक है। तो साइज क्लियर है, एट, एटीन, टेन, टेन, टेन। अगर परसेंटेज की बात करते हैं तो मैंने इनिशियली बताया सबसे मैक्सिमम कौन होते हैं, न्यूट्रोफिल्स। नंबर टू पर कौन आते हैं, लिम्फोसाइट। नंबर थ्री पर कौन आते हैं, मोनोसाइट। नंबर फोर पर कौन आते हैं, इओसिनोफिल्स। एंड लास्ट आएंगे बेसोफिल्स। आप समझ गए ना? फिर से बोल रहा हूं, neutrophils number one, number one neutrophils, ठीक है, मैक्सिमम, ठीक है। फिर आएंगे लिम्फोसाइट, फिर आएंगे मोनोसाइट, फिर आएंगे इओसिनोफिल्स, फिर आएंगे बेसोफिल्स। समझ रहे हो ना मेरी बात? रिड्यूसिंग ऑर्डर पे क्वेश्चन आता है और रिपीट हुआ है, इसको मत भूल जाना, ठीक है। चलो, परसेंटेज क्लियर है, साइज क्लियर है, परसेंटेज क्लियर है, साइज क्लियर है, बिल्कुल परसेंटेज और साइज एकदम क्लियर है, यहां तक कोई डाउट शाउट नहीं होना चाहिए, ओके।
हम्म, बहुत बढ़िया, सुपर सुपर सुपर। अब क्वेश्चन जो पूछा जाएगा ना वो उसके फंक्शन पर आएगा, और एनसीईआरटी में एक टर्म दे रखा है पीएमएनसी, समझना, पॉलीमॉर्फोन्यूक्लिएटेड सेल, इस पर क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो न्यूक्लियस तो राउंड है, लिम्फोसाइट का पता ही है, हाँ मोनोसाइट का किडनी शेप होता है ये भी पता है। सर इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स में क्या अंतर है, समझो मेरी बात। यहां पर जो न्यूक्लियस होता है like a headphone, like a headphone, ठीक है, बाय लोब्ड। यहां थ्री लोब होते हैं, लोब मतलब ऐसे गुच्छे पालियां, थ्री लोब न्यूक्लियस होता है या एस शेप बोल सकते हो। यहां मल्टी लोब होता है, मल्टी, उसमें फोर लोब भी हो सकते हैं, फाइव भी हो सकते हैं, सिक्स भी हो सकते हैं, सेवन भी हो सकते हैं। इसीलिए यहां जो न्यूक्लियस होता है वो मल्टी लोब न्यूक्लियस है और उसके न्यूक्लियस में पॉलीमॉर्फिक कंडीशन देखने को मिल रही है, तो ये फिक्स नहीं है, वेरिएशन देखने को मिल रहे हैं। इसीलिए इस न्यूक्लियस को बोलते हैं पॉलीमॉर्फो न्यूक्लिएटेड न्यूक्लियस, और ऐसे सेल्स को बोलते हैं या ल्यूकोसाइट्स को बोलते हैं पॉलीमॉर्फो न्यूक्लिएटेड ल्यूकोसाइट। समझ रहे हो ना मेरी बात? तो पीएमएनसी भी बोल सकते हो, पीएमएनएल भी बोल सकते हो, उनको बोल सकते हो पीएम पॉलीमॉर्फो न्यूक्लिएटेड ल्यूकोसाइट या सेल्स, पीएमएनसी। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, किसको पीएमएनएल या पीएमएनसी बोलते हैं? न्यूट्रोफिल्स को पीएमएनएल या पीएमएनसी बोलते हैं, पॉलीमॉर्फो न्यूक्लिएटेड लिम्फोसाइट। पॉली मतलब बहुत सारी, मॉर्फो मतलब जिसमें न्यूक्लियस में वेरिएशन देखने को मिलते हैं, समझ रहे हो? फोर टू सेवन लोब तक का न्यूक्लियस देखने को मिलता है यहां पर। अब जो क्वेश्चन बनता है फंक्शन, सबसे इंपॉर्टेंट इसके फंक्शन, परसेंटेज और फंक्शन, ये दो क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। अब फंक्शन की अगर हम बात करें ना तो समझना बेटा इस चीज को अच्छे से, चलो लेते हैं। इन सब के अंदर वो कौन से लिम्फोसाइट हैं जिनका फंक्शन है फैगोसाइटोसिस? फैगो पकड़ के खा लेना, फैगोसाइटोसिस किसका फंक्शन होता है फैगोसाइटोसिस, जरा बताओ। अगर मैं फैगोसाइटोसिस की बात करता हूं, दो ही सेल होते हैं, एक तो न्यूट्रोफिल्स, जो न्यूट्रोफिल्स होते हैं ये फैगोसाइटिक सेल्स हैं, न्यूट्रोफिल्स फैगोसाइटिक सेल्स हैं, फैगोसाइटोसिस। तो न्यूट्रोफिल्स का फंक्शन क्या है? फैगोसाइटोसिस, ये तो ये याद रखना है। और हाँ, मोनोसाइट का फंक्शन क्या है? फैगो, फैगोसाइटोसिस। तो एक्चुअल में मोनोसाइट और न्यूट्रोफिल्स ये दोनों फैगोसिटिक सेल्स हैं, ठीक है भाई, समझ में आ गया। ये भी फैगोसाइटोसिस करते हैं, ये भी फैगोसाइटोसिस करते हैं। अब बात आती है कि लिम्फोसाइट क्या करते हैं, इओसिनोफिल्स क्या करते हैं और बेसोफिल्स क्या करते हैं, ठीक है। अब समझना, तो लिम्फोसाइट के टाइप पर भी क्वेश्चन आता है, क्योंकि लिम्फोसाइट टू टाइप के होते हैं, समझा देता हूं मैं। इन तीनों को लेके चलते हैं। तो इसको ले रहे हैं नंबर वन, इसको ले रहे हैं नंबर टू, इसको ले रहे हैं नंबर थ्री, इन तीनों को लेके चलते हैं एक एक करके।
तो नंबर वन हम बात कर रहे हैं यहाँ पर लिम्फोसाइट। अगर मैं लिम्फोसाइट की बात करता हूं तो ये टू टाइप के होते हैं, B lymphocyte and T lymphocyte, ये तो आप जानते ही हो। अगर लिम्फोसाइट की बात करते हैं तो इसको आप क्लासिफाई कर सकते हो बी और टी लिम्फोसाइट के अंदर। बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स, टी लिम्फोसाइट्स, ठीक है। और अगर मैं बी लिम्फोसाइट की बात करूं बेटा तो ये टू टाइप के होते हैं, ये आप जानते ही हो। एक तो आप बोलोगे Plasma सेल्स, दूसरे बोलोगे मेमोरी सेल, मेमोरी सेल्स। जबकि Plasma सेल्स की बात करते हैं तो ये भी आप जानते हो, Plasma सेल क्या करते हैं, formation of antibody, formation of antibody. अगर मेमोरी सेल्स की बात करते हैं तो समझ रहे हो ये इनएक्टिवेटेड Plasma सेल है या इनएक्टिवेटेड बी लिम्फोसाइट है जो फ्यूचर में जब सेकंड इम्यून रिस्पॉन्स होता है तब पार्टिसिपेट करते हैं उसके अंदर। Inactive B lymphocyte, memory cell का मतलब है जो फ्यूचर में काम करेंगे, अभी काम नहीं करेंगे। अच्छा, टी लिम्फोसाइट की अगर बात कर लो तो टी लिम्फोसाइट ये कई टाइप के हो सकते हैं, T helper cell, T killer cell, T suppressor cell, T memory, T memory cells, ठीक है। T helper, T helper cell की अगर बात की जाए, टी हेल्पर सेल की अगर बात की जाए, समझना मेरी बात, ये पूरे इम्यून सिस्टम को कंट्रोल करते हैं, control all immune system, control all immune system. Killer, ये किल करने का काम करते हैं पैथोजन को। सप्रेसर, कहीं ये हाइपर ना हो जाए, समझना, ये कहीं हाइपर ना हो जाए, क्योंकि किलर किसको किल करते हैं, work against cancer and virus infected cell. ये एक्चुअल में किसको मारते हैं, ये किलर सेल किसके अगेंस्ट काम करते हैं, cancer and virus infected सेल्स। भाई कैंसर सेल भी तो अपने ही तो सेल है, कैंसर सेल तो अपने ही सेल है, और वायरस का इन्फेक्शन भी अपने ही सेल में होता है। तो ये उन सेल को पकड़ पकड़ के मारते हैं जिनमें अनकंट्रोल ग्रोथ हो रही हो ह्यूमन के सेल, या जिनके अंदर वायरस का इन्फेक्शन हो गया हो, ठीक है, यानी अपने ही सेल को मारते हैं, ठीक है। तो कहीं हाइपर हो गए ना तो ये नॉर्मल सेल को भी मार देंगे, इसीलिए कुछ ऐसा चाहिए जो इनको शांत करने के लिए, समझ रहे हो, जरूरी हो, आप समझ रहे हो। तो आराम शांत करते हैं भाई, शांत शांत, गदाधर भीम शांत, ठीक है, तो शांत करते हैं उसको, हाइपर मत हो, ठीक है। क्यों? इनका ऐसा रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सप्रेसर का मतलब है शांत करना, ठीक है। और मेमोरी वही इनएक्टिव, फ्यूचर में काम करेंगे, और जहां मेमोरी होती है वैक्सीनेशन वही तो काम करता है। तो मेमोरी सेल यहां पर भी है बेटा, और मेमोरी सेल यहां पर भी है, दोनों के पास मेमोरी होती है, इसलिए दोनों ही वैक्सीनेशन में पार्टिसिपेट करते हैं। समझ में आई या नहीं आई? बिल्कुल। वर्कशीट का भी प्लानर मैं देने वाला हूं आपको, ठीक है, पूरा टाइम टेबल वर्कशीट कैसे आपको करना है, एक प्लानर हम आपको देंगे, ठीक है। एक बेहतरीन प्लानर बना रहे हैं, कल से बना रहे हैं उसको पूरा कंप्लीट करके कि आपको अब रिमेनिंग डेज में अपना प्लानिंग किस तरीके से करनी है, वर्कशीट किस तरीके से आपको क्या, किस वेटेज को कैसे क्या करना है, ठीक है, करो या मरो वाला कंसेप्ट कि बस ये कर लो तो काम हो जाएगा, ठीक है, वो भी हम देने वाले हैं आपको, ठीक है। तो लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट को हमने डिवाइड किया टी लिम्फोसाइट और B lymphocyte. B lymphocyte two type के होते हैं, Plasma और इनएक्टिव बी लिम्फोसाइट जिसको हम मेमोरी सेल बोलते हैं। टी लिम्फोसाइट चार टाइप के हो सकते हैं, टी हेल्पर जो पूरे इम्यून सिस्टम को कंट्रोल करते हैं, टी किलर जो सीधे कैंसर और वायरस इन्फेक्टेड सेल को टारगेट बनाते हैं, और टी सप्रेसर जो किलर को सप्रेस करके रखते हैं भाई शांत, और टी मेमोरी जो फ्यूचर, फ्यूचर समझ रहे हो, सेकंड इम्यून रिस्पॉन्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्लियर है? यहां तक क्लियर होगा। तो अब बात आती है number two eosinophils, number two eosinophils और नंबर थ्री बेसोफिल्स। इनके फंक्शन तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइन पूछी जाती है। अब समझो इओसिनोफिल्स को इओसिनोफिल्स क्यों बोलते हैं, समझना मेरी बात, क्योंकि ये तीनों के साइज बराबर हैं। जब आप जब जैसे आपने Blood निकाला, Blood स्लाइड पर डाला, अब आपको पता करना है इसमें से बताओ, ठीक है, मोनोसाइट कौन से हैं, लिम्फोसाइट कौन से हैं, इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स कौन से हैं। तो आप जो बड़े साइज के होंगे बोल दोगे भाई बड़े साइज के हैं तो ये मोनोसाइट हैं, जो छोटे साइज के हैं वो लिम्फोसाइट हैं, ठीक है, समझ में आ गया। अब समस्या क्या आई? समस्या आई इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स के लिए, ये बराबर साइज के हैं, तो इसके लिए हमने स्टेनिंग मेथड यूज किया, क्योंकि इनके साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स थे, और ग्रेन्यूल्स क्या काम करते हैं? ग्रेन्यूल्स रंग को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, स्टेन को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो हमने स्टेन किया, ऐसे सेल जो एसिडिक स्टेन इओसिन से कलर्ड हो गए, उनको नाम रख दिया हमने उसी स्टेन के नाम पर इओसिनोफिल। इओसिनोफिल, जो इओसिनोफिल की फिलिंग हो जाती है जिसके अंदर, इओसिन की फिलिंग हो जाती है जिनके अंदर, उनको इओसिनोफिल बोलते हैं। इनको एसिडोफिल भी बोलते हैं क्योंकि इओसिन एसिडिक डाई थी, इओसिन एसिडिक डाई थी। सो इट इज कॉल्ड, ठीक है, समझ रहे हो ना मेरी बात, इओसिनोफिल्स, क्लियर है। दूसरे होते हैं बैसोफिल्स, जो बेसिक डाई मिथाइलिन ब्लू से स्टेन हो गए उनको बैसोफिल बोलते हैं। फिल मतलब फिलिंग, ठीक है, बेसिक डाई से इसकी फिलिंग हो गई। और न्यूट्रोफिल्स जो एसिड और बेस का कॉम्बिनेशन बनाया था उसकी फिलिंग जहां होती है उसको हम बैसोफिल बोल, उसको हम न्यूट्रोफिल बोलते हैं। न्यूट्रो का मतलब है जो एसिड और बेस के लिए न्यूट्रल हो, उसको क्या बोलेंगे, न्यूट्रोफिल। तो समझ में आ गया, इओसिनोफिल्स, बैसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, तीनों में डिफरेंस समझ में आ गया। अब फंक्शन की बात आती है। इओसिनोफिल्स के पास दो प्रॉपर्टी होती हैं, एक एंटी पैरासिटिक प्रॉपर्टी और दूसरी होती है, ध्यान रखना, एंटी एलर्जिक तो नहीं बोल, हाँ एंटी एलर्जिक बोलोगे, एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी, समझना मेरी बात। एंटी पैरासिटिक क्योंकि इसमें ग्रेन्यूल्स थे, इसमें ग्रेन्यूल्स का मतलब है थैलियां हैं, ठीक है, पैकेट्स। इन इओसिनोफिल्स के पास ऐसे भी पैकेट्स हैं जिसके अंदर लाइसोसोम, वही, वही लाइसो, लाइसोसोम समझते हो, मतलब ऐसे पैकेट्स जिनके अंदर एंजाइम भरे हो, ठीक है। तो एंटी पैरासिटिक ग्रेन्यूल्स के अंदर लाइसोसोम्स होते हैं, डाइजेस्टिव एंजाइम। जब जब फटते हैं किसी पैरासाइट की सरफेस पर ना, तो होल बन जाते हैं, डाइजेस्ट हो जाती है उसकी वॉल, ठीक है। तो ये एंटी पैरासिटिक प्रॉपर्टी रखते हैं। हाँ, कुछ पैकेट्स ऐसे भी होते हैं जिनके अंदर जो एलर्जी कॉज करता है हिस्टामिन, उसके अगेंस्ट वर्क करने की कैपेसिटी होती है, समझ रहे हो। एक एंजाइम होता है हिस्टामिनेज, क्योंकि हिस्टामिन एलर्जी कॉज करेगा तो इन पैकेट्स के पास एक एंजाइम होगा, anti allergic enzyme histaminase, anti histamine enzyme. यानी किसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं ये, ये एलर्जिक रिएक्शन में इन्वॉल्व हो रहे हैं, ठीक है भाई। इनका प्रॉपर्टी ही एंटी एलर्जिक है, जहां एलर्जी होगी वहां इनका इन्वॉल्वमेंट होगा और आपको एलर्जी से प्रोटेक्ट करेंगे, एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी रखते हैं क्योंकि इन पैकेट्स के पास एक एंजाइम है हिस्टामिनेज, समझ रहे ना मेरी बात, जो हिस्टामिन के इफेक्ट को खत्म कर देता है। बेसोफिल में तो आप पता ही है आपको, वही हेपेरिन, हिस्टामिन, सीरोटोनिन जैसे सबस्टेंस होते हैं, ठीक है। हेपेरिन एंटीकोएगुलेंट होता है, सीरोटोनिन वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर होता है, हिस्टामिन, ठीक है, associated with inflammation. Histamine vasodilator होता है। हिस्टामिन कैसा होता है, वैसोडाइलेटर, लिख देता हूं मैं, वैसोडाइलेटर। तो हिस्टामिन जो होता है ना वैसोडाइलेटर होता है, वेसल्स को डायलेट करा करके इन्फ्लामेशन कॉज करता है सूजन, ठीक है। और जब बेवजह इन्फ्लामेशन होता है ना तो एलर्जी होती है, मतलब ये एलर्जी कॉजिंग हो सकते हैं, पर हर किसी के अंदर, जैसे मेरे अंदर ये निकल रहे हैं, एलर्जी कॉज नहीं कराएंगे, ठीक है। मेरी, मुझे एलर्जी नहीं है तो मुझे एलर्जी कॉज क्यों कराएंगे, ठीक है। हाँ, पर मेरे अंदर इनका इन्वॉल्वमेंट इन्फ्लामेटरी रिएक्शन में है, ठीक है, पर किसी किसी के अंदर, ठीक है, ये हाइपर सेंसिटिव हो जाते हैं तो एलर्जी होती है। भगवान ने इसको एलर्जी के लिए नहीं बनाया, इसको इन्फ्लामेशन के लिए बनाया है, ठीक है। इसलिए इन्फ्लामेटरी रिएक्शन में इनका इन्वॉल्वमेंट होता है। इन्फ्लामेटरी का मतलब होता है सूजन। ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में इन्फ्लामेशन का पूरा मैकेनिज्म बताता हूं मैं, ठीक है। तो ये सूजन वाली जो मैकेनिज्म होती है, इन्फ्लामेटरी मैकेनिज्म होती है, उसमें इनका इन्वॉल्वमेंट होता है, इसका एलर्जी में इन्वॉल्वमेंट होता है, समझ में आया। और साथ साथ में एंटी पैरासिटिक एक्टिविटी भी रखते हैं। तो अब फंक्शन आपको याद रहेंगे, फिर से मैं समराइज कर रहा हूं, ठीक है। फैगोसिटिक नेचर के कौन कौन से होते हैं? आप बोलोगे सर मोनोसाइट और न्यूट्रोफिल्स, बोथ आर फैगोसिटिक। जो फैगोसाइटोसिस पकड़ के खा लेना, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो बेटा लिम्फोसाइट क्या काम करते हैं? सर ये टू टाइप के होते हैं भाई, B lymphocyte, T lymphocyte. B lymphocyte two type के होते हैं, Plasma सेल जो एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करते हैं, एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है, आपको बचाने के लिए, और मेमोरी सेल तो इनएक्टिव बी लिम्फोसाइट है, ठीक है। अच्छा सर टी लिम्फोसाइट कितने टाइप के होते हैं? सर फोर टाइप के होते हैं, T killer, T suppressor, T helper और टी मेमोरी, ठीक है। भाई हेल्पर पूरे इम्यून सिस्टम को कंट्रोल करेंगे, किलर मारने का काम करेंगे कैंसर और वायरस इन्फेक्टेड सेल को, और वो कहीं हाइपर ना हो जाएं तो सप्रेसर उनको सप्रेस करके रखेंगे, क्लियर है बिल्कुल। और मेमोरी तो है ही वो फ्यूचर के लिए, ठीक है। चलो भाई ये समझ में आ गया। इओसिनोफिल्स बेसोफिल्स में क्या अंतर होता है? इओसिनोफिल्स को इओसिनोफिल्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि इओसिन डाई से ये रंग जाते हैं, basophils basic dye methylene blue से रंग जाते हैं, ठीक है। इओसिनोफिल्स एंटी पैरासिटिक और एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी रखते हैं, जबकि बेसोफिल्स इंफ्लामेटरी रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। आई या नहीं आई? ये सारे पॉइंट्स एकदम टिप्स पर आ जाने चाहिए, यस या no? Sir whole zoology revision one shot, अब मारोगे क्या? ठीक है, चलो एक्चुअल में ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए लेकर के आते हैं होल ट्वेल्थ वन शॉट के अंदर, क्योंकि उनको बोर्ड का एग्जाम देना होता है, ठीक है। आप शॉर्ट टाइम शॉर्ट तरीके से neet नहीं निकाला जा सकता, neet के लिए धैर्य चाहिए, neet के लिए मेहनत चाहिए, समझ रहे हो ना, वो हम मेहनत कर रहे हैं और आप भी हमारे संग जी तोड़ मेहनत कर रहे हो, ठीक है, neet निकलेगा, आप समझ रहे हो। तो समझ रहे हो सिंगल शॉट का मेन पर्पस होता है क्विक रिवीजन। सिंगल शॉट का मेन पर्पस होता है उन पॉइंट्स को एक बार गो थ्रू कर लेना जिनसे neet में आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है, ठीक है। एनसीईआरटी पूरी रिवाइज करा देते हैं, उनके पॉइंट से क्वेश्चन रिवाइज करा देते हैं, ठीक है। ब्रह्मास्त्र में ऑलरेडी हम सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसके डिस्कस कर ही रहे हैं चैप्टर्स के, ठीक है। चलो भाई ये वाली बात तो क्लियर ही हो गई आपकी।
अच्छा, एनसीईआरटी में एक डायग्राम भी दे रखा है, एनसीईआरटी में एक डायग्राम भी दे रखा है, इस डायग्राम को समझना होगा आपको, ठीक है। जैसे एनसीईआरटी में ध्यान से देखोगे, आरबीसी का डायग्राम दे रखा है, सिंपल, प्लेटिलेट्स ब्रेक किया हुआ, इओसिनोफिल्स में ध्यान से देखोगे हेडफोन बना हुआ है, एक हेडफोन, ये इओसिनोफिल्स हो गए, ग्रेन्यूल्स भी हैं यहाँ पर। हाँ, न्यूट्रोफिल्स की अगर अच्छा, बेसोफिल्स की बात करता हूं तो इसका न्यूक्लियस इंटरनल हाइड हो गया है, ठीक है, पर ग्रेन्यूल्स दिख रहे हैं, ये बेसोफिल्स हो गए। हाँ, जहां पर मल्टी लोब न्यूक्लियस दिखेगा आपको, मल्टी लोब न्यूक्लियस दिख रहा है, मल्टी लोब न्यूक्लियस दिख रहा है, ये क्या होंगे, न्यूट्रोफिल्स, तो न्यूट्रोफिल्स भी समझ में आ गया। जहां किडनी शेप न्यूक्लियस दिखेगा, किडनी शेप, ये मोनोसाइट्स हो गए, किडनी शेप न्यूक्लियस। हाँ, अब बात आती है बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट, ये सिंपल होते हैं, बी और T both are agranulocyte. जिनका न्यूक्लियस थोड़ा छोटा होता है वो बी लिम्फोसाइट है, थोड़ा बड़ा होता है वो टी लिम्फोसाइट है, ठीक है। इस तरीके से आप इन सेल्स को आइडेंटिफाई कर सकते हो, क्वेश्चन मिल जाएगा आपको उस पर। अब बात आती है थ्रोम्बोसाइट्स की। थ्रोम, थ्रोम्बस, थ्रोम्बस में समझते हो, क्लॉट, क्लॉटिंग फॉर्म्ड एलिमेंट का लास्ट सेल है थ्रोम्बोसाइट, ब्लड क्लॉटिंग सेल। समझना मेरी बात, एनसीईआरटी साथ लेके चला हूं मैं, ठीक है। इनका फॉर्मेशन कैसे होता है, इनको बनाने वाले जो सेल्स होते हैं ना, इनको हम क्या बोलते हैं, इनके बनाने वाले जो सेल्स होते हैं ना, उनके पास एक बड़ा सा न्यूक्लियस होता है, बड़ा सा न्यूक्लियस होता है, मेगा, मेगा न्यूक्लियस होता है, ठीक है। इसलिए इन सेल को बोलते हैं मेगा कैरियोसाइट, मेगा कैरियोसाइट। ये, ये मेगा कैरियोसाइट्स हैं, ठीक है। ये कौन है, मेगा कैरियोसाइट्स, मेगा कैरियोसाइट्स, ठीक है। ऐसे सेल्स जिनका न्यूक्लियस बहुत बड़ा होता है वो मेगा कैरियोसाइट्स हैं, समझना। यहां हो क्या रहा है, फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंट्स बन रहे हैं, क्या हो रहा है, फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन, यानी इन मेगा कैरियोसाइट्स के फ्रेगमेंट्स ब्रेक हो रहे हैं, फ्रेगमेंट्स यहां पर ब्रेक हो रहे हैं, ये फ्रेगमेंट्स, ये फ्रेगमेंट्स, ये फ्रेगमेंट्स टूट के कुछ पार्ट अलग हो रहा है, जो पार्ट अलग हो रहा है इसको हम फ्रेगमेंट्स बोलते हैं। ये सब इनमें सबस्टेंस फिल है, like a thromboplastin, fragments of megakaryocytes.
Fragments of megakaryocytes. इन फ्रेगमेंट्स को हम बोलते क्या है? इन्हीं को बोलते हैं प्लेटिलेट्स। इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? Platelets. Fragments of megakaryocytes, ठीक है, ऐसे सेल जिनके पास मेगा न्यूक्लियस था, उसके जो फ्रेगमेंट्स होते हैं ना, फ्रेगमेंट्स ऑफ मेगाकैरियोसाइट्स, उनको बोल, उनको बोलते हैं प्लेटिलेट्स। क्लियर है या नहीं? यस बेटा, संकल्प सिलेक्शन का, यस, फ्रेगमेंट्स, बिल्कुल ठीक है। तो फ्रेगमेंट्स का मतलब है टुकड़े, इसके टुकड़े होते हैं जिनमें भरा होता है थ्रोम्बोप्लास्टिन, ठीक है, इनको बोलते हैं प्लेटिलेट्स, जिसमें क्या भरा हुआ है? थ्रोम्बोप्लास्टिन। थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या काम करते हैं? Help in blood clotting, help in blood clotting, blood clotting में हेल्प करते हैं, आप जानते ही हो, ठीक है। तो प्लेटिलेट्स ऑल्सो कॉल्ड थ्रोम्बोसाइट, समझ में आ रहा है, are the fragments, cell fragments produce from megakaryocyte. ये मेगा कैरियोसाइट्स के फ्रेगमेंट्स हैं, ठीक है। Special cell in the bone marrow, bone marrow के अंदर देखने को मिलते हैं। ब्लड नॉर्मली कंटेन लगभग डेढ़ लाख से लेकर के साढ़े तीन लाख, समझ रहे हो ना मेरी बात? अप्रो नंबर, नंबर कितना होगा? One point five to three point five lakh पर एम एम क्यू, ठीक है, लगभग इतना एम एम क्यू ब्लड इसके अंदर, इसमें ब्लड में पर देखने को मिल जाते हैं platelets. Platelets can release variety of substance, most of which are involved in coagulation and clotting of blood. A reduction in their number, अगर इनका नंबर कम हो जाए तो क्या बोलते हैं इनको? थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। पीनिया मतलब कम हो जाना, ये भी लिख देता हूं मैं, ठीक है, thrombocytopenia, thrombocytopenia, decrease number of platelets. अगर किसी के अंदर प्लेटिलेट्स नंबर कम हो जाता है तो उसके लिए टर्म यूज करते हैं भाई, उसको थ्रोम्बोसाइटोपिनिया हो गया, जैसे डेंगू के केस में होता है, ठीक है, समझ में आ गया। तो उसको क्या बोलते हैं? थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, क्लॉटिंग डिसऑर्डर, इसके से क्लॉटिंग डिसऑर्डर हो जाते हैं, which will lead to excessive loss of blood from the body. Simple समझ में आ गया, ठीक है। Life span approximately seven days, life कितनी होगी इसकी?
लगभग सेवन डेज के आसपास। कुछ भी नहीं बचा, सारा कवर कर दिया मैंने प्लेटिलेट्स का, ठीक है। यहां तक कोई डाउट शाउट नहीं है तो बताओ, ठीक है। हाँ, लाइफ स्पेन इसकी सेवन डेज के आसपास होगी, वन वीक, बिल्कुल सही। लाइफ स्पेन, तो लाइफ स्पेन सेवन डेज के आसपास होगी। फ्रेगमेंट्स ऑफ मेगाकैरियोसाइट्स हैं जिनको हम प्लेटिलेट्स बोलते हैं, इनमें जो फिल सबस्टेंस होते हैं थ्रोम्बोप्लास्टिन है जो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करते हैं। इनका नंबर कितना होता है? 1.5 टू 3.5 लाख पर M M cube. Thrombocytopenia, decrease number of platelets term पूछा जाता है, जो मेगा कैरियोसाइट के फ्रेगमेंटेशन से बनते हैं। यहां तक कोई डाउट शाउट? एक क्वेश्चन है आपके सामने, अच्छा क्वेश्चन है, काफी चीजें क्लियर हो जाएंगी इस क्वेश्चन से। क्वेश्चन आपके सामने है, in the column first blood component and its column second their specific function are giving. ठीक है भाई, दे रखा है, ठीक है, ब्लड कंपोनेंट दे रखा है, स्पेसिफिक फंक्शन दे रखा है। Globulin protein involve in defence mechanism of body, ठीक है, ठीक है, ग्लोब्यूलिन डिफेंस मैकेनिज्म में इन्वॉल्व होती है। फिब्रिनोजन प्रोटीन और करेक्टली मैच, ये करेक्टली मैच कर रहा है, करेक्टली मैच कर रहा है, क्लॉटिंग में हेल्प करता है। Albumin role in the transport of gases, wrong. Osmoregulation में पार्टिसिपेट करता है। बेसोफिल बताओ, इन्वॉल्व इन इंफ्लामेटरी रिएक्शन, बिल्कुल सही, बेसोफिल इंफ्लामेटरी रिएक्शन में इन्वॉल्व होते हैं, बिल्कुल सही। Eosinophils help in osmotic balance, wrong. Eosinophils anti parasitic और एंटी एलर्जिक यानी एलर्जिक रिएक्शन में इन्वॉल्व होते हैं। लिम्फोसाइट, ठीक है, WBC responsible for immune responses in body, lymphocyte WBC, B lymphocyte और टी लिम्फोसाइट की बात कर रहे हैं, बिल्कुल इम्यून रिस्पॉन्सेज में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो दो ही रॉन्ग है बेटा यहां पर, ठीक है। राइट पूछें, करेक्ट पूछें, one two three four, four correct है। कितने में लगा रहे हो यहां, कौन सा लगा रहे हो, फटाफट लगाओ। ए, बहुत सही, बहुत सही, सारे बच्चे एकदम परफेक्ट लगा रहे हैं, फर्स्ट, सुपर, समझ में आ गया आपको। Which of the following is the cell fragments, ये तो कोई भूलोगे नहीं यार, सेल फ्रेगमेंट्स कौन होते हैं? Cell fragments, leucocyte, lymphocyte, bone cell या ब्लड प्लेटलेट्स, कौन है सेल फ्रेगमेंट्स? लगा दोगे यार, platelets is the cell fragments. चलो अब बात करते हैं यार इस पार्ट का सबसे इंपॉर्टेंट, समझ रहे हो, इस पार्ट का सबसे इंपॉर्टेंट, समझ रहे हो ना, ब्लड ग्रुप। समझना, एक मिनट रुको।
देखो एनसीईआरटी छाप दी है यहाँ मैंने, ठीक है, एनसीईआरटी लेके चल रहे हैं, समझने की कोशिश करना, समझने की कोशिश करना, एनसीईआरटी लेके चल रहे हैं, ठीक है। हाँ, अगर मैं एनसीईआरटी की बात करूं, एनसीईआरटी बोल क्या रही है? एनसीईआरटी बता रही है कि ब्लड ग्रुप होते क्या हैं, ठीक है। भाई कहते हैं ना किसी का ए ब्लड ग्रुप है, किसी का बी है, किसी का ए बी है, किसी का ओ है, भाई क्या है ये A B O A B, समझ रहे हो ना मेरी बात? आप बोलोगे ब्लड ग्रुप जो डिसाइड होते हैं ना, ये दो टाइप के एंटीजन की प्रेजेंस और एब्सेंस के बेस पर डिसाइड होते हैं, मानो, ठीक है। तो किसी मानो जैसे बेस्ड किस पर होते हैं, बेस्ड होते हैं ब्लड ग्रुप, मैं लिख देता हूं blood group based on, based on presence and absence, presence and absence of two types of antigen, antigen को एजी से रिप्रेजेंट करते हैं ऑन आरबीसी। भाई दो प्रकार के एंटीजन के प्रेजेंस और एब्सेंस के बेस पर हम ब्लड ग्रुप बनाते हैं, ठीक है। वो दो प्रकार के एंटीजन कौन से होंगे, देखो टू टाइप्स ऑफ, वो टू टाइप्स कौन हो गए, मैं ब्रैकेट में लिख रहा हूं उन टू टाइप्स को, ए एंड बी। ये दो एंटीजन होते हैं ए और बी। तो ब्लड ग्रुप बेस्ड किस पर होते हैं, बेस्ड ऑन प्रेजेंस या absence of two types A and B of antigen AG on RBC. अब जैसे समझने की कोशिश करना, मान लो किसी की आरबीसी की सरफेस पर ए एंटीजन है, ए एंटीजन है तो क्या होगा? किसी की आरबीसी की सरफेस पर बी एंटीजन है तो क्या होगा? किसी की आरबीसी की सरफेस पर दोनों ही एंटीजन है, ए बी है और बी है, बी भी है, तो क्या होगा? मानो किसी की आरबीसी की सरफेस पर कोई भी एंटीजन नहीं है तो क्या होगा? किसी की आरबीसी की सरफेस पर ए एंटीजन है, ए ब्लड ग्रुप, बी एंटीजन है, बी ब्लड ग्रुप, दोनों एंटीजन है, ए बी ब्लड ग्रुप, कोई भी एंटीजन नहीं है, जीरो, जिसको हम ओ ब्लड ग्रुप बोलते हैं। समझ में आया? तो ब्लड ग्रुप किस पर बेस्ड है? आप बोलोगे blood group based on presence and absence of two types of antigen on surface of RBC. वो दो टाइप के एंटीजन कौन है? ए एंड बी। इसके बेस पर हमने चारों ब्लड ग्रुप को डिजाइन किया हुआ है, समझे? इसके बेस पर हमने चारों ही ब्लड ग्रुप को डिजाइन किया हुआ है, समझे या नहीं समझे?
चलो एनसीईआरटी देख लेता हूं। Two such group the ABO, इसको एबीओ ब्लड ग्रुप बोलते हैं, और आर एच, आर एच समझाऊंगा, वाइडली यूज्ड टू, वैसे ब्लड ग्रुप और भी टाइप के होते हैं, ब्लड ग्रुप एम भी होता है, ब्लड ग्रुप एन भी होता है, समझ रहे हो। बॉम्बे टर्म करके भी एक ब्लड ग्रुप, मतलब ब्लड ग्रुप क्या है, it is a types of antigen. पर मोस्टली ह्यूमन की आरबीसी पर जो हमें एंटीजन देखने को मिलते हैं वो ए और बी एंटीजन है। इसके अलावा एक आर एच एंटीजन, इसको आर एच फैक्टर भी बोल सकते हो, वो भी आरबीसी के सरफेस पर मिलता है। तो ए और बी जो एंटीजन है ये डिसाइड करते हैं एबीओ ब्लड ग्रुप के बारे में, और आर एच एंटीजन है वो डिसाइड करते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव। नहीं सुना होगा ए पॉजिटिव बी पॉजिटिव, जो पॉजिटिव और नेगेटिव है ना वो बता रहा है कि आर एच एंटीजन है या नहीं है, और ए और बी एंटीजन की प्रेजेंस और एब्सेंस बता रही है, फिर से बोल रहा हूं, ए और बी एंटीजन की प्रेजेंस और एब्सेंस बता रही है क्या कि समझ रहे हो किस टाइप का ब्लड ग्रुप है। तो यहां तक कोई डाउट शाउट नहीं होना चाहिए। अब एबीओ ब्लड ग्रुप पर फोकस कर रहे हैं। ABO grouping is based on presence और absence of two surface antigen, ठीक है। तो क्या एंटीजन कौन होते हैं? जो सरफेस पर होते हैं, इम्यून रिस्पॉन्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं on the RBC, namely A and B antigen. Similarly plasma of different individual contain two natural antibody. पर ब्लड ग्रुप में एक कंसेप्ट और होता है, नेचर ने ये स्पेसिफिक एंटीजन बनाए तो इनके अगेंस्ट Plasma में दो नेचुरल एंटीबॉडी भी बनाए, सिर्फ एबीओ ब्लड ग्रुप में होते हैं, ठीक है, ठीक है, आरएच के केस में नहीं होते, एबीओ ब्लड ग्रुप की ब्लड ग्रुप के केस में होते हैं, समझ रहे हो, एंटीबॉडी। अब उनका उनका प्रेजेंस किस तरीके से होता है, नेचर ने किसके अंदर क्या बनाया, वो पूरी मैकेनिज्म बताऊंगा, ठीक है, ब्लड ग्रुप मैकेनिज्म के अंदर। तो एक चीज समझ में आई बेटा या नहीं आई, ये भी देख लो फिर आगे क्या करें। एंटीबॉडी, एंटीबॉडी क्या होते हैं? It is a protein produce in response to antigen. जो एंटीजन के रिस्पॉन्स में प्रोटीन बनते हैं वो एंटीबॉडी होते हैं, पर नेचुरल एंटीबॉडी ऑलरेडी प्रेजेंट है पहले से ही, ठीक है, समझाऊंगा अब इसके बारे में। The distribution of antigen and antibody in the four blood group ABO, क्या डिस्ट्रीब्यूशन है वो समझाता हूं मैं आपको पूरा, और डोनर कॉम्पटेबिलिटी भी समझाऊंगा कि किस का ब्लड किसको दिया जाता है, ये भी समझाऊंगा, डोनर कॉम्पटेबिलिटी, ठीक है। ये समझो मेरी बात, दो बातें बताऊंगा। एक तो मैं बताऊंगा इसमें ब्लड ग्रुप, जैसे मान लो किसी का ब्लड ग्रुप ए है, किसी का ब्लड ग्रुप बी है। अच्छा, इसको एनसीईआरटी वाले डायग्राम से बनाओ, समझाओ।
ऐसे समझो, मानो किसी का ब्लड ग्रुप ए है, किसी का ब्लड ग्रुप बी है, किसी का ए बी है तो किसी का ओ है। अगर मैं आपसे पूछूं किसी का ब्लड ग्रुप ए है तो आरबीसी की सरफेस पर एंटीजन कौन सा होगा? ए, तभी तो ए ब्लड ग्रुप है। किसी का ब्लड ग्रुप बी है, आरबीसी की सरफेस पर कौन सा एंटीजन होगा? बी। ए बी है, दोनों एंटीजन होंगे, कोई भी एंटीजन नहीं होगा। समझ में आया? जिसका ब्लड ग्रुप ए है तो मतलब ये एंटीजन की प्रेजेंस के बेस पे तो ब्लड ग्रुप बना है। अब मैं पूछूं कि बेटा इनके अंदर एंटीबॉडी की पोजीशन क्या होगी, तो जिसके पास ए एंटीजन है तो नेचर ने एंटीबॉडी चेंज कर दिया, और ए ही एंटीबॉडी बना देता ना तो एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्ट कर जाते। तो नेचर ने इसके Plasma में एंटी बी एंटीबॉडी बनाए, एंटी बी एंटीबॉडी, समझ रहे हो? बी एंटीबॉडी भी याद रख सकते हो। जिसके जिसके आरबीसी सरफेस पर बी एंटीजन है तो बी एंटीबॉडी नहीं होंगे, एंटी ए एंटीबॉडी होंगे। आप समझ रहे हो? जिसके अंदर नेचर ने दोनों एंटीजन बनाए तो एक भी एंटीबॉडी बना देती ना नेचर, तो आदमी की डेथ हो जाती। तो नेचर ने कहा भाई तुम्हारे अंदर तो एक भी एंटीबॉडी नहीं बनाएंगे क्योंकि दोनों ही एंटीजन प्रेजेंट है। हाँ, जिसके पास दोनों ही एंटीजन निल थे उसको नेचर ने दोनों ही एंटीबॉडी दे दिए। ये नेचर का डिस्ट्रीब्यूशन था। ठीक है, एक बात समझ में आया कि हमेशा जिसका ब्लड ग्रुप ए होगा मतलब आरबीसी की सरफेस पर ए एंटीजन होंगे पर Plasma में एंटीबॉडी अपोजिट होंगे, एंटी बी। जिसका ब्लड ग्रुप बी होगा आरबीसी की सरफेस पर बी एंटीजन होंगे पर Plasma में एंटीबॉडी उल्टे होंगे, एंटी ए। जिसके सरफेस पर दोनों ही एंटीजन है तो Plasma में दोनों ही एंटीजन तो दोनों होंगे पर Plasma में एक भी एंटीबॉडी नहीं होगा। और जिसके पास एक भी एंटीजन नहीं है Plasma में दोनों ही एंटीबॉडी प्रेजेंट होंगे। एक बार समझ में आई या नहीं आई? ठीक है, ये तो समझ में आ गया ब्लड ग्रुप भाई किस पर बेस्ड है। ठीक है, बेसिक बात बताइए, ब्लड ग्रुप ए और बी दो टाइप की एंटीजन के प्रेजेंस और एब्सेंस के बेस पर डिजाइन किया जाता है। ठीक है, जिसमें एक एंटीजन है ब्लड ग्रुप वही होगा, समझ रहे हो, ए तो ए, बी है तो बी, और दोनों है तो ए बी, और दोनों ही नहीं है तो जीरो ओ। Plasma में एंटीबॉडी नेचर ने उल्टे बनाए, जिसके पास ए ब्लड ग्रुप था Plasma में बी एंटीबॉडी, जिसके पास बी ब्लड ग्रुप था Plasma में ए एंटीबॉडी, जिसके ए बी ब्लड ग्रुप था Plasma में उसमें एक भी एंटीबॉडी नहीं था। जिसके ब्लड ग्रुप ओ था यानी कोई भी एंटीजन नहीं था तो Plasma में दोनों ही एंटीबॉडी देखने को मिलते हैं। क्लियर है? तो ये डिस्ट्रीब्यूशन समझना है। ये डोनर्स ग्रुप के बारे में समझाऊंगा अभी मैं वापस आ रहा हूं, समझना। जब भी हम ब्लड डोनेट करते हैं, किसी को दान देते हैं, तो जो डोनर होता है ना, दान देने वाला, वो जो भी डोनेट कर रहा है किसी की बॉडी में, उसका जो भी जाएगा वो एक्ट एज अ एंटीजन। ठीक है, डोनर का हमेशा एंटीजन, डोनर का हमेशा एंटीजन।
रिसिपिएंट की हमेशा एंटीबॉडी इसकी मैचिंग की जाती है ऑलवेज एंटीबॉडी। डोनर का एंटीजन और रिसिपिएंट की एंटीबॉडी इनकी क्या की जाती है? मैचिंग। इनको देखा चेक किया जाता है, ठीक है। ये मैचिंग नहीं होनी चाहिए, मिसमैच होने चाहिए। मैं ऐसे लिखता हूं मिसमैचिंग, मिसमैचिंग यानी अगर ये सेम हो गए तो क्लंपिंग हो जाएगी, इंसान की डेथ हो जाएगी, ठीक है। तो इसके बेस पर एंटीजन एंटीबॉडी के बेस पर जो डोनर है, जो ब्लड, समझो एक तरीके से मैं अपना ब्लड निकालूंगा, किसी और के अंदर ट्रांसफर कर दूंगा, तो किसी और के अंदर मेरा जो भी कुछ ट्रांसफर होगा वो उसकी बॉडी के लिए एंटीजन ही तो होगा। एनी फॉरेन मॉलिक्यूल जो उसकी बॉडी के सिमिलर ना हो, समझ रहे हो, वो उसकी बॉडी के लिए एंटीजन के लिए का एंटीजन की तरह काम करेगा और उसके अगेंस्ट उसकी बॉडी की एंटीबॉडी वर्क करेगी। तो हमेशा जो लेता है रिसिपिएंट उसका एंटीबॉडी और जो देता है उसका एंटीजन, ये मिसमैच होने चाहिए, तभी वो डोनेट कर सकता है। तो कर लेते हैं भाई, किसको कौन दे सकता है, ये आप जान चुके हो। जिसका ब्लड ग्रुप ए है तो एंटीजन क्या होगा, ए। बी है बी। जिसका ब्लड ग्रुप ए बी है ए बी, तो दोनों ही होंगे, और ओ है तो दोनों ही नहीं होंगे। समझना, जैसे ये ब्लड ग्रुप तो वही लिखता हूं मैं, A B A B O. अच्छा ये एंटीजन लिख दिया। अगर मैं पूछूं ए के अंदर एंटीबॉडी कौन से होंगे, उल्टा कर दो बी। बी के अंदर एंटीजन कौन से होंगे, ए। इसके अंदर कोई भी एंटीजन एंटीबॉडी नहीं होगा, इसमें ए और बी दोनों ही एंटीबॉडी होंगे। ये मैं समझा चुका हूं आपको। इसके बेस पर मैं डोनर और रिसिपिएंट के ब्लड ग्रुप की बात करूंगा, आप एकदम एक सिंगल स्टेप में समझ में आएगा। देने वाले का एंटीजन, लेने वाले की एंटीबॉडी मैच कराओ। ए हम किस किस को दे सकते हैं, ए किसको दे सकते हैं, ए उसको दे सकते हैं जिसके पास ए एंटीबॉडी नहीं हो। भाई ए एंटीबॉडी इसके पास नहीं है, दे सकते हैं, इसके पास है, इसके पास नहीं है, दे सकते हैं, इसके पास है। यानी ए ब्लड ग्रुप आप दो ही जगह दे सकते हो, ए ब्लड ग्रुप को ए को दे सकते हो और ए ब्लड ग्रुप को आप ए बी को दे, ए बी को दे सकते हो। समझ रहे हो ना, समझे या नहीं समझे भाई? ये एंटीजन हो गए, ठीक है, ये एंटीबॉडी हो गए, क्लियर है। ओ के पास कोई भी एंटीजन नहीं होता पर दोनों एंटीबॉडी होते हैं। इसके पास दोनों एंटीजन होते हैं पर कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता, इसलिए ये आसानी से ए बी को दिया जा सकता है। कोई डाउट? अब मैं बी की बात करूं, बी किस किस को दे सकते हैं? बी बी को तो दे सकते हैं क्योंकि एंटीजन एंटीबॉडी मैच नहीं कर रही। और बी किसको दे सकते हो? ए बी को दे सकते हो क्योंकि यहां एक भी एंटीबॉडी नहीं है।
कोई डाउट? आगे बढ़ते हैं भाई। ए बी किस किस को दे सकते हो? ए बी, ए बी को तो दे ही सकते हो, ए बी, ए बी को तो दे ही सकते हो। ए बी को कोई भी दे सकता है क्योंकि एंटीबॉडी है ही नहीं इसके पास। देने वाले का एंटीजन, लेने वाले की एंटीबॉडी, ये ऐसा लेने वाला इसके पास एंटीबॉडी है ही नहीं, समझ रहे हो। इसके अलावा ए बी और किसको दिया जा सकता है? ए बी सिर्फ ए बी को दिया जा सकता है क्योंकि ये मैच कर जाएगा, यहाँ ये मैच कर जाएगा, यहाँ ये मैच कर जाएगा, ओनली एक ही को दिया जा सकता है, ठीक है। ओ किसको दिया जा सकता है? दिमाग लगाओ, ओ किसको दे सकते हो? इसके पास एक भी एंटीजन नहीं है, देने वाले का एंटीजन, एक भी एंटीजन नहीं, आंखें बंद करके किसी को भी दे दो, ठीक है। ये इसको भी दिया जा सकता है, ये इसको भी दिया जा सकता है, ये इसको भी दिया जा सकता है और ये इसको भी दिया जा सकता है। आराम से मैच करो, समझ गए ना मेरी बात? देने वाले का एंटीजन, लेने वाले की एंटीबॉडी आपस में सिमिलर नहीं होने चाहिए, मिसमैच होने चाहिए। आप चढ़ा दो आंखें बंद करके, कोई नहीं, ठीक है। ये ब्लड ग्रुप लिख दिए मैंने साइड साइड में। ये डोनर का एंटीजन और रिसिपिएंट की एंटीबॉडी मैच करोगे तो ए किसको दे सकते हैं? ए इसको दे सकते हैं मिसमैच, ए इसको दे सकते हैं मिसमैच, बी बी को दे सकते हैं मिसमैच, बी ए बी को दे सकते हैं मिसमैच, ए बी इसको इस एक किसी को दे सकते हैं। ओ के पास एंटीजन नहीं है, किसी को भी दिया जा सकता है। और ऐसा रिसिपिएंट जिसके पास एक भी एंटीबॉडी नहीं है, किसी से भी ले सकता है। आप समझ रहे हो? ये यूनिवर्सल रिसिपिएंट हुआ। ए बी क्या हुआ? यूनिवर्सल रिसिपिएंट, किसी से भी ले सकता है। जबकि ओ क्या हुआ? O universal donor, universal donor किसी को भी दे सकता है। समझ में आई नहीं आई? अगर वाकई में समझ में आई तो दिल से आग लगाओ यार, दिल से आग लगाओ, आग लगनी चाहिए पर दिल से। O is universal donor, yes, O is universal donor, किसी को भी दे सकता है। एक ऐसा ओ जिसके पास एंटीजन ही नहीं है और देने वाले का हमेशा एंटीजन देखा जाता है, तो एक ऐसा ओ भाई इसके पास एंटीजन ही नहीं है, दे दो किसी को भी, किसी को भी दे दो, एंटीजन ही नहीं है। और ऐसा लेने वाला, क्योंकि लेने वाले का एंटीबॉडी देखा जाता है, एक ऐसा लेने वाला इसके पास एंटीबॉडी ही नहीं है, वो किसी से भी ले सकता है। समझ रहे हो ना मेरी बात? इसीलिए इसको यूनिवर्सल रिसिपिएंट बोलते हैं, उसको यूनिवर्सल डोनर बोलते हैं। अब बताओ यहां तक आग लगनी चाहिए भाई, दिल से आग नहीं लग रही, दिल से आग लगनी चाहिए।
बस अब जितना भी पढ़ाऊंगा इसके बाद, मतलब ब्लड ग्रुप से चालू हो गया आपका सारा खतरनाक वाला कंसेप्ट। ब्लड ग्रुप, एराथ्रोब्लास्टोसिस और ह्यूमन हार्ट इंक्लूडिंग डिसऑर्डर, पूरा सुपर सुपर एकदम ब्रेन में सेट कराऊंगा आज। बिल्कुल भी नहीं पढ़े हो, जीरो से लेवल तब भी समझ में आएगा। इस सीरीज का तुम अगर लेक्चर एक एक ज्वाइन कर रहे हो ना, मैं सच कह रहा हूं, NEET में क्वेश्चन बाहर तो नहीं मिलेगा। दिल से आग नहीं लग रही भाई यार, बस मुझे मोटिवेशन तुम्हारी आग से मिलता है, वो नहीं नजर आ रही। खतरनाक वाली नॉन स्टॉप। बस यही चाहिए थी, यही चाहिए थी। सुपर सुपर सुपर, दिल मांगे मोर। बस आगे बढ़ते हैं। ब्लड ग्रुप कंसेप्ट क्लियर है। अच्छा कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, इससे मजा आ जाएगा। ठीक है, कुछ क्वेश्चन है फटाफट मुझसे पहले बताओ, मजा आएगा, मुझसे पहले बताओ। ठीक है, जैसे ब्लड ग्रुप समझना, blood of A B group, A B, A B, A B group, A B blood group है किसी का, can not be giving to B blood group. भाई किसी का ब्लड ग्रुप ए बी है, बी को क्यों नहीं दे सकते? मतलब पेशेंट है, इसको नहीं दे सकते क्योंकि इसके पास दोनों एंटीजन हैं और इसके पास बी ब्लड ग्रुप है, तो मतलब ए एंटीबॉडी होंगे। आप समझ गए ना मेरी बात? एंटीबॉडी उल्टा ए होगा, ए एंटीबॉडी है इसके पास जो इससे मैच कर जाएगा। ठीक है, तो पेशेंट हैज एंटीबॉडी ए, आप समझ रहे हो, इस वजह से नहीं दिया जा सकता, नहीं तो हम इसको दे देते। समझे नहीं समझे? यस डी, बहुत बढ़िया। अच्छा जरा बताओ, ये एनसीईआरटी वाला डायग्राम है, इससे थोड़ा कंसेप्ट और अच्छे से बन जाएगा। नए बच्चों के लिए बता रहा हूँ, पुराने बच्चों को तो रिवीजन करना है, पर कुछ नए बच्चे आते हैं, ठीक है, वो समझना चाहते हैं, तो इन क्वेश्चन से कुछ और क्लियरिटी आ जाती है। जैसे इन्होंने फिलिंग द ब्लैंक्स दे रखे हैं, यहाँ क्या आएगा, यहाँ क्या आएगा, यहाँ क्या आएगा, यहाँ क्या आएगा। ठीक है, जरा बताओ, एंटीजन ए है तो एंटीबॉडी क्या आएगा? बी। या एंटीजन क्या आएगा? बी। ठीक है, या एंटीजन क्या आएगा? दोनों ए और बी।
हो गया ना पूरा? वन। अच्छा डोनर का ब्लड ग्रुप क्या क्या होगा? ए हो सकता है और ए किसको दिया जा सकता है? ए ए बी को भी दिया जा सकता है। ठीक है, A B donors blood group क्या होगा? ए और ए बी, यहां क्या होगा? ए बी सिर्फ ए बी को दिया जा सकता है डोनर। अच्छा डोनर कौन दे सकता है? ठीक है, दे कौन सकता है? ए को ए दे सकता है और ए को ओ। डोनर्स पूछ रहा है, दाता डोनर कौन होगा भाई? ओ भी, भाई ए को ए दे सकता है, ए को ओ भी दे सकता है, बी को बी दे सकता है, बी को ओ भी दे सकता है, ए बी को सिर्फ ए भी, ए बी को ए बी भी दे सकता है, ए बी को ए बी, कोई देने वाले का डोनर, ये एक ऐसा ए बी के पास कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती, ए बी, बी बी और ओ सब दे सकते हैं। हो गया, ठीक है। फर्स्ट में क्या लिखोगे? फर्स्ट में जरा बताओ, बी फर्स्ट में, अच्छा इस तरीके से है, फर्स्ट में एन टी बी, सेकंड देखो, सेकंड ओ, सेकंड ओ, ठीक है। थर्ड देखो, थर्ड में बी, थर्ड में बी, फोर्थ देखो, फोर्थ, फोर्थ में ए बी, फोर्थ में ए बी, फिफ्थ, फिफ्थ में सब आ जाएगा, फिफ्थ में ए बी, ए बी ओ सब आ जाएगा, ठीक है। मैच कर लो, जो आएगा वही होगा, मैच कर लो। डी, बच्चे डी लगा रहे हैं, फर्स्ट का ई होना चाहिए, सी आना चाहिए, सेकंड का सी, थर्ड का ए, थर्ड का ए, ठीक है, थर्ड का ए, फोर्थ का बी, फोर्थ का बी, ठीक है, ये सही हो गया। जो थर्ड लगा रहे हैं सही लगा रहे हैं। अब आ, इस ब्लड का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक एक और बचता है ब्लड ग्रुप के बाद, आर एच फैक्टर, इरेथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस, समझना होगा इसको, ठीक है। आर एच टर्म लिया कहां से भाई? रेसिस मंकी, रेसिस मंकी समझते हो, जो तुम अपने बंदर देखते हो ना आसपास, वही रेसिस मंकी है, वही पेड़ों पर चढ़े बैठे हैं, ठीक है, वो रेसिस मंकी है, ठीक है। तो साइंटिस्टों ने एक बार इस मंकी की आरबीसी की सरफेस पर एक एंटीजन को देखा, समझना, एक एंटीजन को देखा, तो रीसिस मंकी की आरबीसी की सरफेस पर वो एंटीजन था जो हर किसी के पास नहीं था, मतलब वेरिएशन देखने को मिला, उसी के बेस पर हमने इसका नाम रख दिया आरएच एंटीजन, ठीक है, उसी के बेस पर आरएच फैक्टर, ठीक है। तो अनदर एंटीजन जो था वो आरएच एंटीजन था, similar to one present on rhesus monkey, जो इसके आरबीसी की सरफेस पर था, इसलिए इसको आरएच नाम दिया। Is also observed on the surface of RBC of majority, nearly 80% लोगों का ब्लड जो होता है आरएच पॉजिटिव होता है, ठीक है। मैं लिख देता हूं, if condition, if RH एंटीजन प्रेजेंट है तो क्या होगा, आर एच एंटीजन एब्सेंट है तो क्या होगा। आर एच एंटीजन प्रेजेंट है तो आप बोलोगे इसको आर एच पॉजिटिव, और एब्सेंट है तो क्या बोलोगे इसको R H नेगेटिव। आर एच पॉजिटिव भाई 80% पॉपुलेशन आर एच पॉजिटिव होती है और 20% पॉपुलेशन आर एच निगेटिव होती है। ये बेसिक बात आ गई, बिल्कुल बेसिक बात, ठीक है, बिल्कुल बेसिक बात। यहां तक समझ में आया नहीं आया? आया तो आग लगाओ। बोलो, बहुत बेसिक बात बताइए मैंने कि इस पहले इतना समझना होगा आपको, इतना समझ में आया तो बताओ, आगे बढ़ता हूं। अच्छा, हम्म, ठीक है, समझो समझो। जैसे यहां पर भी जो ब्लड डोनेट करते हैं ना, तो उसमें देखना होता है कि नेगेटिव पॉजिटिव का कंसेप्ट क्या है, ठीक है, नेगेटिव पॉजिटिव का कंसेप्ट क्या है। जैसे आर एच नेगेटिव कौन होगा? जिसकी आरबीसी के अंदर आर एच एंटीजन नहीं है। आर एच पॉजिटिव कौन होगा? जिसकी आरबीसी में आर एच एंटीजन है। तो मैं बेसिक समझा रहा हूं आपको, जो बिल्कुल नए बच्चे हैं। आर एच पॉजिटिव इधर लिख देता हूं मैं, आर एच निगेटिव इधर लिख देता हूं, ठीक है। समझने की कोशिश करना। मान लो कोई इंसान आर एच पॉजिटिव है तो उसकी आरबीसी की सरफेस पर आर एच एंटीजन प्रेजेंट होगा, और इस ब्लड को अगर डोनेट कर दिया जाता है आर एच नेगेटिव के ब्लड में तो क्या होगा? तो क्या होगा? समझना, तो क्या होगा, समझना। ये आर एच एंटीजन है, अगर इस आरबीसी को हम एंटर करा देते हैं किसी के ब्लड में, इस आरबीसी को एंटर करा देते हैं किसी के ब्लड में, तो क्या होगा भाई? आरएच नेगेटिव के लिए तो फॉरेन पार्टिकल हो गया ना, एक्ट एज अ एंटीजन। तुरंत इस इंसान की आरबीसी में जो बी लिम्फोसाइट होंगे, समझना, वो तुरंत इस एंटीजन से बाइंड कर जाएंगे। उनके बाइंड होते ही इनसे क्या बनाएंगे? Plasma सेल। क्या बनाएंगे? Plasma cells plus memory cell. तुरंत क्या बनाएंगे इनसे? Memory cell and plasma cell. And produce IgM antibody. और आईजीएम एंटीबॉडी बनाना चालू कर देंगे। समझना मेरी बात। अगर ये कोई आरएच नेगेटिव इंसान है या आरएच पॉजिटिव इंसान है, गलती से आपने इस ब्लड को इसमें डाल दिया, पॉजिटिव ब्लड को नेगेटिव के अंदर, जैसे मानो मैं ए पॉजिटिव हूं, कोई सेकंड पर्सन है वो ए नेगेटिव है, आपने कहा ए ब्लड ग्रुप तो मिल रहा है, उठा के चढ़ा दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है भाई ए मिल रहा है पर पॉजिटिव नेगेटिव नहीं मिल रहा, मतलब आरएच एंटीजन नहीं मिल रहे, इससे नुकसान क्या होगा? ऐसा होगा जब आप किसी पॉजिटिव वाले ब्लड ग्रुप को नेगेटिव ब्लड ग्रुप में डोनेट कर दोगे तो ये आईजीएम एंटीबॉडी उसके अंदर बन जाएंगे, एंटी आरएच एंटीबॉडी बोलते हैं इनको, एंटी आरएच एंटीबॉडी। पहले नहीं थे अब बन चुके हैं, पहले नहीं थे अब बन चुके हैं, और गलती से आपने सेकंड टाइम भी इस ब्लड को ही डोनेट कर दिया तो बस खेल खत्म। सेकंड टाइम एंटर कर दिया सेम ब्लड को आपने सेकंड टाइम, इसको फर्स्ट इम्यून रिस्पॉन्स बोलेंगे या प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स बोलेंगे, प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स। इसको सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स बोलेंगे, सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स बोलेंगे। समझना, जब same antigen second time enter करता है तब बी लिम्फोसाइट से इंटरेक्ट नहीं करेंगे, जो मेमोरी सेल बन चुके थे पहले, जो मेमोरी सेल पहले बन चुके थे वो आएंगे यहां पर, उनका इंटरेक्शन होगा जो मेमोरी सेल पहले बन चुके थे। अब ये मेमोरी सेल, ये मेमोरी सेल जिनकी सरफेस पर एंटीबॉडी लगे थे, एक्टिव हो चुके थे, अब ये बनाएंगे, क्या प्रोड्यूस करेंगे? आई जी जी एंटीबॉडी, एंटीबॉडी।
और इस आईजीजी एंटीबॉडी इस तरीके की जितनी भी आरबीसी आएँगी उनकी क्लंपिंग कर देंगे, उनको मार देंगे। ये होता है, इसलिए ध्यान रखना, ये ध्यान रखना पड़ेगा। अगर कोई इंसान आर एच नेगेटिव है तो गलती से भी वो आर एच पॉजिटिव ब्लड को रिसीव ना करे। उसमें अगर फीमेल का केस हुआ, फीमेल का केस हुआ जिसने अभी मैरिज नहीं की और गलती से आर एच पॉजिटिव ब्लड उसने अपने अंदर ले लिया, समझना, और गलती से ले लिया तो उसकी बॉडी में क्या बन जाएँगे, एंटी आर एच एंटीबॉडी बन जाएँगे जो पहले नहीं थे। अब इसके केस में बहुत टिपिकल कंडीशन आने वाली है, बताऊँगा क्या आएगी। तो ये बेसिक समझ में आया भाई। आर एच एंटीजन एक एंटीजन होते हैं, जब भी किसी को डोनेट करोगे तो मैच करने चाहिए इनको भी, ऐसे यूँ ही नहीं चढ़ा देना चाहिए, ठीक है। पहली बार चढ़ा दिया कोई दिक्कत नहीं, बस सेकंड टाइम में प्रॉब्लम आ जाएगी उस पेशेंट को। पर पहली बार में दिक्कत आएगी अगर ये मदर है, आर एच निगेटिव मदर है और उसने मैरिज नहीं की तो इसके फीटस को दिक्कत आने वाली है, जो मैं समझाने वाला हूँ। एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस है क्या, समझो मेरी बात, अब समझाऊँगा पूरी मैकेनिज्म, ये पूरा समझाने वाला हूं मैं क्या है एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस। समझो, जैसे कोई मदर है, पहला फर्स्ट प्रेगनेंसी का केस है, समझना, फर्स्ट प्रेगनेंसी का केस है मदर का, फर्स्ट प्रेगनेंसी, फर्स्ट प्रेगनेंसी। यहां हम बात कर रहे हैं एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस की, हम बात कर रहे हैं एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस की बात चल रही है, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस की बात चल रही है। फर्स्ट प्रेगनेंसी का केस है, मदर ने बेबी कंसीव किया, बेबी कैसा है, आर एच पॉजिटिव, बेबी कैसा है, आर एच पॉजिटिव। क्वेश्चन आएगा, अगर बेबी आर एच पॉजिटिव है और मदर आर एच नेगेटिव है, कंडीशन है, मैं कंडीशन लिख दे रहा हूं उसके अंदर, कंडीशन, कंडीशन, कंडीशन क्या है, if mother R H negative, समझना, मदर आर एच नेगेटिव है, father, father R H positive, father R H positive, समझना मेरी बात। तो इसके केस में क्या होगा, इसके केस में first baby normal but other show erythroblastosis in fetus.
आप समझ रहे हो, जिसकी वजह से फीटस की डेथ भी हो सकती है, जॉन्डिस, स्प्लीनोमेगेली और डेथ हो जाती है, ठीक है। समझने की कोशिश करना। मदर तो अब ध्यान रखना, ये एक जेनेटिक्स की बात बता रहा हूँ, जेनेटिक्स की साथ ना पढ़ी भी हो, जो आर एच फैक्टर का जीन होता है ना वो डोमिनेंट होता है, समझना। अगर मान लो फादर होमोजाइगस डोमिनेंट है, तीन कंडीशन हो सकती हैं। होमोजाइगस डोमिनेंट मानो डी डी, या heterozygous condition D small D, या रिसेसिव है डी डी, ये कंडीशन है, समझ रहे हो। ये होगा तो, तो R H positive hundred percent R H positive हो गई, hundred percent R H positive, इसमें कोई सोचने की जरूरत ही नहीं है। हाँ ये कंडीशन है तो लॉ ऑफ डोमिनेंसी के हिसाब से, हिसाब से तो ये भी क्या होगा, अच्छा इसको समझाता हूं मैं। हेटेरोजाइगस है तो हंड्रेड परसेंट क्या होगा, R H negative, R H negative, ये केस तो क्लियर है। अगर फादर ये कंडीशन आ रही है तो आर एच पॉजिटिव, ये कंडीशन आ रही है आर एच नेगेटिव, और अगर हेटेरोजाइगस है, हेटेरोजाइगस तो fifty percent, fifty percent, fifty fifty के चांस है आर एच पॉजिटिव के, फिफ्टी परसेंट आर एच पॉजिटिव। ये क्वेश्चन कहीं पूछा गया है इसलिए बता रहा हूं मैं कि अगर फादर हेटेरोजाइगस है तो बेबी के आर एच पॉजिटिव होने की प्रोबेबिलिटी कितना परसेंट है, फिफ्टी परसेंट है। अगर मदर आर एच नेगेटिव है और father heterozygous R H positive है, डोमिनेंसी का दिखाएगा, ठीक है, समझ रहे हो ना मेरे, ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। पर हम मान के चल रहे हैं फादर आर एच पॉजिटिव है, ठीक है, हेटेरोजाइगस हो या होमोजाइगस हो, ठीक है, हेटेरोजाइगस हो या होमोजाइगस हो, क्योंकि हेटेरोजाइगस रिसेसिव तो आर एच नेगेटिव होगा, इसको तो काउंट करेंगे नहीं। हम काउंट क्या करेंगे, दो ही चीजें काउंट करेंगे, ठीक है, एक तो डी डी काउंट करेंगे इस आर एच पॉजिटिव के लिए, या डी और स्मॉल डी काउंट करेंगे। इसमें हंड्रेड परसेंट सारे बेबी पॉजिटिव होंगे, इसमें फिफ्टी परसेंट बेबी पॉजिटिव और फिफ्टी परसेंट बेबी नेगेटिव। ये वो बात बता रहा हूं जो बच्चों को नहीं पता होती, मैं सच कह रहा हूं, बच्चों को नहीं पता होती, समझो, कोई टीचर भी नहीं बताते इस वाली बात को, पक्की बात बोल रहा हूं मैं, ठीक है, कि तीन केस हो सकते हैं फादर के केस में इस जीन के, किस जीन की बात कर रहा हूं, एराथ्रोब्लास्ट आर एच जीन की बात कर रहा हूं। ये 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 कंडीशन होगी, हंड्रेड परसेंट सारे के सारे बच्चे पॉजिटिव ही होंगे, कोई सोचने की जरूरत ही नहीं है। ये कंडीशन होगी तो फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी बच्चे के नेगेटिव होने की भी है, ठीक है। ये कंडीशन होगी तो सारे बच्चे नेगेटिव होंगे क्योंकि मदर नेगेटिव है, समझ रहे हो, समझ रहे हो। फर्स्ट बेबी कैसा होगा, नॉर्मल, पर अदर्स हो एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस, ठीक है, पर शर्त है बेबी कैसा होना चाहिए, आर एच पॉजिटिव, तभी केस आएगा। ये भी लिख दूं मैं।
पूरी बात लिख दूं इससे एकदम कंसेप्ट क्लियर है, एनसीईआरटी की लाइन भी आ जाए। और ऐसा केस होता है उसमें भी फीटस कैसा हो, फीटस आर एच पॉजिटिव आए, आर एच पॉजिटिव आए, ये शर्त है, समझ रहे हो। फीटस आर एच पॉजिटिव है तब क्या होगा, अब समझो फर्स्ट बेबी जो होगा, फर्स्ट बेबी नॉर्मल होगा और अदर क्या शो करेंगे, अदर शो एरिथ्रोब्लास्टोसिस, ठीक है। मदर आर एच नेगेटिव है, फादर आर एच पॉजिटिव है, पॉजिटिव होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस, तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के चांस हैं या हंड्रेड परसेंट चांस हैं, इसके केस में कोई दिक्कत है ही नहीं। और फिफ्टी फिफ्टी में भी अगर आप बेबी पॉजिटिव है तो ये केस होगा, नहीं तो ये केस नहीं होगा। समझ में आई या नहीं आई? अरे फास्ट के ताऊ समझ लो, ये फास्ट चक्कर में पड़ गया एक्सीडेंट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। वापस आ जाओ, ये वो चीज बता रहा हूं जो तुरंत एक्सीडेंट करती है। अब केस देखो, मान लो बेबी आर एच पॉजिटिव है, फीटस कैसा है, आर एच पॉजिटिव, फीटस कैसा है, आर एच पॉजिटिव, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जब फीटस आर एच पॉजिटिव है, मदर आर एच निगेटिव है, मदर कैसी है, R H negative, R H negative, तभी केस होगा, फीटस आर एच पॉजिटिव, समझ रहे हो। तो कोई दिक्कत नहीं है, प्लेसेंटा कट करोगे तो ऑटोमेटिकली जब प्लेसेंटा टूटता है तो फीटस की आरबीसी मदर में एंटर कर जाएंगे। जब मदर में फीटस की आरबीसी एंटर करेंगे तो मैंने बताया कि मदर के Plasma सेल इससे मिलकर के आईजीएम एंटीबॉडी का फॉर्मेशन कर लेंगे, पर साथ में मेमोरी सेल भी बन जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, अभी बता के चुका हूं मैं आपको। अब मदर ने second baby, second pregnancy conceive की, सेकंड प्रेगनेंसी कंसीव करते ही क्या होगा, लीकेज होगा, सेवन मंथ में लीकेज होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। उस लीकेज में अगर एक भी आरबीसी मदर के अंदर चली गई, एक भी आरबीसी मदर के अंदर चली गई, तो इसको सेकंड इम्यून रिस्पॉन्स बोलते हैं। ये मेमोरी सेल इससे बाइंड कर जाएंगे और बाइंड करते ही क्या बनाएंगे, आईजीजी एंटीबॉडी, आईजीजी एंटीबॉडी बहुत तेजी से बनेंगे। और आईजीजी एंटीबॉडी सबसे स्मॉलेस्ट एंटीबॉडी होते हैं जो प्लेसेंटा को क्रॉस कर जाते हैं, ठीक है। ये क्या करेंगे, आईजीजी क्रॉस द प्लेसेंटा, प्लेसेंटा को क्रॉस करके ये बच्चे को मार सकते हैं, समझ रहे हो ना। इसलिए सेकंड बेबी की डेथ हो जाएगी। अब सेकंड क्या, अब जो भी बेबी बनेगा सबकी डेथ होगी, क्योंकि मेमोरी सेल की हेल्प से आईजीजी उस बच्चे को मार देंगे, क्योंकि आईजीजी प्लेसेंटा को क्रॉस करने में कैपेबल है। समझ में आया नहीं आया?
पहले बेबी केस में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है भाई, ये प्लेसेंटा डिटैच हुआ, ये चला गया, बच्चा बाहर निकल गया, अब मदर के अंदर ये बन चुके हैं और ये बन चुके हैं, फर्स्ट बेबी बाहर आ गया। और अगर मदर सेकंड बेबी कंसीव करेगी तब ये मेमोरी सेल इस आरबीसी से इंटरेक्ट करके आईजीजी बनाएंगे और ये आईजीजी एंटीबॉडी प्लेसेंटा को क्रॉस करके इस बेबी की डेथ कर देंगे, एरिथ्रोब्लास्टोसिस कर देंगे। समझ में आया? बचाने का तरीका क्या है? बचाने का तरीका एक ही है कि फर्स्ट प्रेगनेंसी के केस में एंटी आरएच एंटीबॉडी, रोगम एंटीबॉडी भी बोलते हैं, वो आप यूज कर लो। जैसे पहला बेबी है, ठीक है, प्रिवेंशन विद रोगम, रोगम क्या है? Anti RH antibody, mother treated with an anti RH antibody, RhoGAM antibody, ठीक है। हमने क्या काम किया, पहले बेबी केस में ही हमने ऑलरेडी यहां पर ऐसे एंटीबॉडी डाल दिए, ऐसे एंटीबॉडी डाल दिए जिनको रोगम एंटीबॉडी बोलते हैं, समझना, प्लेसेंटा के थ्रू हमने रोगम एंटीबॉडी डाल दिए, तो रोगम एंटीबॉडी इस एंटीजन से इंटरेक्ट कर देंगे, Plasma सेल से इनका मिलना नहीं हो पाएगा, तो मेमोरी सेल नहीं बनेंगे। प्लेसेंटा के आसपास हमने रोगम एंटीबॉडी डाल दिए, इनकी लाइफ स्पेन कम होती है, तो ये एंटीबॉडी जैसी मदर का ब्लड फीटस का ब्लड मिक्स होगा ना, मिक्स होते ही ये एंटीबॉडी इन सारे आरबीसी को न्यूट्रल कर देंगे, इनसे बाइंडिंग नहीं होगी, तो एंटीबॉडी फॉर्मेशन नहीं होगा, मेमोरी सेल फॉर्मेशन नहीं होगा। ये एक तरीका है, तो सेकंड वे भी नॉर्मल हो जाएगा, सेकंड की किस्म करा थर्ड वे भी नॉर्मल हो जाएगा। समझ में आ गया होगा, ठीक है, ये एक तरीका है। एनसीईआरटी और बता दूं आपको, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। Before transfusion a specific case of RH incompatibility mismatching बोलते हैं, has been observed between the RH negative blood of a pregnant mother with RH positive blood of fetus. Fetus term use किया है, फादर टर्म यूज नहीं किया, ध्यान रखना। फादर के केस हैं, अगर फादर होमोजाइगस डोमिनेंट है तो सारे बच्चे आरएच पॉजिटिव होंगे, फादर हेट्रोजाइगस है तो 50-50% चांस है, समझ रहे हो। अगर फादर है होमोजाइगस रिसेसिव है तो सारे बच्चे नेगेटिव होंगे, समझ में आ गया, ठीक है। इसलिए फीटस को लिया है, फीटस आरएच पॉजिटिव है, फीटस आरएच पॉजिटिव है, ठीक है, और मदर आरएच निगेटिव है, तभी ये केस होगा, अन्यथा और कोई केस नहीं बनेगा, एक ही case, mother RH negative, fetus RH positive, first baby normal, other show erythroblastosis fetalis. एक एक चीज क्लियर की है मैंने, एक एक चीज समझ पा रहे हो? हाँ बिल्कुल, मैंने बोला ना कि सेकंड प्रेगनेंसी में भी बच्चा अगर पॉजिटिव है, समझ रहे हो, तभी ये केस होगा। फर्स्ट बेबी अगर आरएच पॉजिटिव है और मदर आरएच नेगेटिव है तो एंटीबॉडी बन जाएंगे। अगर अब कोई भी बेबी आता है सेकंड प्रेगनेंसी के अंदर, वो आरएच पॉजिटिव है तो उसकी डेथ हो जाएगी। क्लियर है? बिल्कुल। केस बता दिए मैंने, सारे केस बता दिए मैंने। अब तुम दिमाग जितना लगा सकते हो दौड़ा लो, जितना दौड़ा सकते हो दौड़ा लो, ठीक है। अगर फादर हेटेरोजाइगस हुआ तो सेकंड बेबी आरएच निगेटिव भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है।
समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं है, डिपेंड करता है। आर एच पॉजिटिव है, मदर आर एच निगेटिव है, फर्स्ट बेबी में ट्रीटमेंट करा लिया आपने, सेकंड बेबी नॉर्मल हो सकता है, ट्रीटमेंट नहीं भी कराया पर सेकंड बेबी आर एच निगेटिव है तो बच जाएगा। समझे या नहीं समझे? सारी कंडीशंस बता दी हैं, जो बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं सारी क्लियर हैं, ठीक है। R H antigen of the foetus do not get expose to R H negative blood of the mother, ठीक है, in the first pregnancy. First pregnancy में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ठीक है, पर क्या होगा, as well separated by the placenta. However the during the delivery of the first child there is a possibility of exposure of the maternal blood to small amount of the RH positive blood from the fetus. Expose हो जाएगा। In such case the mother start preparing antibody. अब mother start कर देगी antibody बनाना against RH antigen in the blood. In case और subsequent pregnancy, the subsequent उसके बाद वाली, the RH antibody from the mother can leak into the blood of the fetus and destroy the fetus RBC, ठीक है, जिसकी वजह से फीटस को जॉन्डिस हो जाएगी, समझ रहे हो, जिसकी वजह से फीटस को एनीमिया हो जाएगा, क्योंकि आरबीसी टूटेगी, जॉन्डिस होगी। इसी को बोलते हैं erythroblastosis fetalis. Can be avoid by administration of anti RH antibody, जिसको रोगम एंटीबॉडी भी बोलते हैं, इमीडिएटली, कभी देना होगा, immediately after the delivery of first child. मेरी समझ से एकदम कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा, कोई डाउट शाउट बचा नहीं होगा। देख लेते हैं इन एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस कंडीशन, ठीक है, A from the mother can leak into the blood of foetus. क्या चीज है जो मदर से ब्लड के फीटस में लीक कर जाएगी इन एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस केस में, ठीक है, एंटी आर एच एंटीबॉडी, ठीक है, लीक कर गई टू द मदर, ठीक है, immediately. This can be avoid, R H antigen नहीं, एंटी आर एच एंटीबॉडी, बिल्कुल R H antigen, R H antibody, ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं in erythroblastic fetal condition A from the mother can leak into the blood of foetus. Foetus के ब्लड में क्या चीज लीक कर जाएगी, सॉरी फीटस के ब्लड से मदर में क्या चीज लीक कर जाएगी, आर एच एंटीजन लीक कर जाएंगे, R H antigen, antigen antibody, antibody, R H antigen, ठीक है, एंटी आर एच एंटीबॉडी।
आर एच एंटीबॉडी लीक करेंगे, हाँ, और ट्रीटमेंट के लिए एंटी आर एच एंटीबॉडी आपको देने पड़ेंगे, ठीक है। सील थर्ड लगा दो, ठीक है, सी बिल्कुल सही। भाई मदर से ऐसा क्या है जो फीटस में जाएगा, वो एंटीबॉडी होंगे। बचाना है तो क्या करना होगा, एंटी आर एच एंटीबॉडी दे दो, रोगम एंटीबॉडी। अच्छा कोएगुलेशन, कोएगुलेशन को पूरा मैं समझा देता हूं, समझो। मानो coagulation, clotting of blood, clotting of blood, मानो कोई इंसान है छिल गया, छिल गया तो क्या हो जाएगा, ब्लीडिंग होगी। अब जब ब्लीडिंग होगी तो क्लॉटिंग मैकेनिज्म है क्या, समझो। जैसे मानो ब्लड वेसल से ब्रेक होगी तो injured tissue, injured tissue thromboplastin release करते हैं। जितने भी टिश्यू में इंजरी होगी वो थ्रोम्बोप्लास्टिन रिलीज करेंगे, ठीक है। अब ये थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या करेगा, जो ब्लड में प्लेटिलेट्स फ्लो कर रहे थे, ब्लड में जो प्लेटिलेट्स फ्लो कर रहे थे उनका एक्यूमुलेशन करेगा, ठीक है। डिपोजिशन ऑफ प्लेटिलेट्स, इन प्लेटिलेट्स के डिपोजिशन को एक्टिवेट करेगा ये थ्रोम्बोप्लास्टिन, समझ रहे हो ना मेरी बात। और प्लेटिलेट्स के अंदर भी क्या होता है, थ्रोम्बोप्लास्टिन होता है। तो यहां जब प्लेटिलेट्स डिपोजिट होंगे तो उनका थ्रोम्बोप्लास्टिन और ये थ्रोम्बोप्लास्टिन मिलकर के कैल्शियम आयन के संग एक एंजाइम होता है, उसका एक्टिवेशन करेंगे, एक्टिवेशन ऑफ प्रोथ्रोम्बिनेज, या इसको थ्रोम्बोकाइनेज भी बोलते हैं। थ्रोम्बोकाइनेज एंजाइम कॉम्प्लेक्स, कोई एक एंजाइम नहीं है, पूरा एंजाइम कॉम्प्लेक्स है, समझ रहे हो ना मेरी बात। उसका एक्टिवेशन होगा। इंजरी हुई, इंजरी होती ब्लीडिंग होगी, तो इंजर्ड टिश्यू थ्रोम्बोप्लास्टिन रिलीज करेंगे और ये थ्रोम्बोप्लास्टिन प्लेटिलेट्स के एक्यूमुलेशन को वहां पर इंड्यूस करेगा, एक्यूमुलेशन ऑफ प्लेटिलेट्स, ठीक है, कहां पर, at the site of injury, clear है। और प्लेटिलेट्स के अंदर भी थ्रोम्बोप्लास्टिन होगा। अब ये थ्रोम्बोप्लास्टिन ब्लड में मिलने वाले कैल्शियम के संग इंटरेक्ट करेगा, एक एंजाइम को एक्टिवेट करेगा। उस एंजाइम को क्या बोलते हैं, प्रोथ्रोम्बिनेज या थ्रोम्बोकाइनेज। ये पूरा कॉम्प्लेक्स होता है और इसका एक्टिवेशन एक कास्केड, समझ रहे हो ना, कैस्केड सिस्टम होता है, कैस्केड सिस्टम जिसमें कई इंटरमीडिएट्स होते हैं, उनके थ्रू एक्टिवेट होता है, ठीक है। क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाएगा, एक्टिवेशन ऑफ प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिनेज या thrombokinase enzyme complex through cascade system, समझ रहे हो। एक्टिवेट होते ही ये दो काम करेगा। पहले तो ये एंजाइम जहां पर इंजरी हुई है वहां पर जो हेपेरिन एंजाइम, हेपेरिन था उसको इनएक्टिव करेगा। क्योंकि हेपेरिन एंटीकोएगुलेंट है, वो कोएगुलेशन को रोकेगा, तो उसको पहले इनएक्टिव करो।
समझ रहे हो, जिससे कोएगुलेशन हो पाए। दूसरा क्या काम करेगा, ये ब्लड में मिलने वाली एक प्रोटीन होती है प्रोथ्रोम्बिन, प्रो लगा हुआ है इसलिए इनएक्टिव है, प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करेगा। और ये प्रोटीन आप जानते हो लिवर में बनती है, विटामिन के इसके अंदर पार्टिसिपेट करता है इसको बनाने में, और विटामिन के को बनाने के लिए बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। तो प्रोथ्रोम्बिन का थ्रोम्बिन में कन्वर्जन हो जाएगा, ये इनएक्टिव होती है, ये एक्टिव होती है। जैसे ही थ्रोम्बिन एक्टिवेट होगी, ये थ्रोम्बिन फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कन्वर्ट करेगी, ये थ्रोम्बिन फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कन्वर्ट करेगी। ये इनएक्टिव सॉल्युबल फाइबर हैं, ये इनसॉल्युबल फाइबर हैं। ये इनसॉल्युबल फाइबर एक नेटवर्क बनाएंगे जिसको सॉफ्ट क्लॉट बोलते हैं, और जब सॉफ्ट क्लॉट बन जाता है तो इसमें येलो कलर का सीरम देखने को मिलता है, और एयर के कांटेक्ट में आने पर यह हार्ड क्लॉट में कन्वर्ट हो जाता है। सिंपल मैकेनिज्म है, समझ रहे हो। टिश्यू में इंजरी हुई, इंजर्ड टिश्यू थ्रोम्बोप्लास्टिन रिलीज करेंगे, ये ब्लड के प्लेटलेट्स को एक्यूमुलेट कराएगा, डिपॉजिट कराएगा। जब प्लेटलेट्स फटेंगे तो उनसे भर भर के थ्रोम्बोप्लास्टिन निकलेगा। ये थ्रोम्बोप्लास्टिन कैल्शियम के साथ, ब्लड कैल्शियम के साथ मिलकर के एक एंजाइम कॉम्प्लेक्स को एक्टिवेट करेगा जिसको प्रोथ्रोम्बिनेज या थ्रोम्बोकाइनेज बोलते हैं। ये एंजाइम कॉम्प्लेक्स प्रोथ्रोम्बिनेज या थ्रोम्बोकाइनेज, ये क्या काम करने वाला है? ये एंजाइम कॉम्प्लेक्स कास्केड सिस्टम के थ्रू हेपेरिन को इनएक्टिवेट करेगा और ब्लड में मिलने वाली प्रोटीन प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करेगा। थ्रोम्बिन एक्टिवेट होते ही फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कन्वर्ट कर देगी। फिब्रिन एक नेटवर्क बनाएगा जो एयर के कांटेक्ट में आने पर हार्ड क्लॉट में कन्वर्ट हो जाएगा। समझ में आ गई तो दिल से आग लगा दो, अगर समझ में आ गई तो दिल से आग लगा दो। दिल मांगे मोर, दिल मांगे मोर। ये एनसीईआरटी की लाइन है कि इसमें भाई कैस्केड सिस्टम बता ही चुका हूं मैं, ठीक है। लगभग थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं, वो सारे सारे कैस्केड सिस्टम को फॉलो करते हैं। लगभग थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं और calcium play important role in this reaction, ये क्वेश्चन पूछा गया है, समझ रहे हो। कैल्शियम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है इस रिएक्शन के अंदर। तभी तो कहते हैं अगर क्लॉटिंग के अंदर आप कैल्शियम को निकाल लो, बाहर कर लो, तो क्लॉटिंग नहीं होगी। चलो ये मैकेनिज्म खत्म। अच्छा एक क्वेश्चन देख लेते हैं, what is the correct order of event occurring in blood clotting. जरा बताओ करेक्ट ऑर्डर बताओ। सबसे पहले क्या होगा? Conversion of fibrin no, formation of clot no, thromboplastin formation, conversion of prothrombin. सबसे पहले क्या होगा? थ्रोम्बोप्लास्टिन फॉर्मेशन। ये थ्रोम्बोप्लास्टिन एंजाइम कॉम्प्लेक्स को एक्टिवेट करेगा, वो क्या काम करेगा? प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करेगा। थ्रोम्बिन क्या काम करेगी? ये फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कन्वर्ट करेगी, तब जाकर के ये क्लॉट का फॉर्मेशन होगा। यानी थर्ड फोर्थ फर्स्ट सेकंड।
जो सेकंड लगा रहे हैं बिल्कुल सही लगा रहे हैं। अब आता है Lymph. Lymph बहुत सिंपल है, कुछ है नहीं Lymph के अंदर, समझा देता हूं मैं Lymph। इसको मिडिल मैन भी बोलते हैं। जैसे समझो Lymph है क्या, ये तो Blood वेसल्स हैं, Blood वेसल्स समझना, ये Lymph वेसल्स हैं, लैक्टेल्स भी बोल सकते हैं इनको, लैक्टेल्स, लैक्टेल्स भी बोलते हैं, ठीक है, या Lymph वेसल्स बोल सकते हो। अब समझो मेरी बात है क्या, इसमें Blood भरा हुआ है, यहां से Blood फिल्टर होकर के ये नीचे आएगा, ये इसके अंदर आएगा, इसमें Blood है, और यहां एक लिक्विड बनाएगा, इसको बोलते हैं इंटरस्टिशियल फ्लूइड। अब ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड इन इंटरस्टिशियल सेल से पास होता हुआ यहां पहुंचेगा Lymph कैपिलरी के अंदर। जब ये यहां पहुंचेगा तब इसको बोलेंगे Lymph। तो Lymph is equal to क्या है, Blood minus platelets, RBC and macroproteins. समझ रहे हो? Lymph समझ में आया क्या है Lymph? अगर Blood में से आपने, भाई Blood था, ये फिल्ट्रेशन, एक फिल्ट्रेशन यहां लगा हुआ है, एक फिल्ट्रेशन यहां लगा हुआ है, दो जगह Blood फिल्टर हुआ, Blood के फिल्ट्रेशन से एक इंटरस्टिशियल फ्लूइड बना और उसके फिल्ट्रेशन से Lymph बना, जिसमें प्लेटलेट्स, आरबीसी और मैक्रोप्रोटीन्स रह गए, बचा हुआ पार्ट क्या बन गया? Lymph। समझे या नहीं समझे? बचा हुआ पार्ट क्या बना? Lymph।
समझ रहे हो? बचा हुआ पार्ट क्या बना? Lymph. टेस्ट सीरीज हम लॉन्च कर रहे हैं बेटा, बहुत बेहतरीन टेस्ट सीरीज लॉन्च कर रहे हैं, एक नहीं दो टेस्ट सीरीज, एक पार्ट टेस्ट वाली टेस्ट सीरीज, समझ रहे हो, और एक फुल टेस्ट वाली टेस्ट सीरीज। वो अब तक की इंडिया की सबसे बेस्ट टेस्ट सीरीज होगी। सरप्राइज है, बस समझो सरप्राइज है वो, ठीक है। आज शाम तक उसको रिवील करेंगे, मतलब अब तक की सबसे बेस्ट होगी। तो एनसीईआरटी लाइन टू लाइन बिल्कुल लास्ट ईयर क्वेश्चन के बेस पर बनी है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बेस पर, ठीक है। ज्वाइन जरूर करना, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्जेस नहीं है इसके, ठीक है। वापस आ जाओ, ये समझ में आया Lymph है क्या? अगर मैं Lymph को Blood से कंपाइल करूं तो Blood में आप जानते हो आरबीसी होते हैं, Blood का कलर कैसा होता है? रेड होता है, क्योंकि उसमें हीमोग्लोबिन होता है, आप जानते हो, ठीक है। Blood में डब्ल्यूबीसी बहुत कम होते हैं, आप जानते ही हो भाई, लगभग सेवन थाउजेंड के आसपास। प्रोटीन सेवन परसेंट होता है, बता चुका हूँ। प्लेटलेट्स यहाँ पर होते हैं, और प्लेटलेट्स होते हैं इसलिए यहाँ क्लॉटिंग टाइम बहुत कम होता है, यानी क्लॉटिंग फास्ट होती है। जबकि Lymph में क्या नहीं होता, Lymph में आरबीसी एब्सेंट होते हैं, आरबीसी एब्सेंट होते हैं, पहली बात। कलर कलरलेस होता है, क्योंकि आरबीसी नहीं होते तो हीमोग्लोबिन नहीं होता। डब्ल्यूबीसी मोर होते हैं क्योंकि lymph is a site of storage of WBC, भर भर के डब्ल्यूबीसी होते हैं यहां पर, ठीक है। प्रोटीन यहां पर मैक्रो प्रोटीन नहीं होते Lymph के अंदर, माइक्रो प्रोटीन होते हैं, मतलब एल्बुमिन प्रेजेंट होगा जो ओनली फोर परसेंट ही है टोटल प्रोटीन का, ये प्रेजेंट होगी। प्लेटलेट्स यहां पर एब्सेंट होंगे, प्लेटलेट्स नहीं होते। तो आपको कोई सर अगर Lymph वेसल ब्रेक कर जाए तो क्या इसमें क्लॉटिंग नहीं होगी? होगी, क्लॉटिंग होगी, पर जो क्लॉटिंग ड्यूरेशन ऑफ क्लॉटिंग यहां पर शॉर्ट था वो लॉन्ग हो जाएगा, समझ रहे हो। जो क्लॉटिंग फास्ट हो रही थी स्लो क्लॉटिंग होगी, स्लो क्लॉटिंग होगी। स्लो क्लॉटिंग क्यों होगी? क्योंकि प्लेटलेट्स नहीं है, तो थ्रोम्बोप्लास्टिन कहां से आएगा? इंजर्ड टिश्यू से आएगा, समझ रहे हो। जिन टिश्यू में इंजरी होगी वहां से थ्रोम्बोप्लास्टिन निकलेगा, वो कम है तो मैकेनिज्म स्लो चलेगी, लॉन्ग टाइम तक चलेगी, ठीक है, इसलिए पर क्लॉटिंग होगी यहाँ पर। तो ये हो गया Blood और Lymph में अंतर, क्वेश्चन यहीं से मिल जाएगा। Lymph को मिडिल मैन बोलते हैं, ठीक है, Lymph को हम मिडिल मैन बोलते हैं। ये Blood और समझ रहे हो, Blood और टिश्यू के बीच में जो गैप होता है जहां पर नरिशमेंट नहीं पहुंच सकता, तो एक तरीके से ट्रांसपोर्ट का काम करता है, ट्रांसपोर्ट, न्यूट्रिएंट्स, एक्सक्रीटरी सब्सटेंस और समझ रहे हो गैसेस एक्सचेंज, उन सब में पार्टिसिपेट करता है, act as middle man of body.
टिश्यू और ब्लड के बीच में मिडल मैन का काम करता है, ठीक है। तो भाई यहाँ तक समझ में आया हो तो बताओ। एक पार्ट हमारा फिनिश हो चुका है, पूरा ब्लड हमारा कंप्लीट हो चुका है। Compare to blood our lymph has क्या होगा? More RBC, no plasma, plasma without protein, more WBC, no RBC, yes yes, fourth option आ जाएगा। चलो अब हार्ट चालू करते हैं। यहाँ तक समझ में आ गया हो तो एक बार आग लगा दो, दिल से आग लगाओ, बेहतरीन वाली, थोड़ी एनर्जी की जरूरत है। दिल से आग, दिल से आग, बेहतरीन वाली। अरे यार दिल से आग लगाने में कंजूसी करोगे क्या? हाँ, रुकनी नहीं चाहिए, दिल से आग रुकनी नहीं चाहिए। एक पार्ट फिनिश हो गया, अब हार्ट बचा है जो बहुत कंसेप्चुअल है, यही याद कराऊँगा हार्ट भी। देखो आपको पढ़ा भी रहा हूं बेटा, आपको याद भी करा रहा हूं, कुछ भी नहीं छोड़ रहा, including NCERT, including question practice. हम्म, कोई नहीं, बस आधा पौन घंटा और है, पौना घंटा मान लो, साढ़े छः पे छोड़ देंगे, साढ़े छः पौने सात पे छोड़ देंगे, ठीक है। सिक्स फोर्टी फाइव पे हम आपको छोड़ देंगे, ठीक है, पूरा एकदम, इतना रुके हो तो और रुक जाओ। टाइप्स ऑफ सर्कुलेशन बहुत बेसिक है यार, ओपन एंड क्लोज। एनसीईआरटी में एग्जाम्पल दे रखे हैं, उन पर क्वेश्चन आएगा। ओपन का मतलब है जिसके अंदर ब्लड एक कैविटी के थ्रू फ्लो करता है, जिसको साइनस, साइनस बोलते हैं, लैक्यूना बोलते हैं, हीमोसील बोलते हैं। समझ में आया? अगर ब्लड एक कैविटी के थ्रू फ्लो करता है जिसको हीमोसील, साइनस या लैक्यूना बोलते हैं, ठीक है, haemocoel, sinus, lacuna etcetera, blood cavity.
कुछ भी बोल सकते हो। तो ये कहां देखने को मिलती है? ऑर्थोपोड्स और mollusca, open type of circulatory system. अच्छा, ब्लड अगर एक क्लोज सिस्टम में फ्लो करता है, हर टिश्यू के लिए स्पेसिफिक आर्टरी और वेन होती है, एनिलिडा और कॉर्डेटा, सिर्फ यही एग्जांपल आपको याद रखने हैं, ठीक है। ये क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलता है एनिलिडा के अंदर और सारे कॉर्डेट्स के अंदर, सारे कॉर्डेट्स के अंदर सफिशियंट है। Types of heart in animals, ठीक है। तो एक तो टू चैम्बर्ड हार्ट होता है, नंबर वन, नंबर वन एम्फीबिया, हम फिश की बात कर रहे हैं, ठीक है। टू चैम्बर्ड हार्ट कहां होगा? Present in fish. Single circulation होता है इसके अंदर, और वेनस हार्ट बोलते हैं इसको, क्योंकि दो ही चैम्बर होते हैं, एक आर्टरी, एक एट्रियम, एक वेंट्रिकल। ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ही पंप करता है, जो गिल्स में जाकर के ऑक्सीजनेट होकर के टिश्यू में चला जाता है, टिश्यू से फिर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इसमें आ जाता है। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को सिंगल सर्कुलेशन के थ्रू जो चला रहा है वो वेनस ब्लड है, टू चैम्बर्ड हार्ट। एम्फीबिया के अंदर थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, ठीक है। दो तो इसमें एट्रियम होते हैं, एक वेंट्रिकल होता है। इस वजह से यहाँ पर ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मिक्स हो जाते हैं, तो मिक्स ब्लड की पंपिंग होती है, इसलिए इसको बोलते हैं incomplete double circulation. Double circulation क्यों? क्योंकि हार्ट और लंग्स के बीच में सर्कुलेशन चल रहा है, हार्ट और टिश्यू के बीच में सर्कुलेशन चल रहा है, दो सर्कुलेशन हो गए, समझ रहे हो ना मेरी बात। पर इसको इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन बोलेंगे क्योंकि अभी मिक्स ब्लड को सप्लाई कर रहा है, incomplete double circulation, incomplete double circulation. Reptile में क्या थे? नो डाउट चार चैम्बर बन चुके थे, टू एट्रिया टू वेंट्रिकल, पर वेंट्रिकल यहां पर मिक्स, मतलब अभी सेप्टम बन गया है, वेंट्रिकल में सेप्टम तो बन गया है, पर फिर भी यहां का कि ब्लड क्या हो रहा है, मिक्स हो रहा है। तो ये भी क्या कर रहा है, इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन, क्योंकि मिक्स ब्लड को सप्लाई कर रहा है, mixed, mixed, incomplete double circulation, incomplete डबल circulation. भाई ये भी इनकम्प्लीट डबल circulation, समझ में आया ना भाई? ये तो पल्मोनरी circulation हो गया, ये सिस्टेमिक circulation हो गया, ये पल्मोनरी circulation हो गया लंग्स और हार्ट के बीच में, ये सिस्टेमिक circulation हो गया, ठीक है, हार्ट और बॉडी टिश्यू के बीच में मिक्स Blood को सप्लाई कर रहे हैं, इसलिए इनकम्प्लीट। हाँ, इसमें ध्यान रखना, एक सिंगल एक्सेप्शनल केस है रेप्टाइल्स के अंदर, एक्सेप्ट क्रोकोडाइल, एक्सेप्ट क्रोकोडाइल। जबकि मैमल्स की बात करते हैं तो मैमल्स में कंप्लीट डबल circulation होता है, मैमल्स में complete double circulation, complete double circulation, mammals में कंप्लीट डबल circulation देखने को मिलेगा, मैमल्स में कंप्लीट डबल circulation देखने को मिलेगा, ये ध्यान रखना है आपको, समझे? क्योंकि मैमल्स ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड Blood को सेपरेटली पंप करते हैं, जो मैं आगे दिखाने वाला हूं, इसलिए कंप्लीट डबल circulation. समझ में आया होगा यहां तक, कोई डाउट शाउट? अब आ जाओ ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम। अगर ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम की हम बात करते हैं, अगर हम ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करते हैं तो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम में सबसे पहले हम बात करेंगे ह्यूमन हार्ट की पोजीशन क्या होती है, ठीक है, या स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन हार्ट पर भी आ जाएंगे, ठीक है, एक मिनट, स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन हार्ट पर भी आएंगे अभी हम, पहले पोजीशन की बात कर लूं, पोजीशन ऑफ ह्यूमन हार्ट, इसकी पोजीशन मतलब डेक्स्ट्रो रोटेटरी, लीवो रोटेटरी, डेक्स्ट्रो, वो एबनॉर्मल पोजीशन होगी, ठीक है। ये पॉइंटेड एपेक्स होती है, टिल्ट टूवर्ड्स left, ये बेस होता है। हार्ट में ध्यान रखना है, फोर चैम्बर्ड होते हैं, टू एट्रिया टू वेंट्रिकल। इसमें पॉइंटेड एपेक्स जो होती है ना, वो tilt towards left, left side tilt होती है, तो एओर्टा भी कहाँ होगा, लेफ्ट साइड। हार्ट हमारा बिल्कुल मिड में होता है, heart present in mediastinum, lungs के बीच में कैविटी होती है उसको मीडियास्टेनम बोलते हैं, पर टिल्ट टूवर्ड्स लेफ्ट, ठीक है, लेफ्ट साइड टिल्ट होता है, इसका पॉइंटेड एपेक्स, समझ रहे हो। पर कभी-कभी ये राइट साइड भी टिल्ट होता है, जिसको डेक्स्ट्रोकार्डिया बोलते हैं, एबनॉर्मल पोजीशन ऑफ हार्ट। कहते हैं ना, इसका दिल इधर है, इधर दिल थोड़ी ना होता है, हार्ट हमेशा बीच में ही होगा, लेफ्ट और राइट तो लंग्स होते हैं, हार्ट नहीं होता, समझ रहे हो। हार्ट हमेशा मिड में होगा, लेफ्ट और राइट तो लंग्स होंगे, पर अंतर इतना था, किसी में ऐसे टिल्ट होता है तो किसी किसी में ऐसे टिल्ट होता है, इसको एबनॉर्मल पोजीशन बोलते हैं, ठीक है, जिसमें pointed apex tilt towards right, ये तो पोजीशन होगी राइट पोजीशन। और रीजन क्या होगा हार्ट का, मीजोडर्मल। वेट भी पूछ लेता है कभी कभी, ग्राम में ही होगा अप्रोक्सीमेटली, चेक कर लेना एक बार, शायद मुझे थोड़ा जो दिमाग में आ रहा है 250 से 300 ग्राम के आसपास होगा जहां तक है, चेक कर लेना, चेक करना पड़ेगा, ठीक है, लगभग 250 से 300 ग्राम के आसपास होगा, ठीक है। अब बात करते हैं ह्यूमन हार्ट के डायग्राम की, structure. Structure of human heart, structure देखो, जो स्ट्रक्चर मैं बनाता हूं आपको पता है ना, किताबों से उसका कोई संबंध नहीं है। भैया आज की डेट में तो खतरनाक कंडीशन हो गई है, बच्चों को समझाने के लिए कुछ भी कंसेप्ट बताओ ना, लोग वीडियो बना देते हैं और बोलते हैं MD sir exposed, MD sir exposed, ठीक है। अजीब ही दुनिया होती जा रही है, लोग इतना नफरत करते हैं मुझसे, मुझे पता ही नहीं था यार। भाई इतना नफरत मत करो भाई, ठीक है, ठीक है। पहले ही बोल दे रहा हूँ उन लोगों को जो फिर वीडियो बनाएंगे फिर बोलेंगे MD sir exposed, ठीक है। जो मैं हार्ट का डायग्राम बना रहा हूं वास्तविकता से इसका कोई संबंध नहीं है, ठीक है, क्योंकि मेरा टारगेट आपको पीजी कराना नहीं है, एमबीबीएस कराना नहीं है। अभी मेरा टारगेट है कि आपके NEET के सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएं, ठीक है। पर हाँ, नॉर्मल वाला ह्यूमन हार्ट है वो भी मैं कराऊंगा, पर ये मेरा अपना खुद का बनाया हुआ कंसेप्ट है, ठीक है। चार डब्बों वाला हार्ट, क्लियर है बिल्कुल? चार डब्बों वाला हार्ट। पहले ही बोल दे रहा हूं उन लोगों को जो बात बात पे वीडियो बनाते हैं आज की डेट में, कुछ काम धाम बचा नहीं है, अब वीडियो बना लेते हैं, चलो क्या कर लेते हैं, ठीक है। कुछ भी लोग कर लेते हैं यार, कुछ भी हो रहा है, कुछ भी, दुनिया ही अजीब है यार, आर्टिफिशियल दुनिया सी हो गई है। चलो खैर कोई नहीं, जो हो रहा है होने दो। राह पकड़ तू एक चला चल, बस राह पकड़ लो, चले चलो। भाई हमारे हार्ट में कितने डब्बे होते हैं? चार डब्बे होते हैं। सब भूल जाओ, सिर्फ चार डब्बों पर फोकस करो। ऊपर के जो डब्बे दिख रहे हैं ना आपको, right atria, left atria, right ventricle, left ventricle. कितने डब्बे हैं हमारे हार्ट में? चार डब्बे हैं, दो आलिंद दो निलय, टू एट्रिया टू वेंट्रिकल। आई या नहीं आई? Two atria and two ventricle, four box बने हुए हैं। ओके, आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं जो एट्रिया होते हैं, ठीक है, जो राइट साइड है, इसके अंदर डीऑक्सीजनेटेड Blood होता है। ग्रीन कलर से रिप्रेजेंट करूंगा डीऑक्सीजनेटेड Blood, इसमें भी डीऑक्सीजनेटेड Blood होगा ग्रीन कलर से। जबकि जो लेफ्ट साइड का पार्ट है इसमें ऑक्सीजनेटेड Blood होता है, इसमें भी ऑक्सीजनेटेड Blood होता है, समझना। अब ये जो डीऑक्सीजनेटेड Blood है वो कहां से आया? बॉडी के अपर पार्ट से सुपीरियर वेना कैवा, बॉडी के लोअर पार्ट से इंफीरियर वेना कैवा। इस डीऑक्सीजनेटेड Blood को लेकर के आ रही है राइट एट्रिया। ऐसा समझो ये राइट साइड है, राइट एट्रिया, ये लेफ्ट, समझ रहे हो ना? तो राइट एट्रिया में superior vena cava, superior vena cava ऊपर से ला रही है, इंफीरियर वेना कैवा नीचे से लेकर के आ रही है। सारा डीऑक्सीजनेटेड Blood राइट एट्रिया में आ रहा है, समझ रहे हो? यहां से ये डीऑक्सीजनेटेड Blood कहां जाएगा? राइट वेंट्रिकल में जाएगा, और राइट वेंट्रिकल से होता हुआ सीधा एंटर करेगा पल्मोनरी ट्रंक में, जिससे left and right pulmonary artery बनती है। जितनी भी Blood वेसल्स जो हार्ट से निकलती हैं पल्मोनरी आर्टरी, वो ये लेफ्ट लंग्स में चली गई, ये राइट लंग्स में चली गई। डीऑक्सीजनेटेड Blood को लेकर के लेफ्ट और राइट लंग्स में चली जाती है पल्मोनरी आर्टरी। समझो मेरी बात। अब जो लंग्स से आ रहे हैं पल्मोनरी वेन है, वन टू थ्री और four, total two pair, two pair pulmonary vein होते हैं। कितने होते हैं? Two pair.
टू पेयर्स कौन है बेटा यहाँ? पल्मोनरी वेन। टू पेयर्स कौन है यहाँ पर? पल्मोनरी वेन। तो पल्मोनरी वेन यहाँ पर टू पेयर्स हैं, समझना मेरी बात। तो पल्मोनरी वेन यहाँ पर कितने हैं? टू पेयर्स हैं, जो कहाँ से आ रहे हैं? टू पेयर्स पल्मोनरी वेन है यहाँ पर, ठीक है, जो लंग्स से ऑक्सीजनेटेड Blood, कैसा Blood होगा इसमें? ऑक्सीजनेटेड Blood होगा, को लेकर के सीधे लेफ्ट एट्रिया में आ रहे हैं। ये दो आएँगे राइट से, दो आएँगे लेफ्ट से, और यहाँ से ऑक्सीजनेटेड Blood लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा, ये कौन है? एओर्टा, एओर्टा, एओर्टा पूरी बॉडी में लेकर के चला जाएगा ऑक्सीजनेटेड Blood, समझ रहे हो? तो ये circulation हुआ, ऊपर से आया टिश्यू से, राइट वेंट्रिकल, लंग्स में गया, लंग्स से आया लेफ्ट एट्रिया, लेफ्ट वेंट्रिकल, पूरी बॉडी में चला गया। Superior inferior vena cava, pulmonary vein, समझ रहे हो, पर ऑक्सीजनेटेड Blood, पल्मोनरी आर्टरी पर deoxygenated Blood, aorta it is the largest artery of our body. समझ में आ गया? अब बात करते हैं हार्ट में वॉल्व की। वॉल्व, वॉल्व यूनिडायरेक्शनल फ्लो के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना है, एक तो यहाँ पर भी थीबेशियन वॉल्व, चल बनाए नहीं, छोड़ दो उसको। यहाँ पर एक वॉल्व होता है जो हार्ट का अपना वॉल्व है, इसको बोलते हैं यूस्टेशियन वॉल्व। कहाँ होता है? Inferior vena cava, superior vena cava के अंदर वॉल्व नहीं होता, ध्यान रखना, सुपीरियर वेना कैवा वॉल्व नहीं होता। जबकि राइट एट्रिया और राइट वेंट्रिकल के बीच में ट्राइकस्पिड वॉल्व, लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में बाइकस्पिड वॉल्व। तो ट्राइकस्पिड वॉल्व समझ में आ गया, राइट साइड में होगा, लेफ्ट साइड के अंदर बाइकस्पिड वॉल्व होगा, जिसको मिट्रल वॉल्व भी बोलते हैं। और इन दोनों के अंदर सेमी ल्यूनर वॉल्व होंगे। टोटल वन टू थ्री और फोर वॉल्व हैं जो हार्ट के वॉल्व कहे जाते हैं, हार्ट के वॉल्व, ठीक है। इंफीरियर वेना कैवा समझ में आ गया, सुपीरियर वॉल्व नहीं होता, ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड सेमी ल्यूनर, अर्धचंद्राकार, हाफ मून शेप, ठीक है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर जो पिंक कलर के मसल्स दिख रहे हैं ना, इनको बोलते हैं papillary muscles, papillary muscles. Papillary muscles only present in wall of ventricle, atria में नहीं होते।
Only present in wall of ventricle. इसमें भी ध्यान रखना है आपको, एक राइट और एक लेफ्ट है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आएगा, ठीक है, राइट और लेफ्ट, राइट और लेफ्ट। इसमें थिक कौन से होते हैं? राइट के थिक होते हैं, लेफ्ट के थिन होते हैं। क्यों भाई, ऐसा क्या होता है? भाई लेफ्ट साइड पंप करना होता है ओनली लंग्स में, जबकि राइट साइड के वेंट्रिकल को पंप करना होता है पूरी बॉडी में हाई प्रेशर के साथ, इसलिए यहाँ पेपिलरी मसल्स काफी थिक होते हैं, ठीक है। एक बात समझ में तो ये आई होगी। यहाँ कोलेजन फाइबर दिख रहे होंगे आपको, कोलेजन फाइबर, ये कलर चेंज करता हूँ, इनको बोलते हैं chordae tendineae, it is a collagen fibre. ये कोलेजन फाइबर होते हैं ओनली वेंट्रिकल में होते हैं, जो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व को पेपिलरी मसल से कनेक्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये हो गया structure of human heart. Actual में कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये पक्की बात बोल रहा हूँ। एमबीबीएस ये एंट्रेंस तो छोड़ो, तुम जब पीजी का एंट्रेंस दोगे ना उसके भी क्वेश्चन नहीं छूटेंगे। हाँ, वास्तविकता से संबंध नहीं है, पर कंसेप्ट एकदम जबरदस्त होगा, ठीक है। तो चारों चैम्बर समझ में आ गए। एट्रिया का साइज कंपेरेटिव वेंट्रिकल छोटा होता है, वेंट्रिकल बड़े साइज के होते हैं, ठीक है। समझ में आया नहीं आया? सारे वॉल्व करा दिए मैंने, superior inferior vena cava, pulmonary vein, pulmonary artery, aorta, chordae tendineae जो वॉल्व को सपोर्ट करने के लिए होते हैं, और papillary muscles only present in wall of ventricle, जिसमें लेफ्ट के थिक होते हैं, राइट के थिन होते हैं। सफिशियंट है इतना। अब क्वेश्चन आएगा वॉल्व क्या होते हैं? It is a double fold of endocardium. Heart के सबसे अंदर की लेयर होती है एंडोकार्डियम, उसका डबल फोल्ड होता है, ये डबल फोल्ड। और सेंटर में क्या होते हैं? मस्कुलर फ्लैप होते हैं। ये क्वेश्चन आता है कि वॉल्व के जो फ्लैप होते हैं खुलते बंद होते हैं, वो किससे? कार्टिलेज के मिलने से बनते हैं, बोन के मिलने से बनते हैं, मसल्स मस्कुलर फ्लैप होते हैं। वॉल्व ऑफ हार्ट पूछेगा तो ऐसे याद रखो भाई, कस्पिड वॉल्व और सेमी ल्यूनर वॉल्व, ठीक है। तो कस्पिड वॉल्व या एट्रियोवेंट्रिकुलर भी बोल सकते हो कस्पिड को। ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड कहां होते हैं? एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में। So it is also called atrioventricular valve. Clear है बिल्कुल। या सेमी ल्यूनर वॉल्व भी बोल सकते हो इनको, ठीक है। एट्रियम वेंट्रिकल के बीच में जो मिल रहे हैं कस्पिड वॉल्व, बाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड, और semilunar valve present between right ventricle और पल्मोनरी ट्रंक और लेफ्ट वेंट्रिकल और एओर्टा। तो ये हो गए वॉल्व ऑफ हार्ट। क्लियर है बिल्कुल, यहां तक क्लियर हुआ होगा। कोई डाउट शाउट है तो बताओ।
यहाँ तक बताओ कोई डाउट शाउट है क्या? सर डाउट आपको कहाँ सेंड करें? बिल्कुल हम डाउट के लिए एक बहुत बेहतरीन सिस्टम ला रहे हैं, लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है। बहुत सारे लॉन्च आने वाले हैं डाउट के लिए, टेस्ट सीरीज के लिए, ठीक है, सब फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। पर्सनल इंटरेक्शन करेंगे आपके संग, पर्सनल मतलब बिल्कुल पर्सनल अटैचमेंट के संग आपको हम चीज़ें करने वाले हैं, ठीक है, एक टीम के साथ में, टीम भी है, पर्सनल हम लोग भी जुड़ेंगे, सारे सारे कोर टीम के लोग, ठीक है, आपके डाउट में भी हेल्प करेंगे, ठीक है। अभी आप टेलीग्राम पर सपोर्ट ले सकते हो, ठीक है। चलो ये एक स्ट्रक्चर है, आपको पता होगा, इसमें थोड़ा मैं बता देता हूँ, ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, समझ में थोड़ा आएगा आपको। ये एओर्टा है, एओर्टा इस तरीके से निकलता है ऊपर से, ठीक है। Aorta, superior vena cava blood ला रही है, इंफीरियर वेना कैवा ब्लड नीचे से लेकर के आ रही है, ठीक है। ये ग्रीन कलर जो ब्लू कलर की दिख रही है pulmonary artery, left and right pulmonary artery, जो रेड कलर की दिख रही है ये दोनों पल्मोनरी वेन, दोनों समझा दिए मैंने। लेफ्ट एट्रियम आप जान, जानी गए, राइट आप समझ ही गए। साइनो एट्रियल नोड आपको पता ही है, एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड मैं आगे बताने वाला हूँ। कॉर्डे टेंडनी मैं बता ही चुका हूँ आपको। राइट वेंट्रिकल समझ में आ ही गया, left ventricle, interventricular septum, apex, pointed apex, bundle of His मैं कंडक्शन में समझाऊंगा, डायग्राम में कोई दिक्कत है नहीं। अच्छा ये मैच करना है, इसका पूरा क्वेश्चन नहीं है, ऑप्शन गायब हो गए, पर आप मैच कर सकते हो। फिश में circulation, number of chamber in heart गलत हो गया, टू होते हैं, सिंगल circulation गिल्स, ठीक है। एम्फीबिया में थ्री, ठीक है, इनकम्प्लीट डबल circulation, ठीक है। एम्फीबिया स्किन, लंग्स और गिल्स, स्किन, क्यूटेनियस, लंग्स भी होते हैं, गिल्स भी होते हैं, ठीक है। रेप्टाइल्स में थ्री चैम्बर्ड होते हैं, ठीक है। डबल circulation, कंप्लीट इनकम्प्लीट लिखा ही नहीं है, लंग्स तो ठीक है, यहाँ गड़बड़ कर दिया। मैमल्स में फोर चैम्बर्ड होते हैं, डबल circulation कंप्लीट डबल होगा, क्लोएका और lungs, which is correctly match in the giving table. अच्छा तभी एक रॉन्ग है, एक ही करेक्ट होगा, ये सेकंड वाला option. If due to some same injury of chordae tendineae, समझो मेरी बात, ये हार्ट का चैम्बर बना हुआ है, ये वॉल्व है, यहाँ कॉर्डे टेंडनी है। Bicuspid valve of the human heart, अच्छा ये तो लगा हुआ है पहले से यार, तो देख लिया होगा तुम लोगों ने, कोई नहीं, ठीक है।
समझो मेरी बात। If the due to some injury the chordae tendineae of the bicuspid valve of the human heart is partially non-functional. Bicuspid valve की बात कर रहे हैं, यहां पर होते हैं bicuspid valve, bicuspid, bicuspid valve partially non functional है। What would be the immediately effect, किसकी वजह से हुआ, हार्ट क्या इफेक्ट पड़ेगा? अब समझना, अगर ये नॉन फंक्शनल है, क्यों नॉन फंक्शनल है? क्योंकि यहाँ के कॉर्डे टेंडनी डैमेज हैं, यहाँ के कॉर्डे टेंडनी डैमेज हैं, ठीक है। Injury the chordae tendineae of the bicuspid valve, bicuspid valve के कॉर्डे टेंडनी डैमेज हैं, इससे क्या होगा? जब कॉर्डे टेंडनी डैमेज होंगे तो कॉर्डे टेंडनी करते क्या है, जब वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्शन होता है ना, तो फ्लैप को अपोजिट डायरेक्शन में खुलने से रोकते हैं, खींच के रखते हैं, जैसे कॉन्ट्रैक्शन के टाइम पर ब्लड ऊपर ना चला जाए, नीचे जाए, समझ रहे हो ना। तो अगर डैमेज हो गए तो ब्लड ऊपर लीक कर जाएगा, ऊपर का मतलब है एट्रिया में लीक कर जाएगा, वेंट्रिकल से होता हुआ एओर्टा में नहीं जाएगा, यानी एओर्टा के अंदर ब्लड की सप्लाई कम हो जाएगी, ठीक है। Heart beat would be irregular ना, ठीक है। Blood will tend to move back into right atria, right में नहीं, राइट में नहीं होगा, लेफ्ट में होगा, नहीं होगा। The flow of blood into the aorta will be slow down, yes, aorta के अंदर जितना ब्लड निकलना चाहिए था, यहाँ एओर्टा होता है, उतना ब्लड नहीं आएगा, क्योंकि blood during contraction back flow कर जाएगा, क्यों? क्योंकि कॉर्डे टेंडनी डैमेज है, समझ में आया। The flow of blood into pulmonary artery will be reduce, pulmonary artery पर कोई इफेक्ट नहीं <laughs> पड़ेगा, थर्ड ऑप्शन आएगा। समझा दिया है, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है। Which of the following chamber of heart has thickest muscular wall? Left ventricle. Tricuspid valve कहाँ होगा? Tricuspid between right ventricle and pulmonary, between right atrium and right ventricle. Bicuspid valve कहाँ होगा? Between left atrium and left ventricle. Semilunar valve कहाँ होगा? मैच कर लो इसको। कंडक्शन ऑफ हार्ट बीट, समझो यार सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कंडक्शन। समझो मेरी बात, जो हार्ट होता है हमारा वो मायोजेनिक है, सेल्फ कॉन्ट्रैक्शन कैपेबिलिटी रखता है, मायोजेनिक हार्ट। हार्ट को निकाल लो बॉडी में, बाहर रख दो, तब भी कॉन्ट्रैक्शन होते रहेंगे, सेल्फ कॉन्ट्रैक्शन कैपेसिटी है, ऑटो रिदमिसिटी है। हार्ट छोड़ो, हार्ट के एक पार्ट में भी ऑटो रिदमिसिटी होती है, सेल्फ कॉन्ट्रैक्शन कैपेसिटी होती है, ठीक है। तो कंडक्शन ऑफ हार्ट बीट कौन जनरेट करता है? ऑटो रिदमिक सेल्स, मतलब मॉडिफाइड कार्डियक मसल्स होते हैं। It is a modified cardiac muscles जिनको हम नोडल टिश्यू बोलते हैं। तो हमारा हार्ट मायोजेनिक होता है। मायोजेनिक का मतलब है अपने कॉन्ट्रैक्शन खुद कर लेता है। मायोजेनिक निकाल के बाहर रख दोगे तब भी कॉन्ट्रैक्शन करेगा, निकाल के बाहर कर दोगे तब भी कॉन्ट्रैक्शन करेगा, टुकड़े करके उसको रखोगे तब भी उनके मसल्स के अंदर कॉन्ट्रैक्शन होगा, ऑटोरिदमिक है, ठीक है। कंडक्शन ऑफ हार्ट बीट कौन कंट्रोल करता है? आप लोग मॉडिफाइड कार्डियक मसल्स क्या बोलते हैं इनको? नोडल टिश्यू। यानी क्या शो करता है? ऑटोरिदमिसिटी, सेल्फ कॉन्ट्रैक्शन कैपेसिटी, ये मॉडिफाइड कार्डियक मसल्स। ये कितने टाइप के नोडल टिश्यू हमारे हार्ट में होते हैं? फोर टाइप के नोडल टिश्यू हमारे हार्ट में होते हैं। कौन कौन से भाई? एस ए नोड, ये नोडल टिश्यू है, एवी नोड नोडल टिश्यू है, bundle of His, it is also called AV bundle, समझ रहे हो, या बंडल ऑफ पुरकिंजे फाइबर, आप समझ रहे हो, पुरकिंजे फाइबर, ये भी आपके समझ में आ गया, ठीक है। ये चारों क्या है? सारे के सारे नोडल टिश्यू हैं। अब इन नोडल टिश्यू को डायग्राम में दिखाते हैं तो समझने की कोशिश करना। सबसे पहले हम बात करेंगे S A node, sino auricular. Sino का मतलब है सुपीरियर वेना कैवा और एट्रियम के जंक्शन पर जो देखने को मिल रहा है वो साइनो ऑरिकुलर नोड है, समझ रहे हो, वो साइनो ऑरिकुलर नोड है। तो पोजीशन क्या होगी इसकी? Position upper right corner of right atrium, right atrium का upper right corner, upper right corner, upper right corner of right atrium, समझ गए ना मेरी बात? Upper right corner of right atrium, upper right corner of right atrium, समझ में आया नहीं आया? Upper right corner of right atrium, दिल से आग। Upper right corner of right atrium, position समझ में आया कहां होता है भाई? राइट एट्रियम के upper right corner of right atrium, ठीक है। कितना इंपल्स जनरेट कर लेता है? Potential 70 to 75 impulse per minute, reaction potential हो गया। अब एवी नोड की बात करता हूं। एवी नोड को एवी नोड क्यों बोलते हैं? एट्रियम और वेंट्रिकल के जंक्शन पर होता है, एट्रियम और वेंट्रिकल के जंक्शन पर होता है, so it is called AV, atrioventricular node, AV atrioventricular node. Position क्या है? पोजीशन क्या है? ये एट्रियम में नहीं होगा, वेंट्रिकल में होगा, सॉरी एट्रियम ही होगा। एट्रियम में कहां होगा? Lower left corner of right atrium, lower left corner of right atrium, ठीक है। तो पोजीशन क्या होगी? Lower left corner of right atrium. कितनी इंपल्स जनरेट कर लेता है भाई? ये 70 टू 75 कर लेता है, तो 60 टू 65 कर लेता है, ठीक है। एवी नोड, एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड। अब एवी नोड से क्या होगा, आगे जाकर के बंडल्स होंगे, बंडल्स जो लेफ्ट और राइट में डिवाइड हो जाएंगे, समझना, लेफ्ट और राइट में डिवाइड हो जाएंगे, लेफ्ट और राइट में डिवाइड हो जाएंगे। इनको एवी बंडल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एवी बंडल या बंडल ऑफ हिस भी बोल सकते हो, समझ रहे हो? या बंडल ऑफ पुरकिंजे फाइबर भी बोल सकते हो, उनके बंडल हैं, मोटे मोटे बंडल जो आगे जाकर के लेफ्ट और राइट में डिवाइड हो रहे हैं और खुल जा रहे हैं, यानी पुरकिंजे फाइबर में खुल जा रहे हैं। तो एवी बंडल की पोजीशन क्या होगी? Intraventricular septum, intraventricular septum. Impulse कितनी जनरेट कर लेते हैं? 40 टू 45 इंपल्स पर मिनट जनरेट कर लेते हैं। जबकि पुरकिंजे फाइबर कहाँ होते हैं? Only wall of ventricle, 20 to 25 impulse generate कर लेते हैं। ये भी यानी सबके पास इंपल्स जनरेट करने की कैपेसिटी है, किसी के पास ज्यादा तो किसी के पास कम, सबके पास है। सारे के सारे ऑटो रिदमिक हैं, सेल्फ कॉन्ट्रैक्शन कर लेते हैं, कोई ज्यादा करता है तो कोई कम, कोई और कम तो कोई और कम, पर सब कर लेते हैं। All are nodal tissue, all are nodal tissue. समझे? समझे या नहीं समझे? आया नहीं आया? आ गया, बहुत बढ़िया। अब ऐसे नोट्स से रिलेटेड पॉइंट जो आए हुए हैं, पुराने क्वेश्चंस हैं और जो, जो आ, मिलते हैं करने के लिए। क्वेश्चन आया हुआ है कि अगर जैसे एसए नोड से वेगस नर्व जुड़ी होती है, या आप जानते हो, ठीक है, एक्चुअल में एसए नोड की खुद की अपनी कॉन्ट्रैक्शन कैपेसिटी पता कितनी होती है? 100 इंपल्स पर मिनट। और एक वेगस नर्व जुड़ी होती है जो उसको सप्रेस करके रखती है। समझो आपके पास एक गाड़ी है जिसकी स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर की है, पर आपने हैंड ब्रेक खींच के रखा हुआ है, हैंड ब्रेक, जिससे या आपने ब्रेक लगा के रखी है उसके, मानो जिससे उसकी स्पीड स्लो हो गई है, तो ब्रेक परमानेंट लगा दिए आपने उसके, तो उसकी स्पीड 100 की जगह रह गई है 70 टू 75 इंपल्स पर मिनट। पर मैं आपसे कहूं कि उस हैंड ब्रेक को तोड़ दिया जाए, ब्रेक को तोड़ दिया जाए, तो गाड़ी की स्पीड बढ़ेगी या घटेगी? भाई वो ब्रेक स्पीड को स्लो कर रहे थे, तो अगर तोड़ दोगे तो स्पीड बढ़ जाएगी। कितनी बढ़ जाएगी भाई? पहले जो 100 थी, जो नेचुरल थी, वो उतनी हो जाएगी, यानी 100 इंपल्स पर मिनट। क्वेश्चन आया हुआ है। तो SA node is the largest nodal tissue. SA node can generate कर सकते हैं कितना? 100 इंपल्स पर मिनट। पर कितना प्रोड्यूस करते हैं? 70 टू 75 इंपल्स पर मिनट। क्यों? Due to inhibitory effect of vagus nerve. एक नर्व है, समझना मेरे, वेगस नर्व होती है जो एसए नोड से जुड़ी होती है, उसके इनहिबिटरी इफेक्ट की वजह से। और वेगस नर्व को कट कर दोगे तो हार्ट बीट रेट क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। एक क्वेश्चन आएगा, एसए नोड किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं? It is responsible for rhythmic contraction of heart. Heart के जो रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन होते हैं ना, हार्ट के जो रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन होते हैं, रिदमिसिटी होती है हार्ट की, उसके लिए यही नोड रिस्पॉन्सिबल होता है। समझ रहे हो? इसीलिए तो उसको पेस मेकर बोलते हैं, मेकर बनाने वाला, ठीक है, क्योंकि रिदमिसिटी के लिए, लय के लिए यही रिस्पॉन्सिबल होता है, क्योंकि इसके पास सबसे ज्यादा पोटेंशियल जनरेट करने की कैपेसिटी होती है।
क्वेश्चन आएगा, अगर आपका ये एसए नोड काम करना बंद कर दे तो क्या होगा? आपका हार्ट एरिथमिक हो जाए, बंद नहीं होगा पर एरिथमिक हो जाएगा, क्योंकि रिदमिसिटी के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं। If SA node non functional then heart beat become arrhythmic. क्या हो जाएगी? एरिथमिक हो जाएगी। तब आपको आर्टिफिशियल पेसमेकर लगवाना पड़ेगा। ये कुछ क्वेश्चंस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए थे। Conduction of heart beat conclude कर रहा हूं मैं, ठीक है। इन चारों की नोडल टिश्यू की आपको पोजीशन और इनका पोटेंशियल याद रखना है। ऐसे नोड से रिलेटेड चार पॉइंट्स हैं, वो याद रखने हैं, ठीक है। ये चार नोडल टिश्यू हैं जिनके पास ऑटो रिदमिसिटी होती है, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। कार्डियक साइकिल बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई, very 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 important. Cardiac cycle होती क्या है भाई? यहां से चले घूम करके वापस यहां से यहां आ गए, साइकिल हो गई पूरी, ठीक है। यानी एट्रिया ने कॉन्ट्रैक्ट किया, ब्लड बाहर, एट्रिया रिलैक्स करेगा, ब्लड वापस अंदर, एक साइकिल पूरी हो गई। वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट किया, ब्लड बाहर, वेंट्रिकल रिलैक्स करेंगे, ब्लड वापस अंदर, एक साइकिल पूरी हो गई। समझ रहे हो? यानी हार्ट के किसी भी मसल्स का single contraction, single relaxation, single cardiac cycle. समझने की कोशिश करना। तो मैं लिख दिया है complete contraction and relaxation of atria बोलो या वेंट्रिकल बोलो या कार्डियक मसल्स बोलो, इसको सिंगल मतलब साइकिल बोलोगे, कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन कंप्लीट रिलैक्सेशन। या ऐसे भी कह सकते हो duration of single heart beat, ये भी तो एक कार्डियक साइकिल है। सिंगल हार्ट बीट, एक हार्ट बीट कब आती है? एक कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स, एक हार्ट बीट, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स, एक हार्ट बीट, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स, एक हार्ट बीट। यानी एक बार कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करने पर इसको एक साइकिल बोलते हैं जिसका ड्यूरेशन होता है 0.8 सेकंड। अरे यहां लिख दिया मैंने, जिसका ड्यूरेशन होता है 0.8 सेकंड। ये सिंगल हार्ट बीट, दो हार्ट बीट के बीच का ड्यूरेशन 0.8 सेकंड। समझ में आया? आ गया होगा। अब समझो, समझने की कोशिश करना। अगर मैं आपसे बोलूं, इधर तो रखता हूं एट्रियम, वेंट्रिकल, अगर मैं आपसे कहूं एट्रियल सिस्टोल टाइम कितना होता है, एट्रिया पहले सिस्टोल करेगा, टाइम कितना होगा? Atrial systole 0.1 second, atrial diastole 0.7 second. Total time period तब कितना हुआ? 0.1, 0.7, 0.8 नहीं हो गया, सिंगल कार्डियक साइकिल हो गई। वेंट्रिकल ले लो, वेंट्रिकल सिस्टोल टाइम कितना होता है? वेंट्रिकल सिस्टोल 0.3 सेकेंड।
वेंट्रिकल डायस्टोल टाइम कितना होता है? 0.5। जरा काउंट करो कितना हो गया, पॉइंट एट ही तो बैठा। इसको भी सिंगल कार्डियक साइकिल बोलेंगे। मैंने जो बोला वही बोल रहा हूं भाई। Complete contraction relaxation of atrial muscles या complete contraction relaxation of ventricular muscles, अलग अलग पूछेगा कि atrial systole time period, diastole time period कितना होता है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल और डायस्टोल टाइम पीरियड कितना होता है, वो भी आपके सामने है। ये क्वेश्चन यहां से सॉल्व हो जाएंगे। अब कार्डियक साइकिल पर आ रहा हूं। कार्डियक साइकिल का टाइम पीरियड कितना है? 0.8 सेकंड। तो एक काम करते हैं, इसको डिवाइड कर दो दो पार्टों में, 0.4 और 0.4, डिवीजन कर दिया। इसको फिर डिवाइड करता हूं 0.4 को इस तरीके से, तो ऐसे लिख सकते हैं ना, 0.1, 0.3, 0.4 हो गया, 0.4, ये 0.8 सेकंड की कार्डियक साइकिल हो गई। समझना, इसमें जो ग्रीन रिंग दिखा रही है वो एट्रिया को दिखा रही है, ऊपर वाली रिंग वेंट्रिकल को दिखा रही है। समझने की कोशिश करना। अगर मैं आपसे कहूं कि एट्रियल सिस्टोल, ये एट्रियल सिस्टोल है, ये एट्रियल सिस्टोल है, एट्रियल सिस्टोल टाइम पीरियड कितना है? आप बोलोगे सर 0.1, 0.1। फिर आगे क्या होगा? एट्रियल डायस्टोल नहीं होगा, ये एट्रियल डायस्टोल, एट्रियल डायस्टोल, तो एट्रियल डायस्टोल टाइम पीरियड कितना होगा? आप बोलो सर ये तो 0.7 है, 0.7 है ये तो, ये पूरा एट्रियल डायस्टोल हो गया। एक रिंग को दिखा देते हैं वेंट्रिकल, तो मैं कहूँ बेटा वेंट्रिकल सिस्टोल टाइम पीरियड कितना है? आपको कहोगे सर एट्रियल सिस्टोल करेगा, उसके बाद वेंट्रिकल सिस्टोल करेगा, तो वेंट्रिकल सिस्टोल कितना टाइम पीरियड होगा? 0.3। फिर वेंट्रिकल क्या काम करेंगे? वापस रिलैक्स करेंगे, डायस्टोल करा दो डायस्टोल वेंट्रिकल को। कब तक वेंट्रिकल डायस्टोल करेंगे? जब तक यहां नहीं पहुंच रहे। तो वेंट्रिकल डायस्टोल टाइम पीरियड कितना हो गया? 0.5 और 0.1। समझ रहे हो ना मेरी बात? जो ऊपर वाली रिंग है ये वेंट्रिकल को रिप्रेजेंट कर रही है, जो नीचे वाली रिंग है वो एट्रिया को रिप्रेजेंट कर रही है। दो बात समझ में आ गए? दोनों रिंग कौन कौन सी रिंग किसको रिप्रेजेंट कर रही है, कलर भी चेंज कर देता हूं मैं। दोनों रिंग क्लियर हो रही है, ठीक है। अब समझना, मैं आपसे कहूं कि इस पॉइंट, मैं आपसे बोलूं कि बेटा इस पॉइंट वन में कौन कौन सी घटनाएं घटित हो रही हैं, इस पॉइंट थ्री में कौन कौन सी घटनाएं घटित हो रही हैं, और इस पॉइंट फोर में कौन कौन सी घटनाएं घटित हो रही हैं, क्या बताओगे आप? देखो मैं आपसे कहूं इस पॉइंट वन में क्या हो रहा है, आप कहोगे सर एट्रिया तो सिस्टोल कर रहा है और वेंट्रिकल डायस्टोल कर रहा है। 0.1 सेकंड। इसमें क्या हो रहा है? आप बोलोगे सर एट्रिया सिस्टोल पर वेंट्रिकुलर डायस्टोल। मैं आपसे कहूं कि बेटा इस पॉइंट थ्री में क्या हो रहा है, 0.3 सेकंड में क्या हो रहा है, आप बोलोगे सर एट्रिया डायस्टोल वर ventricular systole, atria diastole but ventricular systole. अब मैं आपसे कहूं कि बेटा इस पॉइंट फोर में कौन-कौन सी घटनाएं घटित हो रही है, आप बोलोगे सर एट्रिया भी डायस्टोल कर रहा है और वेंट्रिकल भी डायस्टोल कर रहा है, दोनों ही डायस्टोल कर रहे हैं, तो क्या बोलेंगे इसको? Joint diastole. Joint diastole time period कितना होता है? 0.4 सेकेंड। ये समझ में आया नहीं आया? अभी भी कार्डियक साइकिल स्टार्ट नहीं की। अभी मैंने ये बताया कि कार्डियक साइकिल होती क्या है, एक चैम्बर का कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन, कंप्लीट रिलैक्सेशन, चाहे एट्रिया हो चाहे वेंट्रिकल हो, इतना ही नहीं, किसी भी मसल्स का complete contraction, complete relaxation, contract blood बाहर, रिलैक्स ब्लड वापस अंदर, single cardiac cycle. Atria systole 0.1, diastole 0.7, ventricular systole 0.3, relaxation 0.5। जब एट्रिया सिस्टोल करेंगे वेंट्रिकल डायस्टोल करेंगे, जब वेंट्रिकल सिस्टोल करेंगे एट्रिया डायस्टोल करेंगे। इस पॉइंट फोर में कोई भी सिस्टोल नहीं कर रहा, बोथ दोनों के दोनों डायस्टोल कर रहे हैं एक साथ, यानी एट्रिया भी फैल रहे हैं और वेंट्रिकल भी फैल रहे हैं। समझना मेरी बात, इसको बोलते हैं जॉइंट डायस्टोल। इसका टाइम पीरियड कितना होता है? 0.4। अब कहानी चालू करूंगा मैं कार्डियक साइकिल। यहां तक बेसिक बातें समझ में आई या नहीं आई? ठीक है, कार्डियक साइकिल क्या होता है, ड्यूरेशन क्या होता है, हर किसी का टाइम पीरियड बता दिया, किस टाइम के अंदर कौन सी घटना घटित हो रही है, यानी इवेंट भी बता दिया मैंने। ठीक है, अब चालू करेंगे सही मायने में कार्डियक साइकिल। अब यहां तक आग लगा दो दिल से यार, इतनी आग कि बस एनर्जी मिल जाए, क्योंकि लास्ट में एनर्जी की जरूरत पड़ती है, बहुत जरूरत है एनर्जी की, दिल से। अब बात करूंगा कार्डियक साइकिल। अब समझना मेरी बात कार्डियक साइकिल की, ये वही 0.8 सेकंड का टाइम है, 0.8 सेकंड का टाइम है, समझना। इस 0.8 सेकंड में अगर मैं आपसे कहूं कि यहां इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर क्या हो रहा है, आप कहोगे सर एट्रिया सिस्टोल करने के बाद वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा। यहां क्या होगा? वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा। वेंट्रिकल सिस्टोल करने की कोशिश करेंगे, वेंट्रिकल सिस्टोल, जैसे ही वेंट्रिकल सिस्टोल करेंगे वेंट्रिकल का ब्लड भागेगा ऊपर और नीचे। जैसे ही वेंट्रिकल का ब्लड ऊपर भागेगा कस्पिड वॉल बंद होंगे, कस्पिड वॉल बंद होंगे और पहली साउंड आएगी लव, फर्स्ट साउंड। इस पॉइंट पर पहली साउंड आएगी due to closing of AV valve. समझ में आया? अब इस पॉइंट पर क्या होगा? अब इस पॉइंट पर वेंट्रिकल सिस्टोल कर चुके हैं, अब वो डायस्टोल करेंगे। जैसे ही वेंट्रिकल डायस्टोल करेंगे, एओर्टा और पल्मोनरी ट्रंक का Blood ऊपर भागेगा कम प्रेशर की तरफ, तो सेमी लूनर वॉल्व बंद होंगे तेजी से, सेकेंड हार्ट साउंड आएगी। Second heart sound due to closing of semilunar valve. मैं आपसे कहूं कि फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकंड हार्ट साउंड के बीच का टाइम पीरियड कितना होगा, आप बोलोगे 0.3 सेकंड। पर मैं पूछूं सेकंड और फर्स्ट के बीच का टाइम पीरियड कितना होगा, तो आप बोलोगे 0.5 सेकंड। सेकंड और फर्स्ट के बीच में ऐसे चलोगे, फर्स्ट और सेकंड के बीच में ऐसे चलोगे। कभी-कभी पूछ सकता है ऐसा। दो बात समझ में आ गई। अब यहां से क्या चालू होगा? जॉइंट डायस्टोल चालू होगा। यहां से यहां तक जॉइंट डायस्टोल, तो यहां तक क्या होगा? At the end of joint diastole, यहां पर जॉइंट डायस्टोल का एंड हो रहा है, लगभग 70% वेंट्रिकल भर जाते हैं। समझने की कोशिश कर रहे हो? ये हार्ट है, ये एट्रिया है, ये वेंट्रिकल है। यहां से Blood आ रहा है और यहां से भी Blood आ रहा है, यहां जा रहा है और यहां जा रहा है। जॉइंट डायस्टोल का मतलब है ये भी फैल रहे हैं और ये भी फैल रहे हैं, डायलेट कर रहे हैं, क्योंकि यहां जो Blood आ रहा है वो सीधा नीचे जा रहा है। यानी जॉइंट डायस्टोल के एंड तक आते आते वेंट्रिकल कितना भर चुके हैं? 70% वेंट्रिकल भर चुके हैं जब तक कि जॉइंट डायस्टोल चल रहा है। 70% वेंट्रिकल की फिलिंग हो चुकी है, 2/3 वेंट्रिकल भर चुके हैं at the end of joint, joint diastole. 70% 2/3 ventricle fill by Blood. ये पैसिव फिलिंग है क्योंकि इसमें किसी का कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रहा। ऊपर से Blood एट्रिया में आ रहा है, एट्रिया का Blood अपने आप वेंट्रिकल में जा रहा है। 70% वेंट्रिकल भर गए यहां से यहां तक 0.4 सेकंड के अंदर। जैसी कहानी यहां पहुंची, अब बारी आई एट्रियल एवी, ठीक है, एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा एसए नोड के अंदर। जैसे एसए नोड के अंदर एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा, एट्रिया सिस्टोल करेगा। जब एट्रिया सिस्टोल करेगा तो बचा हुआ Blood भी तेजी से नीचे आएगा। बचा हुआ कितना परसेंट Blood? 30% बचा हुआ, remaining 30% Blood remaining at the end of atrial systole, यहां से यहां तक at the end of atrial systole remaining 30% 1/3 ventricle fill by Blood. पर इस बार जो फिलिंग हो रही है ना 0.1 सेकंड में, वो एक्टिव फिलिंग हो रही है due to contraction of atria. समझ रहे हो ना मेरी बात? एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से बचा हुआ Blood भी नीचे आ जाएगा। तो क्वेश्चन आएगा एट द एक्टिव फिलिंग का टाइम पीरियड कितना होता है? 0.1। पैसिव फिलिंग का टाइम पीरियड कितना होता है? 0.4।
एक्टिव फिलिंग कितना परसेंट ब्लड को पंप करती है? थर्टी परसेंट। पैसिव फिलिंग कितना परसेंट? सेवेंटी परसेंट। ये सारी लाइनें एनसीईआरटी में दे रखी हैं, सारी लाइनें, ठीक है। ये हो गई कंप्लीट कार्डियक साइकिल, एनसीईआरटी पूरी आपके ब्रेन में सेट कर दी है यहां पर, ठीक है। चलो अब कार्डियक साइकिल से रिलेटेड कुछ टर्म्स हैं, जैसे EDV, end diastolic volume of ventricle, समझना। एट्रिकल ब्लड कहते हैं ना वेंट्रिकल में, वेंट्रिकल भरते जा रहे हैं, भरते जा रहे हैं, भरते जा रहे हैं, वेंट्रिकल भर गया। End diastolic volume of ventricle, जब वेंट्रिकल का डायस्टोल पूरा हो जाता है, पूरा डायलेट हो जाता है, अब कितना ब्लड उसमें आएगा, ये ईडीबी है, end diastolic volume of ventricle. जब वेंट्रिकल पूरे भर जाते हैं, EDV, end diastolic volume of ventricle, समझ रहे हो कितना होता है? 120 एमएल होता है। ये वेंट्रिकल पूरा भर चुका है, 120 एमएल इसकी ईडीबी है, समझ रहे हो। ईडीबी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है साइज ऑफ वेंट्रिकल। किसी का वेंट्रिकल बहुत बड़ा है तो उसका ईडीबी ज्यादा होगा, किसी का वेंट्रिकल छोटा है तो उसका ईडीबी कम होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। ईडीबी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसका होगा? साइज ऑफ वेंट्रिकल के, समझ रहे हो? समझाऊंगा अभी, एक बार समझ में, एक ही बात समझो, साइज ऑफ वेंट्रिकल के बराबर होता है, ठीक है। अब मैं इस वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्शन कराऊंगा, इस बोतल को दबाऊंगा तो कुछ पानी बाहर निकलेगा। बोतल दबाई, दबाने को बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो कुछ बाहर निकलता है, जो बाहर निकलता है वो स्ट्रोक वॉल्यूम है। 120 में से 70 बाहर निकल जाएगा, जो रह जाएगा वो 50 एमएल होगा। इसको बोलते हैं ESB, end systolic volume of ventricle. यानी सिस्टोल होने के एंड पर, सिस्टोल होने के एंड पर कितना ब्लड बचा है, ESB, end systolic volume of ventricle. आप समझ रहे हो, end systolic volume of ventricle, ventricle के सिस्टोल के एंड पर आकर के कितना ब्लड बचा है, कितना रह गया, समझ रहे हो, end systolic volume of ventricle. समझे या नहीं समझे? End systolic volume of ventricle समझे? स्ट्रोक वॉल्यूम समझ में आया ना? आ गया होगा। यानी ऐसे भी कह सकते हो, मानो ये हार्ट है, ईच वेंट्रिकल, मानो ऐसे समझा रहा हूं मैं, ये एक वेंट्रिकल है, ये दूसरा वेंट्रिकल है। इस वेंट्रिकल में कितना ब्लड आता है? 120 एमएल। ये क्या हो गया? एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। जब इस वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट किया तो कितना ब्लड बाहर आया? 70 एमएल। जो बाहर आया वो क्या है? स्ट्रोक वॉल्यूम। कितना ब्लड रह गया, जो रह गया, रिमेनिंग रह गया, वो है end systolic volume. End systolic volume वो कितना रह गया? ईएसबी।
वो रह गया भाई 120 में से 70 निकाल दो, कितना बचा? 50 एम एल ऑलवेज इसमें रह जाता है। तो इसी को बोलते हैं ESV, end systolic volume of ventricle. It is the volume of blood which remains in each ventricle at the end of their systole. Systole के एंड पर, यानी ESV is equal to EDV minus ESP. ये ऑलवेज फिक्स होता है। किसी का वेंट्रिकल का साइज जितना ज्यादा होगा तो फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन उतना ही ज्यादा होगा, स्ट्रोक वॉल्यूम भी बढ़ जाएगा, यानी ESV हमेशा फिक्स रहेगा। EDV ज्यादा, स्ट्रोक वॉल्यूम ज्यादा, EDV कम, स्ट्रोक वॉल्यूम कम, ESV ऑलवेज कांस्टेंट, फिक्स्ड, कोई चेंज नहीं आएगा। ठीक है, अब ये क्वेश्चन तो पूछ, stroke volume, it is the volume of blood which pump by each ventricle during single systole. तो stroke volume is equal to EDV minus ESP कर दो, इसमें से घटा दो ये बाहर निकल गया। ठीक है, stroke volume directly proportional to होता है end diastolic volume of ventricle. जितना ईडीवी ज्यादा उतना फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा, समझ रहे हो ना? जैसे कि धनुष है, बाण चलाओगे, जितना कमान को पीछे खींचोगे उतना बाण आगे जाएगा, जितना कमान को पीछे खींचोगे उतना बाण आगे जाएगा, क्योंकि फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा लगेगा। समझ रहे हो? फिर समझ, समझना, जितना कमान को पीछे खींचोगे फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन उतना ज्यादा, समझ पा रहे हो ना मेरी बात? ऐसे ही जितना वेंट्रिकल को ज्यादा भरोगे उतना फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा होगा, स्ट्रोक वॉल्यूम भी ज्यादा होगा। यानी stroke volume directly proportional to होता है end diastolic volume of ventricle के। आई या नहीं आई? आई या नहीं आई? दिल से आग, दिल से आग चाहिए भाई, आग। जिसको जाना है वो जा सकता है, मैं कंसेप्ट छोड़ूंगा नहीं। समझ में आ गया? अब कार्डियक आउटपुट क्या है? It is a volume of blood, it is the volume of blood which pump by each ventricle per minute. एक मिनट में एक वेंट्रिकल कितने ब्लड को बाहर निकाल रहा है? भाई एक मिनट में एक वेंट्रिकल 72 बार पंप करता है और एक बार में स्ट्रोक वॉल्यूम निकलता है। तो heart beat rate into stroke volume, 70 to 70, लगभग 5000 एम एल या 5 लीटर कार्डियक आउटपुट होता है पर मिनट। समझ में आई या नहीं आई? आ गई होगी। तो चारों बहुत, चारों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, NEET में हर साल आ रही है। एक क्वेश्चन कराता हूं, जैसे what would be the cardiac output, cardiac output पूछा है। A person having 80 heart beat rate, heart beat rate 80 दे रखा है, amount of blood which flow from left atria to left ventricle, जितना एट्रिया से वेंट्रिकल में आ रहा है उतना वेंट्रिकल से बाहर निकलेगा, समझ रहे हो? यानी वेंट्रिकल से बाहर कितना निकल गया? स्ट्रोक वॉल्यूम। तो स्ट्रोक वॉल्यूम कितना निकल गया? 60। कार्डियक आउटपुट निकाल दो, इंटू कर दो।
Six eight forty eight, forty eight zero zero M L निकाल लिया ना, समझ गए ना। Cardiac output is equal to heart beat rate into stroke volume. कौन सा आ जाएगा? फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं सिंपल तरीके से। हार्ट साउंड, हार्ट साउंड कुछ भी नहीं है, लब डब, समझ रहे हो। First sound lub, second sound dub, ठीक है। इधर मैंने इसको पिच को दिखाया, पिच, पिच क्या होती है समझाता हूं। ये ड्यूरेशन है, ड्यूरेशन है। ये फर्स्ट हार्ट साउंड है, ये सेकंड हार्ट साउंड है। फर्स्ट हार्ट साउंड का ड्यूरेशन ज्यादा है, सेकंड का ड्यूरेशन कम है, पर फर्स्ट की पिच कम है, सेकंड की पिच ज्यादा है, समझना। फर्स्ट हार्ट, पहली वाली हार्ट साउंड कब आती है? ध्यान ना, साउंड तभी आएगी जब वॉल्व बंद होंगे। दरवाजे बंद होने पर साउंड आती है, खुलने पर साउंड नहीं आती। ध्यान रखना, दरवाजे बंद होने पर साउंड आती है, खुलने पर साउंड नहीं आती, ये ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो जब समझना, जब सेमी लूनर वॉल्व बंद होते हैं पहली साउंड आएगी ड्यू टू वेंट्रिकुलर सिस्टोल। जब वेंट्रिकुलर डायस्टोल होते हैं तो सॉरी पहले सेमी भूल गया, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल करते हैं तो एवी वॉल्व बंद होते हैं, पहली साउंड आएगी। जब वेंट्रिकुलर डायस्टोल करते हैं तो सेमी लूनर वॉल्व बंद होते हैं, दूसरी साउंड आएगी, ठीक है। तो first heart sound due to closing of AV valve, second heart sound due to closing of semilunar valve. First heart sound during ventricular systole, during ventricular diastole, low pitch long duration, high pitch short duration. जैसे लो पिच ल ल डप ल डप ल डप, नहीं आया क्या? ड्यूरेशन ज्यादा है पर पिच कम है। पिच समझ रहे हो, ज्यादा है पर ड्यूरेशन कम है। नहीं समझ में आया? ल डप, नहीं नहीं, ल डप ल डप, नहीं आया क्या? समझ में आ गई होगी। चलो, तो फर्स्ट साउंड हार्ट और सेकंड हार्ट साउंड, और दोनों हार्ट साउंड की क्लिनिकल डायग्नोस्टिक सिग्निफिकेंस है। क्वेश्चन NEET में बनेगा, दोनों ही हार्ट साउंड की क्लिनिकल डायग्नोस्टिक सिग्निफिकेंस है। मतलब इन हार्ट साउंड में अगर जरा भी एबनॉर्मेलिटी आती है, समझ रहे हो, तो डॉक्टर पता लगा लेगा कि हार्ट में कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। समझ में आएगा? क्लिनिकल डायग्नोस्टिक सिग्निफिकेंस। क्वेश्चन छोड़ के दे रहा हूं, करना आप खुद करना, ठीक है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बहुत बेहतरीन, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। इसको ईसीजी बोलते हैं, समझो मेरी बात। जो ग्राफ बनता है ना ईसीजी का, वो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम है। जो मशीन होती है ना, उसको इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलते हैं। दो बातें ध्यान रखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो यहां पर इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, ग्राफ तो बोलते हैं मशीन को, समझ रहे हो, और जो समझ रहे हो ECG, graphical representation of ECG क्या है? It is a graphical representation of electrical activity of heart during cardiac cycle. यानी कार्डियक साइकिल के दौरान ये आपकी हार्ट की एक्टिविटी की, मतलब दिल का हलचल बयां करता है, समझ रहे हो ना, किसके फॉर्म में? ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की फॉर्म में। तो इट, समझ में आ गया ना। तो ईसीजी होता क्या है? ये कार्डियक साइकिल के दौरान आपके इलेक्ट-, जो हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज हो रही है ना, उनका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, उसी को ईसीजी बोलते हैं। इसमें हम मेनली थ्री इलेक्ट्रोड यूज करते हैं जिनको हम Lymph लीड बोलते हैं। चेस्ट लीड अलग होती हैं, आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है। Lymph लीड कहाँ होती हैं? लेफ्ट रिस्ट, राइट रिस्ट और लेफ्ट एंकल पर इन तीन Lymph लीड को लगाया जाता है, लेफ्ट रिस्ट, राइट और लेफ्ट एंकल। इसको एंथोवेन ट्रायंगल भी बोलते हैं, ठीक है। ये तीन लीड लगाई जाती हैं, चेस्ट लीड अलग होती हैं, ठीक है, ये Lymph लीड है, ठीक है। ये तीन जगह हमने लीड को लगाने के लिए एक जेल यूज करते हैं जो कंडक्टिविटी बढ़ा देता है इन इलेक्ट्रोड्स और इंपल्स के बीच में, समझ रहे हो? इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी BODY FLUID में ट्रैवल करती है, इलेक्ट्रोड उसको रिसीव करते हैं, सीधे कंप्यूटर में भेजते हैं और वहाँ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हो जाता है। अब ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन क्या है समझाता हूँ, देखो समझने की कोशिश करना, समझने का ये सारा पॉइंट। मान लो ये हार्ट है, ये हार्ट है, ये हार्ट है, समझना अच्छी तरीके से। यहां पर पेस मेकर है एसए नोड, एसए नोड, ये है एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड। यहां से निकल रहे हैं बंडल ऑफ हिस जो लेफ्ट और राइट डिवाइड हो गए और ये फाइबर में ओपन हो जाते हैं, ओपन इनटू फाइबर। कोशिश करना समझने की। सबसे पहले क्या होगा, जो एसए नोड है ना, एसए नोड, इसमें इंपल्स का जनरेशन होगा। एसए नोड एक्शन पोटेंशियल कहां पे जनरेट होगा? एसए नोड में। तो पी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? पी रिप्रेजेंट कर रहा है एसए नोड के अंदर action potential, action potential in SA node, action potential in SA node, SA node हो गया एक्शन पोटेंशियल जनरेट। जब एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा तो पूरी वेव्स कहां जाएंगी? पूरे एट्रिया में। फिर एट्रियल सिस्टोल चालू होगा। तो ये पी क्यू इंटरवल है ना, ये क्या बता रहा है? पी क्यू इंटरवल ये बता रहा है एट्रियल सिस्टोल, एक बार समझ में आई? सबसे पहले क्या हुआ यहाँ पर? एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ, फिर ये पूरे एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किए, कॉन्ट्रैक्ट करके अब सिग्नल कहाँ गया? एवी नोड। अब एवी नोड में क्या होगा? एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा। जब एवी नोड में एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा, पर वो क्यू वेव के बाद नीचे नेगेटिव वेव है, यहां तक कुछ नहीं होगा। अब क्यू के बाद, क्यू के बाद ये जनरेट होगा एक्शन पोटेंशियल, ठीक है। तो ये पूरा बनता है क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स। मैं लिखता हूं इसको, ये जो बनेगा यहां पर ये होगा क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स। ये क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स किसको रिप्रेजेंट करता है? ये रिप्रेजेंट करता है action potential in AV node, action potential in AV node. generate हो गया एवी नोड में एक्शन पोटेंशियल, पर कब होता है? आफ्टर, आफ्टर क्यू वेव। भाई क्यू वेव जो तो नीचे जा रही है कुछ नहीं होगा, ऊपर जाएगी तब एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा। एनसीईआरटी की लाइन जनरेट हो गया। अब जनरेट होने के बाद यहां से टी वेव के एंड तक, यानी क्यूटी इंटरवल की बात करूं अगर मैं, क्यूटी इंटरवल ये क्या बताएगा? ये बताएगा वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। तो एट्रियल सिस्टोल समझ में आया, वेंट्रिकुलर। तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल से पहले एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा, एट्रियल सिस्टोल से पहले इसमें एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा। इस पूरे को हम बोलेंगे एट्रियल सिस्टोल, इस पूरे को बोलेंगे वेंट्रिकुलर सिस्टोल। तो टी वेव क्या रिप्रेजेंट कर रही है? ये रिप्रेजेंट कर रही है वेंट्रिकुलर, वेंट्रिकुलर डायस्टोल का पोटेंशियल जनरेट हो रहा है। पर एनसीईआरटी लिखती है वेंट्रिकुलर डायस्टोल। एनसीईआरटी की लाइन, लाइन लिख रहा हूं मैं, क्या लिखेगी इसको? वेंट्रिकुलर डायस्टोल। यहां से एक्चुअल में वेंट्रिकुलर सिस्टोल यहां से यहां तक चलता है, at the end of T wave, T wave के एंड तक वेंट्रिकुलर सिस्टोल चलता है। पर जब तक ये चल रहा है तब तक यहां पोटेंशियल जनरेट हो रहा है, फिर यहां से पी वेव के इनिशिएशन, ये पी वेव चालू हो गई, ठीक है। यानी यहां से यहां तक के बीच में, यहां से यहां तक के बीच में क्या चलेगा? वेंट्रिकुलर डायस्टोल चलेगा, वेंट्रिकुलर डायलेशन। और फिर से यहाँ क्या स्टार्ट हो जाएगा? पी वेव चालू हो जाएगी। पी वेव आने का मतलब है नेक्स्ट साइकिल चालू हो जाएगी, यानी एट्रियल सिस्टोल फिर से स्टार्ट हो जाएगा। समझ में आया नहीं आया? तो वो तीन चीज़ें हैं यहाँ पर, मैं एनसीईआरटी के हिसाब से समझाऊं तो और समझ जल्दी आ जाएगा। एनसीईआरटी ऐसे बोल रही है कि P wave represent electrical excitation, depolarization of the atria, मतलब ऐसे नोड के अंदर, which lead to the contraction of both atria, दोनों को लीड करती है, ठीक है। फिर क्या होगा? QRS complex, the depolarization of ventricle which initiate the ventricular contraction, initiate करता है, पर कब करता है? After Q wave.
ठीक है, after Q and marks the beginning of the systole. Q के बाद आप कह सकते हो बिगिनिंग ऑफ सिस्टोल चालू हो जाता है वेंट्रिकल का। टी वेव क्या रिप्रेजेंट करती है? Return of ventricle from excited to normal stage, वापस आ रहे हैं, रिपोलराइजेशन हो रहा है, समझ रहे हो? The end of T wave marks the end of systole. पर ये सिस्टोल जो था ना, यहां तक टी वेव के एंड तक सिस्टोल होगा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल यहां तक होगा, जबकि ये वेंट्रिकुलर डायस्टोल को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहां तक डायस्टोल की मैकेनिज्म मतलब पोटेंशियल होगा, उसके बाद डायस्टोल चालू होगा। तो सही मायने में वेंट्रिकुलर डायस्टोल यहां होता है, और टी वेव के एंड तक वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है, एनसीईआरटी साफ साफ लिख रही है, समझ रहे हो? फिर लास्ट में एनसीईआरटी बोल रही है obviously by the counting the, अगर आपको किसी कहीं ईसीजी दिख जाए, ईसीजी इस तरीके से, क्या पता लगाओगे इसमें भाई? Q R S complex per minute कितने हैं, समझ रहे हो? तो Q R S per minute equal to होते हैं हार्ट बीट रेट, उस इंसान की हार्ट बीट रेट क्या है। अगर आपको कहीं पर भी ये मिल जाए ईसीजी तो आप ज़्यादा तो कुछ पता नहीं कर पाओगे, पर इतना ज़रूर पता कर लोगे जिस इंसान का ईसीजी है उसकी हार्ट बीट रेट क्या है, समझ रहे हो? एक मिनट के अंदर कितने क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स हैं उसकी हार्ट बीट रेट हो जाएगी। हाँ, इसकी भी क्लिनिकल डायग्नोस्टिक सिग्निफिकेंस है, ध्यान रखना, मतलब इससे आप डिफरेंट टाइप की चीज़ों को आइडेंटिफाई कर सकते हो, एबनॉर्मेलिटी का पता लगा सकते हो, समझे? अच्छा, डबल सर्कुलेशन, डबल सर्कुलेशन में उन्होंने आर्टरी और वेन में डिफरेंस लिखने की कोशिश की है, बता देता हूँ ये भी मैं, कुछ है नहीं। ये बीच वाला पार्ट होता है ना, ये मस्कुलर लेयर है, मस्कुलर लेयर, मस्कुलर लेयर, ये मस्कुलर लेयर है। बाहर वाली ट्यूनिका एक्सटर्ना है, ये बाहर वाली लेयर को बोलते हैं tunica externa, tunica externa. Middle वाली लेयर है ट्यूनिका मीडिया, ठीक है, ठीक है। और सबसे अंदर की जो लाइन है ना वो क्या है, ट्यूनिका इंटीमा भी लिखा हुआ है इन्होंने, इंटीमा या इंटरना बोल सकते हो, ट्यूनिका इंटरना। तीन लेयर होती हैं और ये तीनों लेयर यहाँ पर भी होती हैं, ट्यूनिका एक्सटर्ना यहाँ पर भी है, ट्यूनिका मीडिया यहाँ पर भी है और ट्यूनिका इंटीमा यहाँ पर भी है, ठीक है। पर ट्यूनिका मीडिया की अगर मैं बात करूँ, यहाँ थिक होती है क्योंकि इसमें हाई प्रेशर होता है, यहाँ थिन होती है, लो प्रेशर होता है वेन्स के अंदर। ये वेन है, ये आई आर्टरी है। यहाँ ल्यूमिन की अगर बात करूँ ना, स्मॉल होता है। यहाँ ल्यूमिन कैसे दिख रहा है आपको, कंपैरेटिव बड़ा है, लार्ज।
यहां पर वॉल्व प्रेजेंट होते हैं, समझ रहे हो? ये डिफरेंस हो गया आर्टरी और वेन के अंदर। Double circulation, heart lungs, heart lungs, क्या बोलेंगे इसको? इसको बोलेंगे पल्मोनरी circulation, पल्मोनरी circulation, ठीक है। हार्ट और टिश्यू के बीच में जो दिख रहा है आपको क्या बोलेंगे? Systemic circulation, systemic circulation. तो डबल circulation देखने को मिल रहा है यहाँ पर, systemic circulation, pulmonary circulation. Artery vein बताई दिया। अगर मैं कैपिलरी की बात करूं तो उसमें क्या होती है? सिंगल लेयर होती है, क्या बोलते हैं इसको? एंडोथीलियम, एंडोथीलियम। जितनी भी कैपिलरीज होती हैं उनमें एक ही लेयर होती है। आर्टरी में थ्री लेयर होंगी, वेन्स में थ्री लेयर होंगी, इसका ल्यूमिन ब्रॉड होगा, इसका ल्यूमिन स्मॉल होगा, यहाँ एक ही लेयर होती है एंडोथीलियम, ठीक है। और ये पूछेगा कभी कभी, ये पल्मोनरी वेन है आप जानते ही, बता चुका हूँ, पल्मोनरी आर्टरी आप जानते हो डीऑक्सीजनेटेड होगा, डोर्सल एओर्टा हो गया, ये वेना कैवा हो गई, ये डबल circulation हो गया, पल्मोनरी circulation और सिस्टमिक circulation. कभी कभी पूछ सकता है ऐसे, ऐसे भी पूछ सकता है कभी कभी। फोर चैम्बर्ड हार्ट है, right atria, left atria, right ventricle, left ventricle, यहां एओर्टा आ जाएगा, pulmonary artery, pulmonary vein, systemic vein, ठीक है। तो डबल circulation में पूछेगा पल्मोनरी circulation कैसे होगा, आप जानते हो ये कहां जाएगा, सीधा लंग्स के पास, लंग्स से ये गया। एओर्टा कहां जाएगा, सीधा टिश्यू के पास, टिश्यू से ये गया, ठीक है। तो आपसे पूछ सकता है, इतना पूछ सकता है कि पल्मोनरी circulation बताओ, पल्मोनरी circulation लंग्स और उसके बीच में, तो लंग्स में ये आ गया, right ventricle, pulmonary artery, lungs, lung से, लंग्स से कहां जाएगा, पल्मोनरी वेन, और पल्मोनरी वेन से कहां जाएगा, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, और ये वापस आ गया।
लेफ्ट एट्रियम, वापस हार्ट में आ गए, ठीक है। हार्ट से चले, हार्ट से चले, घूम के वापस हार्ट में आ गए, ठीक है। ऐसी सिस्टमिक circulation पूछेगा तो लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल से चले, ये ऐसे, इसको ऐसे लिखो ज़्यादा समझ में अच्छे से आएगा। क्या मैंने एक लेक्चर में लिखाया था, ऐसे समझो, ये हार्ट है, ये हार्ट है, हार्ट है, ऐसे समझ में आएगा। कहाँ से चले थे हम? राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल से निकले हार्ट से बाहर, फिर कहाँ गए? पल्मोनरी आर्टरी से कहाँ गए? लंग्स से कहाँ गए? पल्मोनरी वेन, वापस हार्ट में आ गए। हार्ट में कहाँ पर आएंगे? हार्ट में कहाँ पर आएंगे? लेफ्ट एट्रिया। ये हो गया pulmonary circulation. Systemic circulation left ventricle से कहाँ जाएंगे? सिस्टमिक आर्टरी, सिस्टमिक आर्टरी से कहाँ जाएंगे? टिश्यू से कहाँ जाएंगे? सिस्टमिक वेन से कहाँ जाएंगे? कहाँ जाएंगे भाई? राइट एट्रिया। ये क्वेश्चन पूछ सकता है पल्मोनरी और सिस्टमिक circulation के लिए, ठीक है। Systemic circulation take place between which chamber of heart? आप निकालो, आप इसको आसानी से निकाल सकते हो। रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटी, इसमें तो कुछ भी नहीं है, सिंपल सा रेगुलेशन है। ब्रेन, मेडुला ऑब्लोंगेटा आप हमेशा जानते ही हो। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के दो पार्ट, पैरासिम्पैथेटिक, सिंपैथेटिक। पैरासिम्पैथेटिक से वेगस नर्व होती है जो हार्ट बीट रेट को कम करती है, ये बढ़ाती है। ये एसिटाइलकोलिन रिलीज करती है जो हार्ट बीट रेट कम कर देता है। ये एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन रिलीज करती है जो हार्ट बीट रेट बढ़ा देता है। ये नर्वस रेगुलेशन हो गया, समझे ना? ये कहना चाह रहा हूं, जब आप नॉर्मल कंडीशन में होते हो तो आपकी हार्ट बीट नॉर्मल होती है। जब आपके पीछे शेर दौड़ रहा होगा तो सिंपैथेटिक काम कर देगा, उस समय हार्ट बीट बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि एपिनेफ्रिन नॉर एपिनेफ्रिन आपके पेसमेकर के ऊपर काम करना चालू कर देंगे। हाँ, केमिकल रेगुलेशन में एड्रेनालिन, नॉर एड्रेनालिन, थायरोक्सिन, ये हार्ट बीट रेट को बढ़ाने का काम करते हैं। जिसका बीएमआर ज़्यादा होता है उसकी हार्ट बीट रेट ज़्यादा होती है, हार्ट बीट रेट बढ़ जाती है ऑटोमेटिकली। डिसऑर्डर, लास्ट आ गए डिसऑर्डर पर, ठीक है, बस पांच मिनट और दे दो, फिनिश है। जैसे हाई ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन की बात चल रही है। हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर कब होता है? जब भाई ब्लड प्रेशर होता क्या है, जो वेसल्स में ब्लड फ्लो कर रहा है उस ब्लड फ्लो की वजह से जो वॉल पर प्रेशर पड़ता है उसी को हम ब्लड प्रेशर बोलते हैं, ठीक है। भाई आपने इसको दबा दिया पूरा, तो हाई ब्लड प्रेशर को सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर बोलते हैं, 120 एम एम एच जी होता है। लो ब्लड प्रेशर का मतलब है डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर 80 एम एम एच जी होता है। दोनों का जो डिफरेंस होता है उसको पल्स प्रेशर बोलते हैं, 40 एम एम एच जी।
ये हो गया बस दो चीजें। हाइपरटेंशन अगर नॉर्मल ब्लड प्रेशर से ज्यादा ब्लड प्रेशर हो, 140 अपर और लोअर 90, अपर 140 लोअर 90, समझ लेना ये हाइपरटेंशन है। और हाइपरटेंशन आपके वाइटल ऑर्गन, साफ साफ समझना, वाइटल ऑर्गन को डायरेक्टली इफेक्ट डालता है और इससे प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, ठीक है, ठीक है। Tachycardia, high blood pressure, bradycardia, low blood pressure, general terms मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं, ठीक है। आगे कोरोनरी आर्टरी डिसीज, अगर आप कोलेस्ट्रॉल बहुत ज्यादा खाते हो, ठीक है, तो ये कोलेस्ट्रॉल धीरे धीरे आपकी आर्टरी में डिपॉजिट होगा, स्पेशली कोरोनरी आर्टरी के अंदर, जिससे इसका ल्यूमिन कम हो जाएगा, ल्यूमिन कम हो जाएगा और कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट होगा तो फाइबर, कैल्शियम, मिनरल सब कुछ डिपॉजिट होगा यहाँ पर, ठीक है। कैल्शियम, फैट, कोलेस्ट्रॉल, फाइबर सब कुछ डिपॉजिट होगा, जिससे ल्यूमिन कम होता चला जाएगा। और ल्यूमिन कम होने से जो बन रहा है ना, इसको बोलते हैं फॉर्मेशन ऑफ एथेरोमा। ये एथेरोमा बन रहा है, ये क्या बन रहा है, एथेरोमा। और जिस दिन ये एथेरोमा टूटा प्रेशर की वजह से, ब्लीडिंग होगी, क्लॉटिंग होगी, हार्ट मसल्स के अंदर ब्लड रुक जाएगा और क्या हो जाएगा, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, इसी को बोलते हैं हार्ट अटैक, ठीक है। तो जितनी भी कोरोनरी आर्टरी डिसीज होती हैं इसको बोलते हैं एथेरोस्क्लेरोसिस। क्या बोलते हैं, atherosclerosis. It is the deposition of cholesterol, fibre, calcium in coronary artery. Clear है बिल्कुल? एथेरोस्क्लेरोसिस, जिसमें कैल्शियम, फैट, कोलेस्ट्रॉल, फाइबर सभी डिपॉजिट होते हैं, ल्यूमिन स्मॉल होता है, एथेरोमा का फॉर्मेशन होता है, और यही एथेरोमा हार्ट अटैक या मायोकार्डियल इंफार्क्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकता है। समझ में आया? एक मूवी थी ना माला माल वीकली, उसकी लॉटरी लगती है करोड़ की, तो उसका क्या होता है, हार्ट अटैक। समझ रहे हो ना, क्योंकि वो बहुत फैटी दिखाया है। हो सकता है कोरोनरी आर्टरी में एथेरोमा बनाओ, एथेरोमा टूटा हो, ब्लीडिंग हुई हो, तो क्या होगा, क्लॉटिंग होगी, और क्लॉटिंग होने से क्या होगा, ऑन द स्पॉट डेथ होगी। समझ में आया ना, मायोकार्डियल इंफार्क्शन। अब क्या दे रखा है, angina, angina severe acute chest pain, severe acute chest pain due to inadequate supply of oxygen to cardiac muscles. अगर कार्डियक मसल्स के अंदर ऑक्सीजन की सप्लाई धीरे धीरे कम हो रही है तो कभी-कभी एक्यूट चेस्ट पेन होता है। लोग इसको समझ रहे हो ना, नॉर्मल बच्चों को भी हो जाता है, पर वो एंजाइना नहीं होता, समझ रहे हो, वो पसलियों में दर्द होता है ठंडी की वजह से, ठीक है, इंटरकॉस्टल मसल्स में पेन, वो, वो एंजाइना नहीं है। हार्ट अटैक से पहले सीवियर चेस्ट पेन होता है ड्यू टू इनएडिक्वेट या low supply of oxygen to cardiac muscles, समझ रहे हो, उसको बोलते हैं एंजाइना। कंफ्यूज मत होना, परेशान मत होना, ठीक है।
Heart failure, heart failure, reduce cardiac output, जितना हार्ट से कार्डियक आउटपुट निकलना चाहिए वो नहीं निकल रहा, हार्ट अपने काम को करने में फेल हो रहा है, इसी को हार्ट फेल्योर बोलते हैं। अगर कार्डियक आउटपुट कम हो रहा है तो क्या बोलेंगे इसको? Heart failure. कभी-कभी हार्ट फेल्योर के कारण बहुत सारे हैं भाई, कार्डियक आउटपुट कम हो रहा है, हार्ट को जितना पंप करना चाहिए उतना कम पंप नहीं कर रहा ब्लड। हाँ, हो सकता है लंग्स में कंजक्शन होने की वजह से भी हार्ट फेल्योर हो रहा हो, समझ रहे हो, ये भी एक कारण है, इसको कंजेस्टिव हार्ट फेल्योर बोलते हैं। कार्डियक आउटपुट कम हो रहा है तो इंडिकेटर है आपका हार्ट उतना काम नहीं कर रहा जितना करना चाहिए, आपका कार्डियक आउटपुट कम हो रहा है, जितना ब्लड से, जितना ब्लड पंप होना चाहिए उतना पंप नहीं हो रहा। ये किसको लीड करेगा? जब आप किसी को हार्ट फेलियर होगा तो धीरे धीरे ये इस्चीमिया को लीड करेगा, reduce supply of oxygen to cardiac muscles, तो कार्डियक मसल्स में प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगी, ठीक है, तो और हार्ट अपना काम नहीं करेगा, हार्ट फेलियर और लीड होगा, ठीक है, आप समझ रहे हो। तो एक दिन क्या होगा, अचानक से हार्ट की कुछ मसल्स में डैमेज हो जाएंगी, a part of cardiac muscles, अगर कार्डियक मसल्स का कोई पार्ट डैमेज हो रहा है, डेथ हो रहा है, ठीक है, ठीक है, तो समझना, अगर समझना death of a part of cardiac muscles, इसको बोलते हैं heart attack. Death of a part of cardiac muscles, पहले हार्ट फेलियर होगा, अचानक से अटैक पड़ा, अटैक में कुछ कार्डियक मसल्स डैमेज हो गए पर इंसान की डेथ नहीं हुई, इसको अटैक बोलते हैं। पर अगर कार्डियक आउटपुट जीरो हो गया, zero cardiac output, zero cardiac output और सीधी स्ट्रेट लाइन आ गई, पे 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 पी, स्ट्रेट लाइन आ गई, तो इसको बोलते हैं भाई अब तो अरेस्ट हो गया, कार्डियक अरेस्ट। कार्डियक अरेस्ट का मतलब होता है complete death of cardiac muscles. Heart attack का मतलब होता है some part of death of some part of cardiac muscles. और हार्ट फेलियर का मतलब होता है रिड्यूस कार्डियक आउटपुट, जितना कार्डियक आउटपुट होना चाहिए उतना नहीं हो रहा। समझ में आया? तीनों में अंतर लिख दिए, इसी पे क्वेश्चन आता है, समझे? ये अब क्वेश्चंस आप लगाओगे, ठीक है, अच्छे से क्वेश्चंस हैं, आप लगाना। एक क्वेश्चंस में डिसऑर्डर का जरूर कराऊंगा। Hyper, which of the following disorders of circulatory system is not correctly, ठीक है, state is hypertension, a situation blood pressure of, ठीक है, बिल्कुल सही है। CAD, coronary artery disease, a lumen of coronary artery become narrow due to deposition of calcium, fat, cholesterol, absolutely right. Angina, acute chest pain appear when heart muscles is suddenly damaged. Damage नहीं होते, समझ रहे हो, डैमेज नहीं होते बाय इनएडिक्वेट ब्लड सप्लाई, गलत हो गया। Heart failure usually called the congestive heart failure because congestion of lungs is one of the main symptom of this disease. Absolutely right. Angina. Angina क्या होता है? Acute chest pain due to inadequate supply of oxygen to cardiac muscles, उसको एंजाइना बोलते हैं। समझे माय डियर फ्यूचर डॉक्टर्स? तो बेटा कोशिश की है इस चैप्टर को भी आपके ब्रेन में एकदम परमानेंटली सेट करने की, बार बार रिवीजन करा करके, ठीक है। कई बार रिवीजन करा दिया, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करा दी, पूरी एनसीईआरटी भी करा दी, पूरी थ्योरी भी करा दी, ठीक है, कुछ नहीं छोड़ा बेटा। तो अब आपको भी नहीं छोड़ना है और आग लगानी है NEET के अंदर, समझे? तो अब बताओ मजा आया नहीं आया? आपके रिस्पॉन्सेज देखेंगे, ठीक है। अब लग लो, ठीक है, अगले चैप्टर के लिए। कल सुबह आएंगे, उसमें ब्रह्मास्त्र के अंदर कुछ धूम धड़ाके का लेकर के, ठीक है, तीन चैप्टर लेकर के आएंगे, वहाँ प्रैक्टिस कराएंगे, लगेंगे आपके संग, लास्ट टाइम तक लगे रहेंगे। आप जितनी मेहनत करोगे उससे डबल मेहनत करेंगे, आप समझ रहे हो, और दोनों मिलकर के एक बेहतरीन रैंक डिसाइड करेंगे, ठीक है। दोनों मिलकर के बेटा लगेंगे, दिन और रात लगेंगे, ठीक है। तो थैंक यू बेटा, ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में पूरी एनर्जी के साथ, ठीक है। बाय बेटा।